सबसे पहले जानते हैं हम Constitution of India के बारे में तो सबसे पहले important point है जो Constitution of India का वो यह है कि इस जुनीक in its content and spirits यह सबसे अलग है बाकी देशों के समविधानों से हमारा समविधान जो है वो अलग है और पेटल भी है यह मैं कह सकता हूं guarantee से तो second point provisions are borrowed from various constitutions जैसा कि आप जानते हैं जो हमारे Constituate Assembly थी उन्होंने अलग-अलग भेशों का दोरा किया उनके समविधानों को देखा और उनके जो बेन best-best points थे उनको एक अत्रित करिकथा करकर एक Constitution बनाया इसके अंदर उन्होंने अपने कुछ additional inputs दाले और Government of India एक 1965 के provisions भी डाले और हमें एक बहुत ही अच्छा और बहुत ही अच्छा Constitution दिया Third point it is framed in a long time 2 years, 11 months and 18 days यानि कि almost 3 साल अगे हमारे Constitution को बनाने के लिए और यही पताता है कि उन्होंने कितना काम किया हमारी Constituent Assembly ने और इसको तीन साल का समय around लगा बनाने में Originally our Constitution contained 395 articles and 8 schedules while it has presently 448 articles and 12 schedules पहले हमारे Constitution में 395 articles थे और 8 schedules थे पर अब बढ़कर यह 448 articles हो चुके हैं और 12 schedules हो चुके हैं with the changing needs of time So far the Constitution has been amended 101 times यह सबसे important point है जो हमारा Constitution है वो एक living document है हम thankful हैं हमारी Constituent Assembly के members के जिन्होंने हमें यह Constitution दिया कि उनको पता था उनका vision इतना अच्छा था कि everything changes the time सब कुछ बदलता है समय के साथ और जरूरते भी बदलती हैं समय के साथ इसलिए उन्होंने Constitution में amendment का provision रखा कि हम अपने Constitution को थोड़ा थोड़ा बदल सकते हैं जरूरतों के हिसाब से और यही important reason है कि हमारा जो Constitution है वो more than 68 years होगे, 70 years होगे हैं होने वाले हैं कि हमारा Constitution जो है हमारी country को अच्छे तरह run कर रहा है और यहां पर कोई भी military coup वाली situation नहीं आई है या फिर इसी के कारण हमें कोई military coup जैसी situation नहीं दीखी है या अनार्की के situation नहीं दीखी है इस सतर सालों के इतिहाश में और 101 बार amendment हो चुका है हमारा Constitution और इसमें जो 101 amendment थी 101st amendment थी वो थी GST के ऊपर जो की NDA government ना भी लागू की थी तो अब स्टार्ट करते हैं Constitution of India के बाद Constituent Assembly, Constituent Assembly was constituted in November 1946 to make the constitution obviously तो जो Constituent Assembly से उसका गठन हुआ था 1946 में November में It consisted of 389 members out of which 292 were elected from provinces, 93 were to be nominated from princely states and 4 members were to be nominated from chief commissioners area तो जैसा कि आप जानते हैं कि British rule के दौरान इंडिया की जो geographical entity थी उसको basically दो भागों में बांटा गया था एक तो था British India और दूसरा था Indian states तो जो British India था उसके उपर direct rule था Britishers का और जो इंडियन states थे उनको rule तो करना है थे एक बार princess पर वो indirectly control के अंदर थे British के तो यह जो chief commissioners area है यह control में होता होता था chief commissioner के अंडर जो कि pointed किया जाता था point किया जाता था by the वोइसरे पर यह सब की जो बाते हम कर रहे हैं यह बाते हम कर रहे हैं जब तक partition नहीं हुआ था इंडिया का पर हुआ क्या 3rd June 1947 का वो दिन था जह मांट बेटन जो कि वोइसरे थे उस टाइम लूई मांट बेटन उन्होंने मांट बेटन प्लान दिया यानि कि separate Constituent Assembly for the proposed state of Pakistan जो पाकिस्तान बनना था उसकी Constituent Assembly जो थी उसको भारत की Constituent Assembly से अलग कर दिया गया तो जो पाकिस्तान था इट इंक्लूड़िद वर्ट वेस्ट पेंगॉल वेस्ट पंजाग इस्ट बेंगॉल नौथ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस सिंध बलूचिस्तान एंड चिलहट डिस्टिक ऑफ असाम तो उस टाइम यह सब जो था यह प्रपोस्ट पाकिस्तान था दो पाकिस्तान थे वेस्ट पाकिस्तान और इस्ट पाकिस्तान और इस्ट पाकिस्तान जो है 389 मेंबर्स थे पर जब वो अलग हो गई पाकिस्तान की Constituent Assembly तो 299 मेंबर्स पर Reduce हो गई membership On 2nd November 1949 When the Constitution was signed It was signed by only 284 Members तो ultimately जब 2 November 1949 1949 को Constitution Signed किया गया तो केवल 284 मेंबर्स ने Signed किया गया अब कुछ important facts देख लेते हैं तो Dr. Sachidhanan Sinha ये temporary president थे Constituent Assembly के और जो Dr. Rajendra Prasad थे वो permanent president थे Constituent Assembly के जोनों बाते इंपोर्टेंट है prelims point of view के ही साफ से So next देखते हैं B.N. Rao B.N. Rao was the legal advisor to the Constituent Assembly और इन्वे ने बहुत important role किया था Constitution को बनाने में 13 December 1946 को जवालना लहरू ने Objectives resolution दी थी Constituent Assembly में और आज उसी का modified जो version है वो हम preamble के ग्रूप में जानते हैं और ये बहुत थी landmark resolution थी जो कि भारत के पहले ब्रदान मंतरी बने बाद में जवालना लहरू उन्हों ने दी थी Constituent Assembly पे उसके इलावा Constituent Assembly ने 22 committees का गठन किया था जिसमें से 10 थी procedural affairs के उपर और 12 थी substantive affairs के उपर और इसमें जो most important committee थी उसका नाम था drafting committee और it was headed by Dr. B.R. Ambedkar set up on August 29, 1947 Dr. B.R. Ambedkar यानि की भीम राव Ambedkar इनके बारे में भी हम कुछ जान लेते हैं एक तो ये chairman थे drafting committee के उसके लावा he was the independent India's first law minister और ये independent इंडिया के जो पहले law minister थे वो भी Dr. B.R. Ambedkar ही थे और इनका जो असली सरनेम था वो सकपाल था भीम राव सकपाल और ये poor low meher यानि कि दरित कास से बिलॉंग करते हैं उस टाइम पर और eventually इनका जो इनके फादर थे उन्होंने इनका नाम एंडूल करया स्कूल में Ambedbedkar के नाम से और उनके भ्रामिन टीचर थे जो Ambedkar उन्होंने बाद में इनको अपना नाम दिया और ये भीम राव Ambedkar के नाम से प्रसिद होया और इनको बहुत काम किया गलित लोगों के लिए और उनको उनके अधिकार दिलाने के लिए और बाद भी उन्होंने कनवर्ट के लिए था खुद को भुद्धिशन पर और इनकी बहुत ही फेमस किताब है Enhilation of Caste और इनको Father of Indian Constitution भी कहा जाता है क्योंकि इनके बहुत important role किया था as the head of the drafting committee इनकी Constitution को बनाने में और उसको एनफोर्स कराने में उसके लावा Republic Day 26 January इंडिया डिक्रेड़र रिपब्लिक का मतलब होता है कि जो head of the state है वो elected है तो रिपब्लिक की definition यह ही है कि वो state जिसका head जो है उसको elect किया गया हो चुना गया हो rather than appointed or nominated तो Republic Day इंडिया को Republic खुशित किया गया था 26 January को और इसलिए आज उसको हम Republic Day के रूपे मनाते हैं Constitution adopted on November 96, 1949 November 96, 1949 को Constitution को adopt किया गया था but it was enforced only in January 26, 1950 because it was on this date in 1930 that Indian people observed Independence Day following the resolution of Congress session held in December 1929 at Lahore 1939 के जो Lahore session था Congress का जिसके अंदर जौनला लहरू जो थे वो प्रेजिडेंट से Congress के वो session में उन्होंने पूंस्वराज का resolution दिया था और 26 January को 1930 को हमने Independence Day के रूप में observe किया था इसी कारण से हमने 26 January 1950 का दिन चुना Constitution को enforce करने का हला कि उसको हमने adopt कर लिया था November 26, 1949 को ही So Dr. Rajendra Prasad after Independence was the first President of Independent India पहले President जो भारत के थे वो Dr. Rajendra Prasad थे और ये लोते ऐसे President है जो एक से ज्यादा term के लिए लगा था भारत की President रहे हैं Dr. Ambedkar was the father of the Indian Constitution मैंने अभी आपको बताया कि उन्होंने बहुत ही important role play किया था Indian Constitution के बनने में और उसको enforce करने में इसके Dr. Ambedkar is known as the father of the Indian Constitution He was the Independence India's first law minister as well as the chairman of the drafting committee of the Constituent Assembly जो हमारा Indian Constitution है वो unique है in its content and spirit और उसको हमने बौरो किये है provisions अलग अलग जगाओं से और हमने जो best provisions है उनको मिलाकर Indian Constitution को बनाया और आज वो world का सबसे अच्छे Constitution में से एक है तो पहला important feature जो है Indian Constitution का It is a lengthiest written Constitution यह सबसे लंबा लिखा हुआ Constitution है तो पहले तो जानेते हैं कि कुछ कंतिस ऐसे भी है जहां पर Constitution तो है पर वो लिखा नहीं हुआ है और इसका सबसे important example है UK, United Kingdom महाँ पर Constitution जो है वो लिखा नहीं हुआ है It is not written, It is oral Constitution और इंडिया का जो Constitution है वो written तो है ही उसके अलावा यह सबसे लंबा लिखा हुआ Constitution है पूरी दुनिया का It is a very comprehensive, elaborate and detailed document Originally 1949 में जो हमारा Constitution था उसके अंदर 395 articles थे which was divided into 22 parts and 8 schedules but presently in 2017 it consists of a preamble about 465 articles divided into 25 parts and 12 schedules तो अब जान लेते हैं कि क्या कारण है कि जो हमारे देश का समिधान है वो सबसे लंबा और लिखा हुआ समिधान है तो सबसे पहले तो एक है जो ग्राफिकल वास्टनेस जो हमारी कंट्री है वो बहुत वास्ट है इसका एरिया यह आप देख सकते हैं 3287263 किलोमेटर स्कूर एरिया है 3214 किलोमेटर इसका नौस तो साउस एक्सेंट है 2933 इसका इस्ट वेस्ट एक्सेंट है तो जो हमारी जोग्राफिकल वास्टनेस कंट्री की वो कॉंट्रिब्यूट करती है लेंचियस रिटन कॉंट्रिशन होने के कारण इस्टोरिकल फेक्टर्स भी हम देख सकते हैं कि जो ब्रिटिज गर्मेंट के रूल के दौरान गर्मेंट ऑफ इंडिया एक 1935 लागू हुआ था वो इटसेल्फ वाज़ वेरी बल्की डॉक्युमेंट वो खुद भी बहुत एक बल्की डॉक्युमेंट थी बहुत ही लंबी डॉक्युमेंट थी और हमने गर्मेंट ऑफ इंडिया एक के प्रोविजन बहुत के लिए हैं अपने कॉंस्टिशन में इस कारण से भी हमारा जो कॉंस्टिशन वो लंबा है इसका एक और कारण है हमारा कॉंस्टिशन के लंबा होने का वो यह है कि सिंगल कॉंस्टिशन है हमारा फॉर बोथ थे सेंटर अंड थे स्टेट्स एक्सेट जमू इन कश्मीर वो इक स्पेशल केस से उसको अगर आप छोड़ दे वो इसका क्सेंटर का कॉंस्टिशन है वो बहुत छोटा है पर इंडिया में ऐसा नहीं है इंडिया में क्सेंटर का वह और स्टेट का वह एक है और इसकी कारण से हमारा वन ओ लानफियस बिटियं कैंटर एस does लॉयर्स बहुत थे, लीगल लुमिनेरी बहुत थे, इसी की कारण इसेंबली की में जो डॉमिनेंसी लॉयर्स की, उस कारण से भी हमारा Constitution बहुत लंबा है, therefore our Constitution contains not only the fundamental principles of governance, but also detailed administrative provisions, तो यह पहला point होगा, LNCS written Constitution, the second point is drawn from various sources, जैसा कि मैंने आपको बताया, जो हमारा Constitution है, उसके provisions जो हैं, वो अलग-अलग sources से borrow किये गए हैं, जिसके अंदर बहुत सी countries की Constitution भी आते हैं, तो जो हमारे structure provisions हैं, वो basically borrow किये गए हैं, हमारे structure provisions, Government of India Act से, और जो हमारा philosophical part है, वो various constitutions of different countries दे हमने पेकिया है, जैसे कि fundamental rights हो गई, directive principles of state policy हो गई, उसके बाद judiciary हो गई, emergency provisions हो गई, etc, etc, तो for example, British constitution से हमने parliamentary government tool of law लिया है, US constitution से fundamental rights लिये हैं, Irish constitution से हमने directive principles of state policy लिया है, Canadian constitution से हमने federation with a strong center का provision लिया है, Weimar constitution of Germany से हमने emergency की provisions लिये है, Canadian constitution से हमने federation with a strong center के provision लिये है, USSR से हमने fundamental duties लिये है, France से हमने republic and ideals of liberty, equality and fraternity in the preamble लिया है, और France से तो liberty, equality and fraternity का principle सबने ही लिया है after the French revolution, और Japan से हमने procedure established by law का provision लिया है, तो एक class में हम अलग से sources of the constitution को discuss करेंगे, पर फिलाल हमारा इतना जानना जरूरी है कि हमारा जो constitution है, उसके हमने जो provisions है, वो अलग-अलग जगाओं से borrow किये हैं, और जो हमने mainly borrow किये हैं, वो किये हैं Government of India Act 1935 से, और apart from that, various constitutions of different countries, the third important, the most important point is blend of rigidity and flexibility, यही सबसे important point है, जिसके current constitution आज भी हमारा उसी वेगर के साथ work कर रहा है है, और हमारी country को run कर रहा है, यहां पर rigidity और flexibility का मतलब क्या है, वो जान लेते हैं, rigidity का क्या मतलब है, rigidity का मतलब है, ऐसी चीज जिसको हम बदल नहीं सकते, जो बहुत rigid हो, तो वो constitution जिसको बदलना impossible हो, या फिर बदलना बहुत ही जादा मुश्किल हो, उसको हम कहेंगे a rigid constitution, इसका एक्जामपल हम ले सकते हैं, USA, वहाँ पर जो constitution में amendment करना बहुत ही जादा मुश्किल है, और flexible constitution वो constitution होगा, जिसको बदलना बहुत ही जान हो, जिसको जैसे arm loss बनाते हैं, या arm loss चेंज करते हैं, वैसी अगर आप constitution को बदल दें, तो उसको हम कह देंगे flexible constitution, इसका एक्जामपल है UK, British constitution जो है, वो बहुत ही flexible constitution है, पर जो इंडिया का constitution है, it is a blend of rigidity and flexibility, यानि की rigidity और flexibility का एक mix है इंडिया का constitution, ना ही ये ज्यादा rigid है, ना ही ज्यादा ये flexible है, तो अब इसको हम कैसे मानते हैं, तो जो article 368 है, article 368 है constitution constitution of India का, it talks about the amendment in the constitution, so some provisions can be amended by a special majority of the parliament, that is two-third of each house president voting and a majority that is more than 50% of the total membership of that house, तो कुछ provisions थो हैं जिनको special majority से ही हम change कर सकते हैं, तो ये तो हो गया थोड़ा flexibility के example, और दूसरा GDT के example वो है, कि जब हम हमें special majority के साथ साथ ratification चाहिया होती है, half of the total states, यानि कि special majority तो चाहिये चाहिये जो मैंने आपको पहले बताई, पर उसके अलावा हमें 29 states हैं जैसे इस time इंडिया की, तो more than half states की ratification भी चाहिये है, और ये हम आगे discuss करेंगे, वैसे हमें कहां कहां चाहिया होता है, पर फिलाल इता जानलीजे, ये जब हमेरे federation को effect करें, कोई amendment constitution कहीं, तो इसका example था जैसे GST, तो GST was ratified by 15 states and only then it was taken as an amendment, तो our constitution is a blend of rigidity and flexibility. The fourth point is federal system with a unitary bias, ये बहुत important point है और ये हमने अभी जैसे discuss किया था, ये हमने Canada से लिया है ये जो concept है, federal system with a unitary bias का, इसका मतलब ये है कि federation तो है, इंडिया is a federation, बिट जो center है वो जाजा important role अदा करता है, ताकि जो हमारा union है वो कभी तूटे ना, हमारा जो constitution है वो definitely federal constitution of usual features of a federation like two governments, division of power, written constitution, supremacy of constitution, rigidity of constitution, independent judiciary, and bicamularism. However, the Indian constitution also contains a large number of unitary or non-federal features, for example, a strong center, single constitution, single citizenship, flexibility of constitution, integrated judiciary, appointment of state governor by the center, all India services, emergency provisions, and so on. तो इस बातर से हमें बदा चलता है कि जो हमारा constitution है, it is a federal system with a unitary bias. तो इसके बाद अगला point देखते है है, parliamentary form of government. It is one of the very important point of features of our Indian constitution or Indian administration also, that here is the parliamentary form of government. The constitution of India has opted for the British parliamentary system of government rather than American presidential system of government. So, India में जो parliament है उसका बहुत important role है, और जो हमारा prime minister होता है, यानि कि real head of the state, de facto head of the state, not de facto or real head of the state is the prime minister, and he must be one of the member of the parliament, one of the houses of the parliament. पर presidential system of government जो कि US में follow की जाती है, उसमें president जो होता है, he is the executive real head of the state, और उसको member होना जरूरी नहीं है, बलकि उसको member होता ही नहीं है, वो किसी भी house का parliament में, यानि कि Congress में, जो America की parliament को Congress कहते हैं. So, the constitution of India adopted for the British parliamentary system of government. The parliamentary system is based on the principle of cooperation and coordination between the legislative and executive organs. While the presidential system is based on the doctrine of separation of powers between the two organs. तो इंडिया में क्या होता है कि Parliament एक बहुत important role play करता है, जो हम role of parliament discuss करेंगे, तो उसमें हम देखेंगे तो उसका most important role है, it is the role of control over executive. तो मतलब क्या है इसका, जो हमारा Prime Minister है, यानि कि Prime Minister including Council of Ministers including Prime Minister, वो answerable है, वो जवाब दे हैं किसको, parliament को, लोकसभा को, राजयसभा को, और इस तरह से जो parliament की members है, वो उनसे questions पूछते हैं, और वो answerable है, accountable है उनको, और इसी कारण से, parliament जो है, वो check and balance maintain करके रखता है, executive पर जो power में हैं, Council of Minister जो power में हैं, Prime Minister जो power में हैं, वो अपनी policies के लिए जवाब दे हैं, पार्लेमेंट में, questionnaire होता है, उनसे questions पूछे जाते हैं, पार्लेमेंट में, और उनको जवाब देना पड़ता है, इसकी live streaming होती है, राजयसभा, लोकसभा TV पर, लोग देखते हैं कि, क्या questions, opposition उनसे पूछ रही है, और क्या वो जवाब दे रहे हैं, तो जो executive का उपर control है, इसकी executive की और legislature की, legislature और executive बिलकुल अलग है, synthesis of parliamentary sovereignty and judicial supremacy, तो इसका मतलब है कि ये mix है, synthesis है, of parliamentary sovereignty and judicial supremacy का, तो parliamentary sovereignty का मतलब यहाँ पर यह है, कि जो parliament है, parliament जो है, वो constitution को amend कर सकता है, 368 article की तहर, 368 article में amendment की बारे में दिया हुआ है, तो 368 article की according, जो parliament है, वो amend कर सकता है, कि इसको constitution को, और इसलिए parliamentary sovereignty का शब्द का इस्तनमाल किया हुआ है, और judicial supremacy का मतलब यह है, कि जो भी amendment, जो भी amendment ऐसी होगी, जो की violate करेगी basic structure को constitution के, उसको हम unconstitutional गोशित कर सकते हैं, supreme court unconstitutional गोशित कर सकती है, इसके इलावा भी कोई भी ऐसा जो parliament का law होगा, जो की violate करेगा constitution को, उसको भी supreme court unconstitutional गोशित करकर, null and void कर सकती है, तो यह हो गया synthesis of parliamentary sovereignty और judicial supremacy, मतलब इन दोनों का एक mix है, blend है, अगला point है integrated and independent judiciary, तो हमारे समिधान में जो judiciary है हमारी, courts है हमारी, सबसे पहले जाना ज़रूरी है कि वो independent है, और India follows a federal judicial system, मतलब India follows a judicial system that is integrated as well as independent, और मेरा मतलब है यहाँ पर जो इंडिया है, वो follow करता है judicial system, जो की integrated तो जैसे USA में दो तरह की courts होती है, और दो तरह की laws होती है, तो federal laws को enforce करने के लिए federal judiciary होती है, और state laws को enforce करने के लिए state judiciary होती है, पर इंडिया में ऐसा नहीं है, in India there is a single system of courts which enforces both the central laws as well as the state laws, एक इत कोट है, वो central के law को भी enforce करेगी और state के law को भी enforce करेगी, और जो supreme court है हमारी it stands at the top of the integrated judicial system of the country, तो जो supreme court है हमारी वो सबसे उपर है, सबसे उंची court है, and it is the highest court of appeal, it is the guarantor of the fundamental rights of the citizens and the guardian of the constitution, तो एक constitution को भी protect करती है, parliamentary laws जो भी constitution के against होते है, उसको null and void declare करने के कारण, और fundamental rights जो है वो guarantee करती है citizens को इस तरह से, कि अगर fundamental right को को कोई law जो है वो violate करेगा, तो supreme court के बाद सिधा हम जा सकते हैं, article 32 के तहत, और it is the highest court of appeal, सबसे आखनी appeal जो है, वो supreme court में जाती है, and supreme court का decision होता है, वो हमेशा final होता है, the next point is fundamental rights, it is one of the most important point, and it is one of the most important and beautiful thing about our constitution, fundamental rights, part 3 of the Indian constitution guarantees six fundamental rights to all the citizens, 6 fundamental rights, part 3 major जो हो देता है, right to equality, which is mentioned in article 14 to 18, then there is a right to freedom, article 19 to 22, right against exploitation, article 23 and 24, right to freedom of religion, article 25 and 28, cultural and educational rights are mentioned in 29 to 30, and right to constitutional remedies is mentioned in the article 32, and it is also known as heart and soul of the constitution, क्योंकि article 32 एक ऐसा राइट है, जो constitution को एक तरह से लागू करता है, in fundamental rights को एक तरह से लागू करता है, क्योंकि इस article किता है, आर्टिकल 32 के तहर, आप कि अगर कोई भी fundamental right, जो है, वो violate होता है, तो आप directly जा सकते है, Supreme Court में appeal करने, कि हाँ, मेरा fundamental right, जो है, ये वाला violate हुआ है, और Supreme Court जो है, वो appropriate action लेगा, तो fundamental rights के बारे में हम अभी आगे जानेंगे ये अलग से classes में, तो फिलाल इतने ही जाने हैं कि fundamental rights are meant for promoting the idea of political democracy, और ये बहुत important है हमारे लिए, तो अगला point है, directive principles of state policy, directive principles of state policy हमने लिये थे, आइरिश constitution से वैसे, and it seeks to establish a welfare state in India, ये welfare state के लिए establish करने के लिए लिए और ये part 4 में दियो हैं, fundamental rights के बाद, directive principles of state policy जो है, वो दियो हैं, और ये non-justiciable है, इसको हम जैसे fundamental rights अगर violate होते हैं, हम article 32 के तहर जा सकते हैं सिद्धा supreme court में, पर ऐसा कुछ directive principles of state policy में नहीं है, ये सिरफ लिखे होए हैं, इसका हमें ध्यान रखना है, executive को legislature को judiciary को, इसका ध्यान रखना है, पर इसको हम justiciable नहीं है, इसको ये नहीं कह सकते कि हमारा directive principles of state policy जो है, जो है violate हो रहा है, इसले हम court मे आ गया है, इसले हम कोई appeal कर दे, ऐसा possible नहीं है, ये सिरफ ध्यान रखने के लिए है, और ये welfare state की तरफ बढ़ने के लिए है, इंडिया के लिए, अगला है fundamental duties, जो fundamental duties है, ये 42nd constitutional amendment of 1976 के तहत आये थे, on the recommendation of स्वारन सिंग कमिटी, ये important point है, freelance point of view से, और जो part 4A है हमारे constitution का, article 51 वो specify करते है, 11 fundamental duties को, जैसे कि, to protect the sovereignty, unity and integrity of the country, to promote the spirit of common brotherhood amongst all the people, to preserve the rich heritage of our composite culture, विग्यारा विग्यारा, विग्यारा, ऐसे ग्याना points से, इसको हम आगे discuss कर लेंगे, थोड़े detail में, पर हमें important points, revealing points of view से, ये याद रखने हैं, कि एक तो internal emergency जब हुई थी, 1975-1977 में, तो 42nd amendment 1976 में, इसको add किया गया था, और दूसरा important point है कि, स्वारन सिंग कमीटी की recommendation भी इसको add किया गया था, और 86th constitutional amendment 2002 से, इसके अंदर एक और fundamental duty जो थी, वो add कि गई थी, तो इसी में इतना ही है, तो हम चलते है next point पर, it is a secular state, secular state बहुत important point है, हमारे constitution को, preamble में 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 किय हुआ है, 42nd amendment of 1976 से बाद, socialist, secular and integrity तीन शब्दों को जोड़ा गया था, preamble में, तो secular का मतलब है कि, जो state है हमारा हमारा, इंडिया, उसका कोई अपना religion नहीं है, और वो religion से distance maintain करका रखता है, तो basically secular का मतलब फिलाल इतना है, कि इंडिया का कोई state का religion नहीं है, majority minority की basis पर, United Arab Emirates, वहाँ पर, Islam जो है, वहाँ का state religion है, ऐसे चिंडिया में कुछ नहीं है, अगला important point, universal adult franchise, it is the most important thing about our constitution, तो हर citizen, जो की 18 साल से बड़ा है या 18 साल का है, has the right to vote without any discrimination of caste, race, religion, sex, literacy, wealth and so on, जो voting age से पहले 21 साल की हुआ करती सी, 1989 में इसको reduce करकर rating किया था, और यह किया था, 61st constitutional amendment of 1988 के तहर्त, यह भी बहुत important point है, और उसके बाद ही election commission जो था, उसके multi-member body बनाया गया था, क्यूंकि काम बढ़ गया था, जब 21 से 18 years कर दी गई थी voting age, और voter जो से बढ़ गया थे number of voters, और इसी कारण से 61st constitutional amendment 1988 के बाद ही election commission को multi-member body बनाया गया था, single citizenship, तो यह बहुत important point है, बहुत से देश भार के ऐसे हैं, जैसे कि USA itself, Italy itself, कि जहाँ पर dual citizenship होती है, पर India only has a single citizenship, कि यहाँ पर center की तरफ से एक ही citizenship दी जाती है, and there is कोई classification नहीं citizenship की, अगर आपके बास Indian citizenship है, तो की तरह की है, and there is no discrimination whatsoever, जैसे कि USA में states की citizenship अलग होती है, USA की अलग होती है, ऐसा कुछ इंडिया में नहीं है, और इसके इलावा, अगर आप किसी भी और देश की citizenship को लेते हैं, तो आपकी जो इंडिया की citizenship है, वो आपने आप खतम हो जाती है, so there is a concept of single citizenship, पर आता है, emergency provision, हमने Germany के वेमर constitution से लिये है, the Indian constitution contains elaborate emergency provisions to enable the president to meet any extraordinary situation effectively, तो emergency provision तीन तरह की है, national emergency है, state emergency है, और financial emergency है, हाला कि financial emergency आसक लगी नहीं है, तो यह articles हैं, जो 352, 356, and 360 उसमें mention है, तो इसको हम आगे discuss करेंगे detail में, पर फिलाल इतने जान लीजे कि emergency provision is an important feature of our constitution, three-tier government, originally, the Indian government like any other federal constitution provided for a dual polity and contain provision with regard to organization and power of the centers and state, तो पहले ऐसा था कि, जो two-tier government हुआ करती सी, center की government हुआ करती सी, state की government हुआ करती सी, पर 73rd और 74th constitutional amendment हुई उसके बाद 1992 और 1993 respectively में, और 73rd constitutional amendment के तरह है, पंचायती राज इंट्रोड्यूस किया गया, और उसके वो third-tier government बना, villages में, और urban areas में, 74th constitutional amendment जो साथ ही हुई थी, अगले सन 1992, 1993 कुछ भी कह सकते हैं, उसके अंदर जो 74th constitutional amendment हुई थी, उसके अंदर urban areas में municipalities को इंट्रोड्यूस किया गया, और उसके और फ्री टायर government system जो है, इंडिया में follow किया जाता है, जो पहला टायर हो गया, centers, दूसरा हो गया, state, और तीसरा टायर हो गया, पंचायती राज, याफि मुनिस्पैलिटी याफि लोकल गर्मेंट, लोकल गर्मेंट दो पार्ट में divided है, basically पंचायती राज में, मुनिस्पै वो पाया जाता है, अर्बन एरियास में, तो जो प्रेंबल है पहले उसका text जो है उसका फोकस करते हैं, we the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens, justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and opportunity and to promote them among all, fraternity, assuring the dignity of the individual, and the unity and integrity of the nation, in our constituent assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution, तो यह जो है, यह हमारा प्रेंबल का text है, तो अब इसका मतलब जान लिए थोड़ा सा, Conclusions from the preamble, या फिर inferences, जो कि हम preamble से निकाल सकते हैं, कि हमें preamble से क्या पता दिलता है, हमारे constitution के बारे में, तो पहले चीज़ जो हमें पता चलती है, constitution के बारे में, preamble से, वो है source of the constitution, यानि कि we the people of India, कि यह जो बना रहे हैं constitution एक तान से people बना रहे हैं, क्योंकि constitutional assembly के जो members थे, वो जादा तर elected थे, तो it is we the people of India, who hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution, फिर important बात जो हमें बदा चलती है, वो है sovereign, socialist, secular, democratic republic, तो sovereign का मतलब है independent of any outside control, free, कि जो इंडिया है वो अपने decisions खुद ले सकता है, और वो किसी भी तरह से किसी और देश से पूछने के लिए बादे नहीं है अपने निने लिने के लिए, socialist का मतलब है यहाँ पर it is different from socialism in USSR और चाइना, चाइना और रशिया के socialism से यहाँ पर जो socialism है इंडिया का वो अलग है, इंडिया में जो है democratic socialism, यहाँ पर कुछ तरह से कुछ हद तर कंट्रोल है स्टेट का ownership पर, modes of production की, पर वो गेवल इतना ही है कि वो welfare कर सके, वो inclusive growth कर सके ताकि जो growth है उसमें सब भागिजार बन सके, जैसे अब तक railway जो था, वो totally state के under control था, ताकि उसका जो benefit है, उसके जो crisis है, वो कम रहे है और उसका जो benefit है, वो society का हर member ले सके, उसके बाद word उसकी आगया है democratic, democracy तो आपको बता ही है, इंडिया is a parliamentary democracy, and इंडिया is one of the largest democracies of the world, और मैंने miss कर जाए है, secular, secular का मतलब है, there is no state religion, और जो state है, वो keeps away from the religion, from politics, जो state है, उसका कोई religion नहीं है, पहली बार जैसे की UAE में, मानली जे इसलाम religion है state का, और इस तरह से इंडिया का कोई religion नहीं है, दूसरा ये जो है politics से religion को अलग रखता है इंडिया, फिर आता है republic, republic का मतलब होता है, the head of the state is elected representative, तो इंडिया is definitely a republic, फिर बात आती है, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, तो ये जो liberty, equality and fraternity है, ये हमने basically French revolution के बाद से लिया, और हम liberty provide करेंगे, thought, expression, belief, faith and worship की, equality देंगे, of status and opportunity की, और इस तरह से fraternity को promote करेंगे, fraternity का मतलब होता है, universal brotherhood, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation, और justice की बाद भी की गई है, social economic और political, ये जो justice का हमने लिया है, ये लिया है, हमने basically, socialist country से हमने concept लिया है, justice का, social economic and political, और जो last important बात हमें बेचे चलती है, ये है, in our constituent assembly on 26th day of November 1944, 1949, we do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution, यानि कि जो the date of the adoption of the constitution is 26th November 1949, तो अब आगे देखते हैं, तो basically है क्या preamble, preamble contains the basic philosophy of the constitution, and it is the soul of the constitution, और preamble को भी constituent assembly नहीं बिनाया था, पर इसको constitution बनने के बाद, उसमें add किया गया था, ये ensure करने के लिए कि जो preamble है, वो according to the provisions of constitution हो, वो उसके against कोई provision ना हो, जो preamble है, और जो constitution है, वो एक cynicarization में हो, अलग-अलग ना हो उनमें कुछ ऐसा, preamble contain करता है fundamental values, political, moral, religious, जिस पर constitution जो है, वो हमारा based है, it contains the grand and noble vision of the constituent assembly, और इसके रहाब सुप्रीम कोट ने तो यहाँ तक कहा था, कि preamble is the key to open the minds of the makers of the constitution, ये सुप्रीम कोट ने statement दी थी, कि preamble एक तरह से चाबी है, ये जानने के लिए कि जो कैसा सोचते से, कैसा view रखते से constitution मिनाने वाले, और जैसा कि मैंने आपको बताया था, कि जो preamble है, वो एक modified version है, objective revolution का, जो नहरू जी में दिया था, constitutional assembly में 1946 में, तो अगला जो चीज़ हमारी दिवांग में आती है, is it a part of the constitution? इस पाथ पर काफी debates चली थी, कि part of the constitution है या नहीं, सुप्रीम कोट ने पर इसमें दो contradicting statements दी थी, तो पहले बेरू बारी union case जो 1960 में हुआ था, तो उसमें सुप्रीम कोट नहीं ये कहा, कि जो preamble है, हम उसकी मदद ले सकते हैं, अगर हमें कोई चीज़ नहीं समझाती constitution को, कोई article नहीं समझाता या कोई provision नहीं समझाता, तो हम preamble की मदद से उसको समझ सकते हैं, पर specifically, सुप्रीम कोट ने उसमें ये कहा, कि जो preamble है, वो it is not a part of our constitution, पर 1973 में, जो लेक लैंडमार्क judgment है, केश्वन अन्द भारती केश, 1973, उसमें सुप्रीम कोट ने अपनी earlier जो statement दी थी, उसको reject किया, और ये कहा, कि preamble is an integral part of our constitution, it observed that preamble is of extreme importance, and the constitution should be read and interpreted, in the light of the grand and noble vision expressed in the preamble, और उसमें सास किया, कि preamble एक बहुत important part है हमारे constitution का, और इससे एक और बात clear हो गई, कि जो preamble है, वो amend हो सकता है, जो question है, can it be amended, क्योंकि अगर constitution का part है preamble, तो definitely it can be amended like any other part of our constitution, under article 368, पर इसमें important बात ये है, कि जो हमारा preamble है, अगर उसको हम amend करना चाहते हैं, तो जो amendment है, it should not affect the basic structure of our constitution, तो जो basic structure doctrine है, हम यार्गे उसको हम discuss करेंगे detail में, तो जो basic structure doctrine है, उसको violate नहीं करेगा preamble ही में भी कोई amendment, और आज तक एक ही बार, हमारा जो preamble है, वो amend हुआ है, जो कि बहुत important है, प्रिंदिश पॉनिट अव्यू से, and integrity, एक तीसरा वर्थ ता, जो add किया गया था, तो तीन चीज एड की गई थी, 42nd amendment of 1976 में, और इसके लाबर आज तक हमारे preamble में कोई भी amendment नहीं हुई है, और एक और important point ये है, जो हमारा preamble है, it is non-justice-able, इसका मतलब ये है कि हम Supreme Court में, High Court में, या किसी भी court में इस basis पर नहीं जा सकते हैं as a citizen of India कि हमारा preamble में जो कुछ लिखा हुआ है वो violate हो रहा है preamble is a basically preface हम यह नहीं कह सकते कि preamble में लिखा हुआ है socialist तो make India socialist otherwise I will move to the court ऐसा कुछ नहीं होगा क्योंकि preamble जो है वो non-justiciable है preamble की violation के उपर आप court में नहीं जा सकते तो अब देख लेते हैं sources of Indian constitution यह sources of Indian constitution के लिए चार्ट बनाया है मैंने तो सबसे पहले देख लेते हैं government of India act 1935 तो इंडिया ने government of India act 1935 से काफ़े कुछ बोरो किया है जो basically structure है हमारे constitution का वो काफ़े कुछ similar भी है जैसे कि federal scheme, governor का office, judiciary, public service commissions, emergency provision कुछ mix है थोड़े से government of India act से हैं बाकी वेमार constitution जर्मनी से हैं और administrative details यह सब लिया government of India act से इंडिया ने फिर ब्रिटेंट से इंडिया ने लिया है parliamentary government, rule of law, legislative procedure, single citizenship, cabinet system, prerogative rates and bicameralism यह सब लिया है इंडिया ने ब्रिटेंच से और USA से तो बहुत ही कुछ लिया है important चीज़े सबसे पहले तो independence of judiciary दूसरी सबसे important चीज़ फंडामेंटल राइट्स चीज़े इंपोर्टेंट चीज़ जुडिशल रिव्यू impeachment of the president, removal of supreme court and high court judges and the post of vice president Ireland यानि की Irish constitution इंडिया ने लिया है directive principles of state policy nomination of members to Rajya Sabha and the method of election to president यानि की indirect election जो president के होते है under single transferable vote system of proportional representation वो इंडिया ने Ireland से लिया है Canada से इंडिया ने लिया है a federation with the unitary features यानि की एक ऐसी federation federation तो है इंडिया quasi-federal जानि की पर इंडिया federal तो है quasi-federal है क्योंकि इंडिया में center जो है वो ज्यादा strong है state से ये इंडिया ने Canada से लिया है इसके लावा advisory jurisdiction of the supreme court is also taken from Canada फिर हमने Australia से क्या लिया है Australia से हमने लिया है concurrent list इंडिया में 3 तरह की list होती है state list, union list और concurrent list जो concurrent list का concept है जिस पर parliament और state legislature दोनों laws बना सकते हैं वो इंडिया ने लिया है Australia से freedom of trade, commerce and intercourse and joint sitting of the two houses of parliament यानि की कठे sitting जो होती है लोकसभव और राजसभवा की in case of any you know deadlock तो वो भी इंडिया ने लिया है Australia से Weimar Constitution of Germany यहां से लिया है suspension of fundamental rights during the emergency यह Germany से लिया है national emergency के दुरान जो fundamental rights suspend होते हैं except practical 20 and 21 हम आगे discuss करेंगे emergency में तो वो इंडिया ने Germany से लिया है USSR से इंडिया ने fundamental duties का खसरक लिया है जो इंडिरा कांथी government के tenure में emergency के दुरान 42nd amendment 1976 से एड की गए थे उसके लावा ideal of justice, social economic and political जो preamble में मैंने आपको बताया था socialist country से लिया गया है फिर French constitution से इंडिया ने लिया है liberty, equality and fraternity और इंडिया ने नहीं I think all over world अब ने ही liberty, equality and fraternity जो है वो French philosophers की thinking से लिया है South Africa के constitution से जो procedure है amend करने का constitution को वो लिया है and साथ की साथ elections of members to राजय सवा भी South Africa constitution से इंडिया ने लिया है और जपान के constitution से इंडिया ने बहुत important चीज लिया है जो की है procedure established by the law तो दो तरहा की चीज़े होती है तो due process of law और procedure established by law तो मैं आपको भी आगे classes में detail में बताऊंगा कि इन दोनों में क्या फरक होता है और तो basically brief में फिला लित्ता जान लेते हैं कि जो due process of law होता है वो उसमें यह होता है के विल कि वो सिरफ process चेक करता है legislature का कि अगर legislature ने सही process follow किया है law बनाने के लिए तो वो valid है चाहे वो violate कर रहा हो constitution को चाहे वो violate कर रहा हो right to life को, right to liberty को पर अगर उसमें process तहीं follow किया है then it is just but procedure established by law जोगे यह basically USA का concept है और हमने जैपान से भी लिया है जैपान क्या concept है वो यह कहता है कि बेशक law को बनाने के लिए process से ही follow किया गया हो पर अगर वो constitution को violate कर रहा है या फिर वो right to life और lie to liberty को violate कर रहा है तो it can be declared by supreme court as unconstitutional, null and void इसी को हम कहते हैं judicial review और judicial review की जो power है उसको supreme court को जो मिली है वो procedure established by law से ही मिली है तो यह हो गए sources of Indian constitution तो बात करते हैं citizenship की तो पहले तो important बात यह है जानना कि article जो part 1 है हमारे constitution का उसके अंदर हमने बात की थी union and its territory की और अब यह जो part 2 है यह deal करते है citizenship से तो जो article है 5 to 11 वो जो है हमें बताते हैं इंडिया के citizenship के बारे में और इसके इलावा एक citizenship citizenship act 1955 भी है जो parliament ने लागू किया हुआ है जो हमें बताता है कि हमारी देश की citizenship को कैसे हासिल करना है और किन-किन grounds पर वो revoke हो जाती है और यह जो act है यह amend हो चुका है अब तक 5 बार 1986 में हुआ था 1992 में हुआ था 2003 में 2005 में और अब 2015 में और अब यह citizenship amendment bill pending है एक तो है birth दूसरा descent registration naturalization and incorporation of territory तो पहले हम बास कर लेते हैं provisions के बारे में जो कि हमारे समिधान में constitution में दिये गए है citizenship के बारे में तो यह मैंने बताया था आपको यह जो act बताता है birth, descent, registration, naturalization and incorporation of territory अब हम डिसकस करते है constitution के articles according to the constitution the following four categories of persons became the citizen of India at its commencement यानि किसका मतलब है कि constitution के शुरवात हुई तो कौन-कौन वो लोग थे जो की इंडिया के citizen बने तो पहले इसमें देखते हैं हम डिसकस करते हैं article 5 every person who had his domicile in India and has fulfilled any one of the three conditions या तो पैदा हुआ हो इंडिया में तीनों में से कोई भी एक condition उसने fulfill की हो उसको हम citizen of India कहेंगे तो पहले हम देख लेते हैं कि domicile का मतलब क्या होता है domicile का मतलब हम मतलब होता है as well as the intention to make that residence as a permanent address एक तो आपको महां पर रहना ज़रूरी है citizenship at the commencement of the constitution अब देख लेते हैं next article article 6 article 6 समय उस पर लोगों के बारे में पुसाता है जो इंडिया माइग्रेट होए थे पाकिस्तान और फिर इंडिया के citizen बने तो जो लोग पाकिस्तान से इंडिया माइग्रेट होए थे Constitution की commencement के समय तो उनको ये दो condition जो इंडिया में पैदा होने जरूरी थे यानि कि अंडिया मतलब इंडिया पाकिस्तान बांगलादेश को मिला कर जो था तो उसके अंदर पैदा होना जरूरी था दूसरी condition जो है कि जो इंसान है जो की citizenship लेना चाता है इंडिया की वो इंडिया में migrate हुआ हो पाकिस्तान से जुलाई 1948 से पहले 19 July 1948 से पहले अगर वो migrate हुआ है इंडिया में दूसरी condition ये है पर in case अगर वो जुलाई 1948 से पहले migrate नहीं हुआ उसके बाद हुआ है he must be such a person has been registered as a citizen of India यानि कि एक जो appointing authority है यानि कि जो authority है एक officer है इंडिया के द्वारे appoint किया वो अगर उसको recognize कर लेता है as a citizen of India तो भी वो दूसरी condition fulfills कर सकता है तो basically यहाँ पर choice है या तो वो 19 July 1948 से पहले migrate हुआ हो और in case अगर वो बाद में migrate हुआ है तो उसको recognize करना पड़ेगा एक officer को जो कि इंडिया की द्वारा appoint किया हो पर वो जो officer है उसको citizen of India तभी मानेगा यदि वो 6 महिने लगातार application जब उसने दी जब वो अपनी application submit कराता है officer के बाद के हाँ मुझे citizen of India मान लो तो उस application के लगाता 6 महिने पहले अगर वो इंडिया में ही रहा हो तब भी वो officer उसको Indian citizen मानेगा पहली condition तो fulfill करनी ज़रूरी है और दूसरी वैली में choice है कि या तो वो 1948 से पहले और अगर बाद वी है तो उसको officer जो हो recognize करे तो यह है article 6 यह हमें बताता है कि उन लोगों के बारे में जो पाकिस्तान से इंडिया migrate होए अब हम बात करते है article 7 की तो यह जो article 7 है यह हमें उन लोगों के बारे में बताता है जो कि पाकिस्तान चले गए थे और थोड़े टाइम बाद वो इंडिया वापिस आ गए आप्टर मार्च 1, 1947 यानि कि वो लोग जो मार्च 1, 1947 के बाद इंडिया से पाकिस्तान गए थे पर रिसेटलमेंट के लिए वापिस इंडिया आ गए वो इंडिया सिटिजन कैसे बनेंगे तो उनको भी एक application देनी होगी officer को जो government of India appoint करेगी और उनको भी उस application से बिकुल 6 मिने पहले लगातार इंडिया में रहना होगा तब ही जो वो officer है वो उनको इंडिया का citizen घोशित करेगा यह article 7 हो गया फिर हम बात करते हैं article 8 की तो जो article 8 है वो हमें उन लोगों के बारे में बताता है जो कि इंडिया से बाहर रहते हैं that is the people who are ordinarily residing in any country outside the India तो वो जो citizen है वो कब बनेंगे अगर वो fulfill करेंगे तो condition एक तो such a person और either of whose parents और any of whose grandparents was born in undivided इंडिया यानि कि या तो वो खुद या फिर उनके कोई parents या फिर कोई भी grandparents दादा दादी ना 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 नी अगर कोई भी उनके अगर undivided इंडिया में born हुए हैं तो वो पहली condition fulfill करेंगे और दूसरी condition है कि उनको register करे as a citizen of India diplomatic या फिर consular representative of India in that country यहाँ पर वो अभी रहते हैं तो जो diplomatic और consular representative होगा जो कि embassy में बैठता होगा उस country की अगर वो उनको recognize करे as a citizen of India तो उनको इंडिया की citizenship मिल सकती है at what time at the commencement of the constitution तो यह article 8 हो गया जो article 9 है वो हमें बताता है कि जो कोई भी व्यक्ति है जिसके पाँ citizenship of India है उसकी citizenship आपने खतम हो जाएगी अगर वो अपनी मर्जी से स्वाए इच्छा से किसी भी और state की citizenship को लेता है तो माल लीजिए कि अगर आप इंडिया की citizenship आपके पास है और आप इंडिया की citizen है तो अगर आप USP की citizenship आपके इंडिया की citizenship है वो आटोमेटिकली खतम हो जाएगी तो यह होता है आर्टिकल 9 फिर आता है आर्टिकल 10 एवरी परसन हो इस और इस दीम तो बी सिटिजन अफ इंडिया इसका मतलब बेसिकल यह है कि आर्टिकल 10 के दे है चो पारलियमेंट है वो बना सकता है citizenship की उपर इंडिया की और उन्हेंने बनाया वियो है citizenship act of 1955 जो मैंने आपको बताया था भी पांच पार अमेंड भी हो चुका है और यह बहुत इंपोडेंट पॉइंट है कि वो पांच तरीके बताता है एक्वायर करने कि लिए citizenship एक तो है बर्थ दूसरा descent फिर आता है registration फिर आता है naturalization और फिर आता है incorporation of territory आर्टिकल 11 हमें बताता है हमें यही बताता है कि पार्लेमेंट का जो law है वो acquisition कैसे करने है और termination कैसे होईगी citizenship की या फिर कोई भी और बात जो citizenship के regarding हो उसके बारे में भी हमें बता सकता है तो इससे पहले हम एक और बात जान लेते हैं कि naturalization का क्या मतलब है तो naturalization का मतलब होता है कि वो process जिससे की जो भार का विप्ति है यानि कि इंडिया का citizenship उसके पास नहीं है वो इंडिया का citizen नहीं है वो process जिससे वो रती जो इंडिया का citizen नहीं है वो इंडिया की citizenship को acquire कर ले तो जो 12 साल कोई foreigner है अगर वो इंडिया में लगाता है मतलब 12 सालों में से अगर वो 11 साल इंडिया में रहता है लगाता है और बीच में हो सकते है कि वो चला जाए foreign trip पे या किसी भी बात पे तो 11 years minimum रहना चाहिए उसको उस 12 साल में से तो वो apply करता है इंडिया की citizenship के लिए fundamental rights तो पहले जान लेते हैं कि fundamental rights है हमारे constitution में वो हमने inspiration लिए constitution of US से और उसमें bill of rights के बारे में जिकर किया गया है और वो पहले important पहली बार return ऐसे लिखे गया थे rights तो जो US से के bill of rights है उससे हमने inspiration लेकर हमारे समिधान में constitution में fundamental rights की provision डाले तो it is enshrined in part 3 of the constitution तो part 1 जो हमने discuss किया था पहले वो था union and its territories part 2 तो जो हमारा वो था citizenship के उपर और अब जो part 3 है हमारे constitution का वो है fundamental rights के उपर तो currently हमारे constitution में समिधान में 465 articles है 12 schedules है and 22 parts है और यह जो parts है basically chapter की तरह होते हैं कि यह chapter यह chapter यह chapter यह chapter तो जो हमारा constitution है वो बहुत properly managed है जो वो एक ऐसे मतलब इदर उदर बिक्रिवी document नहीं है वो एक बड़ी carefully designed और managed document है जो कि हमारे constitution makers ने हमें gift की थी तो इसका जो part 3 है वो हमें fundamental rights के बारे में पताता है तो part C के अंदर articles जो cover होते हैं वो article 12-65 है और यह सारे fundamental rights है तो अब जान लेते हैं कि purpose क्या है fundamental rights का हमारे constitution में डालने का तो इसका मतलब यह है कि जो हमारा leader है जो भी हम leader elect करते हैं जैसे इस time हमारे प्रादान मंतिर मोदी जी है या कोई भी leader जो हम elect करते हैं वो authoritarian या despotic rule ना कर सके और वो liberty of freedom है जो people की उनको hamper ना कर सके यह ensure करने के लिए जो people है उनको हमारे constitution ने fundamental rights दिये हैं और इनी fundamental rights के कारण जो people है वो अपनी liberty of freedoms को बरकरार रख पा रहे हैं तो यह prelims के लिए important fact लेते हैं right to property जो था वो डिलीट कर दिया गया था list of fundamental rights से by the 44th amendment 1978 यह question बहुत बार पूछा गया और बहुत important है खासके prelims point of view से कि जो 44th amendment हुई थी 1978 में इंदरा गांजी की government जाने के बाद जंतादल government ने की थी amendment emergency के बाद कि जिसके तहत right to property जो था उसको fundamental rights से remove कर दिया गया था and it was made a legal right under article 300a in part 12 of the constitution यानि कि part 3 fundamental rights उसमें से remove करकर part 12 of the constitution में नया article बनाया गया था article 300a और right to property महां से shift कर दिया गया था तो basically मतलब क्या होता है fundamental rights और legal rights में क्या फरक होता है कि जो fundamental rights होता है in case अगर वो violate होता है तो हम directly article 32 के अंडर supreme court जा सकते हैं और supreme court जो है वो 5 तरना की rights होती है जो आगे हम discuss करेंगे उसमें से कोई भी एक रिट issue कर सकती है ताकि हमारे fundamental rights violate ना हो और to article 226 के दहर्स हम fundamental rights की violation के case में directly high court भी जा सकते हैं और high court भी approved detection ले सकती है या 5 में से कोई भी एक issue कर सकती है ताकि हमारा fundamental right है जो भी violate हुआ है वो violate ना हो पर जो legal right अगर violate होता है in case so there is no such provision that we can go directly to the supreme court और high court तो उसमें हमें ordinarily जो legal remedy लेते हैं वही legal remedy मिलेगी हम directly supreme court या high court में नहीं जा सकते हैं तो यह सब basically fundamental rights के बारे में थोड़ा सा कुछ तो at present there are six fundamental rights तो presently हमारे पास छे fundamental rights है और यह अलग-अलग articles में distributed हैं तो हमने बताया था जैसे article 12 से लेगे article 65 जो है वो discuss करता है fundamental rights के बारे में तो जो article 14 टू article 18 है वो साने है right to equality फिर बात करते हैं article 19 टू article 22 यह है right to freedom फिर article 23 से आर्टिकल 24 यह है right against exploitation आर्टिकल 25 से आर्टिकल 28 जो है यह बात करता है right to freedom of religion आर्टिकल 29 से 30 cultural and educational rights और इसको heart and soul of the constitution भी कहते हैं क्योंकि अगर in case हमारा fundamental rights violate होता है तो इसी article के तहत remedy ले सकते हैं और अगर यह article ही नहीं होगा तो fundamental rights की relevancy खतम हो जाएगी तो अब हम आगे देखते हैं features of fundamental rights जो fundamental rights के हम बात कर रहे हैं कि features basically क्या है तो पहला feature is some are citizen specific and others also and some to others also तो इसका मतलब यह है कि कुछ fundamental rights ऐसे हैं जो केवल Indian citizens के लिए हैं पर कुछ fundamental ऐसे rights ऐसे भी हैं जो की available है to all the persons whether he is a citizen whether he is a foreigner और any legal person like corporation और companies तो यह depend करता है हम आगे discuss करेंगे जब individual rights को भी तो हम पता चलेगा कि कुछ rights ऐसे हैं जो केवल भारती citizens को available हैं और कुछ rights ऐसे हैं जो बाक्यों को भी available हैं second point है not absolute but qualified तो इसका मतलब यह है कि जो हमारे fundamental rights हैं वो absolute नहीं है यह qualified है कि बेकली अगर सरकार चाहे तो उस पर reasonable restrictions लगा सकती है मतलब basically यह है कि ऐसा नहीं होना चाहिए कि अगर एक माली जए A है वो अगर right अपना exercise कर रहे है तो B का right infringed नहीं होना चाहिए A को अपना right जो है वो exercise इस तरीके से करना है कि B भी अपना right enjoy कर सके तो basically Supreme Court या बाकी courts decide करती है कि कितने restriction होनी चाहिए rights पर तो basically courts जो है वो balance maintain करती है individual liberty में और social control में तो हमारे fundamental rights absolute नहीं है but qualified है The third point is it is available against the arbitrary actions of the state तो basically यह तो purpose ही है fundamental rights का जो मैंने आपको last slide में पताया था कि fundamental rights बहुत ज़रूरी है ताकि जो state है जो government है जो elected representative है वो अपने मन बज़ी ना चला सके और people अपने rights जो है वो exercise कर सके Some are positive rights while other are negative rights तो इसका मतलब यह है कि कुछ rights जो है वो negative है in the sense कि वो limitation place करते है authority of the state पर जैसे कि article 15 कहता है that the state shall not discriminate against any citizen on grounds only on delusion, race, caste, sex, place of birth और any of them तो यह negative right है क्योंकि restriction place कर रहा है state के authority पर कि state ऐसा नहीं कर सकती अगर हम लेकर 16th article को दिखेंगे तो वो कहता है पहला clause कहता है 16th article का कि there shall be equality of opportunity for all citizens in matter relating to employment or appointment to any office under the state तो यह positive right है क्योंकि फिर अगला point आता है justice-able यह बहुत important point है justice-able का यह मतलब है यह rights जो है justice-able है अगर हमारी यह rights अगर यह violate होते हैं तो हम justice ले सकते हैं fundamental rights अगर fundamental rights violate होते हैं तो we can go directly to supreme court और high court and supreme court and high court can issue any of the five rights to ensure that हमारे fundamental rights जो है वो violate ना हो next point है यह था justice-able next point है not permanent तो इसका मतलब बेसिकल यह है कि they are not sacroscent or permanent यह permanent नहीं है यह change हो सकते हैं Parliament by law constitutional amendment करकर fundamental rights को change कर सकता है पर basically basic structure जो है हमारे constitution का वो change नहीं होना चाहिए but there can be amendment in fundamental rights because it is also a part of the constitution जैसे कि मैंने आपको बताया था preamble भी part है constitution का और fundamental rights भी part है constitution के तो यह सब amendment हो सकता है पूरा constitution amendment हो सकता है कोई भी provision amendment हो सकता है unless वो basic structure जो है हमारे constitution को उसको affect ना करे and the last point about features of fundamental rights is it can be suspended in special circumstances तो यह जो fundamental rights ही suspend हो जाते हैं कुछ special circumstances में जैसे कि national emergency में और article 31 यह है जो हमारा और presently जो article 31C है वो limit करता है हमारे fundamental rights को सब कुछ extent तक वो आगे हम discuss करेंगे तो it can be suspended in special circumstances basically like national emergency जो पहला article है fundamental rights नानी की part 3 में वो article 12 article 12 जो है वो basically define करता है what is the state और जो definition दी गई है article 12 में वो include करती है 4 चीज़ें जो की है government and the parliament government and the parliament का मतलब है कि executive and legislative organs है हमारे union government के एक हो गया executive और एक हो गया legislative executive हो गया government और legislative हो गया second चीज़ जो इसके अंदर आती है वो है government and legislature of the state इसका मतलब है कि जो executive and legislature of the state government हो गया executive and legislature यानि की state का जो parliament है यानि की विधान सभा और विधान परिशद फिर बात करते हैं all local authorities भी इसमें आती हैं इसके example हो सकता है municipalities, panchayats, district boards, improvement trusts, etc. and it also includes all the other authorities all other authorities में statutory or non-statutory authorities आज़कते हैं जैसे कि LIC, ONGC, sales, etc. जान लेते हैं कि statutory authority क्या होता है statutory authority का मतलब वो है कि जो power gain करती है service rules authority जो gain करती है by an act of the parliament or the state legislature यानि कि जो parliament है या फिर state का legislature है उसके act के कारण यह जो authorities होती है यह अपनी power gain करती है, authority gain करती है ना कि किसी constitution के provision के तहत तो जो organization, जो authorities, constitution में mentioned है या जो constitution के कारण power gain करती है उनको हम constitutional कहते हैं और जो act of parliament के कारण करती है उनको हम statutory कहते हैं और non-statutory भी हो सकते हैं जैसे कि नीतियायोग, National Institution of Transforming India आपने सुना होगा नाम नीतियायोग का बहुत बार news में तो it is an authority which is non-constitutional, non-statutory but it gains its power from the resolution of the cabinet तो एक resolution cabinet की जो है, executive की जो है उसके कारण नीतियायोग जो है वो बनी तो ना ही वो constitutional है, ना ही वो statutory है क्योंकि कोई act नहीं है, नीतियायोग के बारे में ना ही constitution में उसके बारे में कोई provision है पर वो power अपनी gain करती है from the resolution of the cabinet तो और article 12 यही है कि यह state को define करता है और इसके अंदर 4 जीए include होती है तो basically इसमें से हम यह infer कर सकते हैं कि जो article 12 में state को define किया गया है वो बहुत wide terms में define किया गया है और यह बहुत कुछ include करती है and even according to the Supreme Court judgment जो एक private body of agency है which is working as an instrument of the state also falls within the term state तो हम next article देख लेते हैं article 13 यह सबसे important article में से एक है तो इसका जो पहला clause है वो कहता है कि all laws inconsistent with or in derogation of any other fundamental rights shall be void यानि कि कोई भी law जो बात होगा पार्लिमेंट के द्वारा अगर वो inconsistent है यानि कि वो खिलाफ है fundamental rights के जो कि part 3 of constitution में mention किया गया है तो वो void होगा और यह जो power है यह article 13 में जो mention है यह power जो है वो exercise करती है Supreme Court या फिर High Court article 32 या article 226 के माद्ध हमसे जो दूसरा clause है article 13 का क्या include करता है तो it includes permanent laws enacted by the parliament or the state legislatures यानि कि जो permanent acts pass करते हैं parliament या फिर state legislature राजसभा लोकसभा विजान सभा या फिर विजान परिशल दूसरी जो include करता है वो है temporarily laws like ordinances like temporary law temporary law जैसे कि president pass करता है ordinance in case legislature जो है वो session में नहीं है और president को ऐसा लगे कि बहुत जरूरत है इस चीज़ की immediately तो यह ordinance pass कर सकते हैं apart from the laws and ordinances order by law rule regulation and notification are also included in the term law यह जो basically है यह delegated registrations है जिसकंदर यह सब include होता है order by law rule regulation notification और चौत्री चीज़ जो इसमें include होती है वो non legislative sources of law that is custom or usage having the force of law इसका मतलब है कि यह legislative नहीं है nature में यानि कि यह law legislative नहीं है nature में क्योंकि यह किसी law making authority नहीं बिनाए है पर जो इनका usage है या इनका custom है which it has the force of law यानि कि इसको law की तरह माना जाता है पर यह किसी law making authority नहीं बिनाए तो article 13 के यह main provisions है तो next देखते है clause 4 तो clause 4 जो है वो कहता है कि nothing in this article shall apply to any amendment of this constitution made under article 368 इसका मतलब यह है कि जो article 13 है वो यह declare करता है कि constitutional amendment है जो वो एक law नहीं है और इसलिए उसको हम challenge नहीं कर सकते court में अगर वो boil it भी करती है article 13 या फिर किसी भी fundamental rights जो कि mentioned है part 3 में constitution के यानि कि यह जो constitutional amendments हैं उसको immune करता है यह article अपने clause 1 से यानि कि जो clause 1 में इस article के mentioned है वो constitutional amendment को उसके purview से भाहर करता है पर हुआ क्या केशवन अंदभारती case जो हुआ 1973 में उसमे Supreme Court ने basic structure doctrine दिया और उसमे Supreme Court ने यह कहा कि कोई भी law या चाहे वो constitutional amendment ही क्यों ना हो even constitutional amendment जो की violate करेगी basic structure को constitution के वो void होगी null and void होगी और वो challenge की जा सकती है court में और basic structure doctrine में जो fundamental rights है वो बहुत important part बनते है fundamental rights basic structure doctrine का इसका बहुत ही अच्छे example है NJAC यानि कि National Judicial Appointment Commission तो यह 100 constitutional amendment थी और इसको Supreme Court ने null and void declare कर दिया था क्योंकि यह effect करता था basic structure को हमारी constitution के तो यह basic structure की बात होगी और judicial review का मतलब यही है कि Supreme Court या फिर High Court जो है वो check कर सकती है कि कोई भी amendment या कोई भी law हमारे constitution के against ना हो basic structure के against ना हो और अगर Supreme Court अगर ऐसा पाती है तो वो उसको null and void declare कर सकती है तो next slide हम देखते है right to equality right to equality जो है इसके बारे में बात की गई है article 14 से article 18 के बीच तो पहले जा लेते हैं article 14 का meaning article 14 में equality का मतलब दिया गया है before the law or the equal protection of the laws within the territory of India यानि कि right to equality जो है वो available है सबके लिए not only citizens, citizen के इलावा कोई alien भी है तो aliens का मतलब यह है कि जो citizen नहीं है इंडिया के और इसके अंदर legal persons को भी include किया जाता है जैसे कि statutory corporations companies, registered society या फिर कोई भी और तरह का legal persons one of the सबसे important point यह है कि it is a part of basic structure जो Supreme Court ने भी तक basic structure में शामिल किये है वैसे Supreme Court ने कहा है कि time to time decide होता रहेगा cases में कि क्या-क्या form करेगा part of the basic structure पर जो object decide हुआ है उसमें right to equality is one of the most important part of the basic structure of our constitution इसका मतलब यह है कि अगर जरूरत होगी और और part of society को जरूरत होगी कुछ special privilege की तो reasonable classification जो है वो की जा सकती है तो it should be intelligible and substantive distinction मतलब वो एक proper कारण के कारण होनी चाहिए ऐसे ही किये नहीं कि यह इसको special privilege देंगे इसको नहीं देंगे उसके उपर कोई proper base होना चाहिए कि उसको special privilege क्यों देंगे तो जो article 14 है हमारा it cannot be destroyed even by a constitutional amendment because it is the part of the basic structure तो जो basically equality before law concept है वो तीन चीज़े include करता है एक तो कोई special privileges नहीं होने चाहिए किसी person के favor में दूसरी चीज़ का मतलब यह है कि जो हर person है उसको equally subject है वो law का यानि कि हर इंसान जो है उसके उपर उसके लिए law ब्राबर है और तीसरा मतलब इसका यह है कि कोई भी इंसान चाहिए वो अमीर हो चाहिए वो गरीब हो चाहिए वो उन्चे तबते का हो या छोटे का हो चाहिए वो official हो चाहिए फिर वो non official हो he is not above the law law से बड़ा कोई नहीं है इसको हम आगे देखते हैं तो अब देखते हैं exceptions क्या है इस article के article 14 यानि कि equality के क्या क्या exceptions है हमारे constitution में तो पहली exception तो है president and government, governor no criminal proceedings during the term यानि कि जो हमारे de jure rules है president और governor, executive के उनके उपर कोई भी criminal proceeding नहीं initiate की दा सकती किसी भी court में during the term जब तक उनकी term चल रहे है तब तक, also they are not answerable for the exercise of their powers and duties of the office जो president और governor है वो answerable नहीं है अपने काम करने के लिए या अपनी powers को exercise करने के लिए किसी office में अपने office के दोरान फिर बात करते हैं article 31C की तो जो article 31C है यह भी exception है article 14 के लिए क्योंकि यह कहता है कि इसका जो clause जो article 39 है उसका जो clause B और C है जो कि DPSP है directive principles of state policy तो जो उन दो clause को लागू करने के लिए अगर article 14 violate भी होता है तो it can not be challenged in any court यानि कि article 39 जो clause B और clause C है उसको लागू करने के लिए article 14 की violation की जा सकती है यह कहता है article 31C and hence it is an exception to the article 14 The next point is members of parliament has immunity under article 105 तो article 105 है जो 105 है वो कहता है कि जो member of parliament है वो कुछ भी आकर कहते हैं parliament की proceedings के दोरान या फिर vote करते हैं parliament में या फिर वो vote करते हैं किसी parliament committee की member के रूप में तो वो challenge नहीं किया जा सकता किसी भी court में apart from this immunity in civil proceedings to foreign rulers autocrats होगे जैसे ambassadors, diplomats, UNO and its agencies तो यह सो रोग है इनको civil as well as criminal में यह मैंशे नहीं किया है यहाँ पर तो civil as well as criminal proceedings में यह immune होते हैं और जो rulers है वो कोई भी हो सकते हैं democratic country का ruler भी हो सकता है चाहे वो autocrat भी हो सकता है तो basically sovereigns जो है ambassadors है, diplomats है, UNO and its agencies are immune from civil as well as the criminal proceedings in any court of law Article 15 जो कहता है bear act की language में it is prohibition of discrimination on grounds of religion, race, caste, sex और place of birth तो यानि इसका मतलब है no discrimination on grounds against any citizen on grounds only of religion, race, caste, sex और place of birth यानि कि इन 5 grounds पर केवाल इन 5 grounds पर हम किसी के साथ भी discrimination नहीं कर सकते तो यह article का clause 1 कहता है जो clause 2 है वो कहता है no citizen shall on grounds only on religion, race, caste, sex, place of birth or any of them be subject to any disability, liability, restriction or condition with regard to 1. Access to shops, public restaurants, hotels and places of public entertainment or the use of wells, tanks, bathing gats, roads and places of public resort maintained wholly or partly out of state funds or dedicated to to the use of general public यानि कि दूसरा clause कहता है कि इन ही 5 grounds पर या किसी एक ground पर या फिर combination of any grounds किसी को भी हम access नहीं रोक सकते किसी का भी shops में, public restaurants में, hotels में या फिर places of public entertainment में और दूसरा point कहता है कि हम किसी को इन ग्राउंट में रोक नहीं सकते इस्तमाल करने लिए wells का, tanks का, bathing gats का, roads का या फिर places of public resort का जो कि maintain कर रही है wholly और partly by state funds और dedicated to the use of general public या तो वो general public इस्तमाल कर रही हो और या फिर उसको state funds से wholly या फिर partly या थोड़ा से या पूरा maintain किया जा रहा हो तो जो मैंने आपको second clause किताया discrimination के बारे में वो prohibit करता है discrimination अगर वो dedicated as use of general public ले तो both by the state as the less the general public यानि कि private individual पर जो clause 1 था जो हमने कहा था the state shall not discriminate against any citizen on grounds only of religion race, caste, sex or place of birth ये जो है ये के बार state के against available है और ये वाला जो दूसरा clause हमने बात की वो available both against the state as well as the private individual ये मैंने आपको second clause था था no disability with regards to जो मैंने आपको दो चीज़े बताई तो इसके बात हम देखते है कि इसके अंदर तीन exceptions भी है जो तीन exceptions है वो है पहला special provision for women and children तो इसका मतलब ये है कि जो state है वो बना सकती है special provisions को women के लिए भी children के लिए भी जैसे कि reservation of seeds for women in local bodies और provision of free education for children यानि कि जैसे right to education नेक है वो कहता है कि 14 साल तक के बच्चों के लिए free और compulsory education है तो ये एक special provision हो गया children's के लिए और जब हम reserve की गई है seed specific बंचायत में और local bodies में municipalities में तो वो example है special provision for women का the next is special provision for the advancement of any socially and educationally backward classes or for scheduled classes as well as scheduled tribes तो इसका मतलब है कि state है वो special provision बना सकती है उन लोगं के लिए जो कि socially या फिर educationally backward है या फिर scheduled caste के लिए या फिर scheduled tribes के लिए जैसे कि seeds reserve की जाती है educational institutions में उसके लावा अगर आप देखेंगे कहीं जगा fee concessions होते हैं कि अगर मान लिए जए schedule caste से schedule tribe से कोई बचा भी लॉंग करता है तो उसकी comparatively fees कम होती है as compared to the general category तो यह part है special provisions का for the advancement of these castes, these classes जिनके साथ पहले हमेशा discrimination की गई थी तो तीशनी के सब्सक्राइब है 93rd amendment 2005 से आड की गई थी और यह कैती है there can be special provisions for the advancement of any socially and educationally backward classes or for the schedule caste and schedule tribes regarding their admission to the educational institution तो इसमें आड किया गया है regarding their admission to the educational institution में जो खास बात है वो यह है कि it includes बोथ गर्मेंट के जो educational institution ने बोथ इंक्लूड हो ही रहे है पर इस पर private educational institution को भी include किया गया है चाहे वो aid ले रहे है सरकार से चाहे नहीं ले रहे तो अब कोई private school है जो कि totally independent work कर रहा है उसको सरकार से किसी भी प्रकार की सहयता नहीं मिल रही पर फिर भी वो जो है उस institution को सरकार की हिदायतों के हिसाब से reservation या फिर free conversation जैसा भी सरकार भोलेगी वैसा देना पड़ेगा but this provision is not applicable to minority community minority educational institutions तो जो minority के specific educational institutions है उसमें जो यह provision है यह लागू नहीं होता तो यह complete article 15 है तो हम next देखते हैं article 16 article 16 provides for equality of opportunity for all citizens in matter of employment or appointment to any office under the state यानि कि किसी भी सरकारी नौकरी यानि किसी भी office जो सरकार के अंदर आता है उसमें नौकरी पाने के लिए employment पाने के लिए या फिर appointment होने के लिए discrimination नहीं की जा सकती religion, race, caste, sex, distance, place of birth या फिर residence के basis पर पर इसके अंदर भी तीन exceptions आती है पहली तो है residence तो जो Parliament है वो कुछ particular नौकरी में कुछ appointment में कह सकती है कि residence यहाँ पर होना compulsory है So residence can be a condition for some employment under the state The second point is reservation जो state है वो reservation का provision मना सकता है किसी भी employment में या फिर appointment में अगर उनको लगता है कि कोई backward community है वो adequately represent नहीं हुई है पहले तिसरा point है particular religion और denomination अगर सरकार को लगे कि कोई appointment है वो होनी है एक religious या फिर denominational institution में और जो उसका member है जो होना चाहिए वो एक particular religion से belong करना चाहिए तो in special cases सरकार ऐसा provision भी बना सकती है पर जो latest supreme court judgment है तो जो famous bundle case हुआ था मंदल commission 1992 में तो उसमें supreme court ने reject की थी additional reservation of 10% for the poorer sections of the higher castes यानि कि additional 10% reservation की बार की गई थी उन गरीब लोगों के लिए जिनकी caste तो हाय है पर वो economically गरीब है उसको तो reject किया गया था but the supreme court upheld the constitutional validity of 27% reservation for the OBCs with certain conditions तो वो conditions क्या क्या की जिसके तहट 27% reservation OBCs के लिए मंज़ूर की गई थी कि जो advanced sections OBC के अमंग जिनको हम creamier भी कहते हैं जो कि OBC caste का तो part है other backward classes में तो आते हैं पर अब वो economically और socially advanced हो चुकी है अब उनको reservation ना दी जाए दूसरी restriction जो Supreme Court ने condition लगाई थी वो यह condition थी कि जो OBCs है या फिर जो भी है उनको reservation promotions में ना दी जाए जो reservation है वो केवल appointment के time मिलेगी और promotion के दुरान नहीं मिलेगी पर जो any existing reservation in promotions can continue for 5 years only up to 1997 यानि कि अगर कोई पहले से promotion में reservation मिल रही है जो provision है वो 5 साल के लिए continue होगा 1997 तर और 1997 के बाद continue नहीं होगा तो अगला provision से Supreme Court ने condition रखी थी वो थी कि जो total reserve quota है वो 50% से जादा नहीं होना चाहिए और यह बहुत important tool है कि जो total reserve quota 50% से जादा नहीं जाना चाहिए ताकि जर्नल लोग हैं जो जर्नल category के लोग हैं उनका भी थोड़ा ध्यान रखा जा सके और जो carry forward rule है यानि कि backlog का rule है यानि कि मान लीजे कि इस बार 10 से रिजर्व थी और वो 10 की 10 से फिल नहीं हुई किसी भी कारण से तो जो वो seats हैं वो reserved seats के form में ही अगले साज carry forward हो जाएंगी इस rule को जो Supreme Court ने कहा कि यह valid rule है but it should not violate the 50% rule जो 50% rule है पिछली मैंने बताया आपको कि total reserve 50% से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए उसको violate नहीं करना चाहिए तो इसको अगर हम example से समझना चाहिए तो बहुत easy है कि माल लिजे 100 seats है 50 reserved है और 50 general की है और किसी भी कारण से वो 50 जो reserved seats थी उनमें से केवल 45 भी भरती है तो जो 5 seats से उनको हम carry forward कर सकते हैं पर जब अगली बार हम करेंगे appointment तो हम देखेंगे कि total 100 seats थी 50 reserved है 50 general की है और plus 5 reserved जो last साल का backlog था तो in the case क्या हुआ 55 reserved हो गई और 50 ही रह गई general की तो it violates the 50% rule क्योंकि general की जो seats है वो total 50% से कम हो जाएंगी hence it is not valid और जो पांच भी tradition लगाई गई थी वो यह थी कि a permanent statutory body should be established to examine complaints of over inclusion and under inclusion in the list of OBCs तो एक permanent statutory body का घठन करना जरूरी है यह establish करने के लिए establish करना जरूरी है complaints को examine करने के लिए कि OBCs जाला तो नहीं हो रहे या कम तो नहीं हो रहे है यह जानने के लिए आर्टिकल 16 के बारे में बात करता है employment related issues बात करते हैं आर्टिकल 17 की 17 तो one of the most important article है क्योंकि it clearly abolishes untouchability it is also available against a private individual यानि कि कोई भी private individual भी untouchability को नहीं कर सकता और in case untouchability हो तो उसको punish करने के लिए untouchability offenses act 1955 बनाया गया था जिसको subsequently amend करकर नाम change कर दिया गया था civil rights act of 1955 और यह तो protection of civil rights act 1955 है यह define करता है civil right as any right accruing to a person by reason of the abolition of untouchability by article 17 of the constitution और यहां तक कि जो person convicted होता है of the offense of untouchability यानि कि जिसने untouchability में engage हुआ हो वो person disqualify हो जाता है election to the parliament or state legislature यानि कि जो भी person convicted है in case of untouchability वो ना ही parliament का कोई election लड़ सकता है ना ही वो state legislature का कोई election लड़ सकता है अब बात करते हैं article 18 कि article 18 जो है वो abolish करता है title यानि कि कोई भी title है उन सब को abolish करता है article 18 but there are certain exceptions like always exceptions है एक तो military or academic distinction कि military or academic distinction जो है वो title के तर include नहीं होते और यह जो है यह लोग प्राप्ट कर सकते हैं यह जो आर्टिकल है आर्टिकल 18 यह प्रोहिबिट करता है किसी भी भारतिय citizen को कि वो किसी भी foreign state से कोई title नहीं ले सकता इसका मतलब यह है कि कोई भी जो foreign है और office of profit होल करता है वो इंडिया में तो किसी भी foreign country से यह foreign state से accept नहीं कर सकता title until वो president से इंडिया के permission ना ले ले the next is कि वो जो foreigner है या फिर जो hold कर रहा है office of profit या फिर कोई भी इंडिया का citizen है वो accept नहीं कर सकता कोई भी present emolument या फिर office under any foreign state without the prior approval of the president यानि कि president का consent जरूरी है अगर कोई भी इंडिया का citizen है या फिर कोई भी foreigner है जो कि office hold करता है profit का इंडिया के अंडर Indian government के अंडर वो president के बिना approval के कोई भी present emolument या फिर office नहीं ले सकता किसी भी foreign state के अंडर but it does not prohibit awards such as भारत रतन, पद्मविभूशन, पद्मभूशन, पद्मश्री आपको देखते होंगे news में भारत रतन, इसको abolish नहीं करता, prohibit नहीं करता पर इसमें condition है कि जो awards जीतेंगे जैसे कि भारत रतन माली जी सचिंस अंडूलकर ने जीता तो वो अपने नाम के आगे भारत रतन का इस्तमाल नहीं कर सकते है as a title क्यों यह नहीं कर सकते कि भारत रतन सचिंस अंडूलकर सब्सक्राइब कर सकते है तो आटिकल 19 जो है आटिकल 19 जो है वो ग्रांटी करता है to all its citizens six rights that is right to freedom of speech and expression right to assemble peacefully and without arms right to form associations or unions or co-operative societies right to move freely throughout the territory of India right to reside and resettle in any part of the territory of India right to practice any profession or to carry on any occupation trade or business तो अगर आप Bayer Act में देखेंगे तो यह आर्टिकल 19 का clause 1 है उसके six parts है तो यह आर्टिकल 19 का clause 1 का a part, b part, c part, d part, e part and this is g part not f part तो f part कहां गया तो बात यह थी कि मैंने आपको starting की lecture में बताया था कि right to property एक fundamental right हुआ करता था जो कहता था it granted to the Indian citizens a right to acquire, hold and dispose of property तो यह जो आर्टिकल 19 clause 1 part f था यह right to property act हुआ गाता था और यह एक fundamental right था article 19 के अंडर और और पार्टिकल जो अफ़े emergency in power तो उन्होंने क्या किया 44th amendment 1978 के तहत उन्होंने fundamental right जो था right to property उसको shift कर दिया article 300a में और उसको एक legal right बना दिया तो मैंने आपको बताया था कि क्या फरक होता है fundamental right और legal right में तो fundamental right जब violate होता है किसी भी person का तो वो directly supreme court या high court के पास जा सकता है article 32 और article 226 respectively लिके अंडर but in case आपका legal right violate होता है तो आप ordinary remedy ले सकते हो law की by various appeals पहला court में जाएंगे फिर appeal के रहेंगे फिर आप directly high court या supreme court के पास नहीं जा सकते है पर fundamental right अगर violate होते हैं तो we have available constitutional remedy जो article 32 और article 226 के तहत हमें available है तो एक सबसे important बार जो है article 19 की the protection is against only state action and not private individuals और जो अगली बात है वो यह है कि only this rights are available only to the citizens of India इसलिए अविलेबल नहीं है foreigners के लिए और legal persons के लिए जैसे की companies, corporations etc. क्योंकि जो article 19 का clause बने उस staff कहता है all citizens shall have the right यानि कि अविलेबल है केवल और केवल citizens के पास और इसके इलावा अगर आप देखेंगे कि जो state है वो reasonable restriction लगा सकते है to the enjoyment of these rights only on the grounds mentioned in the article 19 itself and not on any other grounds यानि कि article 19 में कुछ grounds mentioning किये गए है उन grounds के उपर reasonable restriction जो है वो state लगा सकती है in rights पर और किसी grounds पर ऐसा नहीं किया जा सकता और वो grounds है sovereignty and integrity of India second ground है security of the state the third ground is friendly relation with the foreign states, fourth ground is public order, fifth this is decency or morality and last one is in relation to contempt of court defamation incitement to an offense so in grounds के लगा किसी भी और ground पर इन rights को restrict नहीं गया सकता reasonable restriction can be put on these rights only on the grounds mentioned in the article 19 itself which are these six grounds and another important thing is that these six freedoms are often termed as pillars of democracy इसको pillars of democracy भी कहा जाता है आजकल यह जो छे freedoms है उनको तो थोड़ा थोड़ा इनको डिटेल में कर लेते हैं right to freedom and expression right to freedom and expression का मतलब यह है कि कोई भी citizen है वो express कर सकता है खुद को अपने views को अपने opinions को अपने beliefs को अपनी convictions को freely या तो वो लिखकर या फिर बोल कर या फिर print करकर या फिर picturing और in any other manner तो Supreme Court ने कहा है कि the right to freedom of speech and expression includes the following things the first is right to propagate one views as well as views of others freedom of press यह सबसे important जीज़ है freedom of press क्योंकि freedom of press democracy का बहुत ही important part है freedom of commercial advertisements and right against tapping of telephonic conversation यानि कि किसी की भी personal conversation किसी से उसको tap नहीं किया जा सकता right to telecast that is government has no monopoly on electronic media right against once called by a political party or an organization right to know about the government activities जैसे आठीगई के अंदर right to information के अंदर हम जान करते हैं कि government क्या activities कर रही है और क्या expenditure है विग्यारा विग्यारा freedom of silence अगर आप चुप रहना चाहिए आप चुप रह सकते हैं right against imposition of pre-censorship on a newspaper right to demonstration or picting but not right to strike यानि कि हम demonstrate कर सकते हैं या फिर boycott कर सकते हैं पर हम strike नहीं कर सकते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो छे अभी हमने grounds पर रहे थे उन grounds पर state जो है इन सभी rights पर right to freedom of speech and expression के अंदर जो without arms इसका मतलब बहुत clear cut है कि कोई भी citizen जो है वो assemble हो सकता है peacefully or without arms and he can hold public meetings demonstration and take out processions वो public meetings कर सकता है demonstrate कर सकता है अपनी जो भी उसके मन में हो और वो public meetings भी public processions भी कर सकता है but it is only on public land and the assembly must be peaceful and unarmed और अगर कोई भी arms होते हैं या फिर violent activity होती है riotous intention के साथ कोई अगर assembly करता है या फिर कोई भी ऐसी activity करता है जिससे peaceful public peace effect होता है तो वो इसके अंदर include नहीं होती और जो जो इसके अंदर include होता है उसके उपर भी reasonable restriction लगाई जा सकती है उँच्छे grounds पर जो मैं आपको पहले बताये थे and apart from this right to strike is also not included in this one so next right है right to form associations or unions or cooperative societies so all citizens have the right to form associations or unions or cooperative societies so कोई भी citizens है वो political parties form कर सकते हैं companies form कर सकते हैं partnership firms form कर सकते हैं societies form कर सकते हैं clubs form कर सकते हैं trade union or any body of person और इसके अंदर केवल form करना नहीं इसके अंदर continue करना right to continue that association or society or whatsoever it is is also included in this right and इसका एक negative aspect यह भी है negative right यह भी देता है कि you are free not to form or join any association or union जो citizens है इंडिया के उनको कोई जब जस्ते नहीं कर सकता कि आपको इस association या उस union का member बनना ही पड़ेगा और right to strike जो है इसका भी पार्ट नहीं है right to strike इसके अंदर भी allowed नहीं है और इस right पर भी reasonable restriction लगाए जा सकती है on the same six grounds तो अगला right है right to move freely throughout the territory of India इसका मतलब यह है कि कोई भी इंसान जो भी citizen है इंडिया का वेखती freely move कर सकता है within the states अगर वो चाहे तो किसी भी state से किसी भी state में जा सकता है and the purpose is to promote national feeling national feeling को promote करने के लिए right to move freely throughout the territory of India हमें दिया गया है तो basically जो right to movement है freedom of movement उसके दो aspects होते है internal movement और external movement internal movement का मतलब होता है within the country अगर आप different states के अंदर move करते है external movement का मतलब होता है कि outside the country अगर आप move करते है यानि कि migrate होते हैं अगर आप किसी country से किसी country में या पी जाते हैं तो उसको हम कहते है external movement तो जो article 19 का clause 1 का fourth part है यानि कि deep part है वो given internal हमें movement के लिए बारे में right जेता है कि आप freely move करते हैं within the territory of India पर इस पर दो grounds के उपर restriction लगई जा सकती है पहला ground है कि interest of the general public and the second is the protection of interest of any scheduled tribe जैसे कि scheduled area होते है उन tribal areas में restricted movement होती है बाकी लोगों की ताकि उनका जो culture है tribal का culture है language है customs है और manners हैं उनको protect किया जा सके और उनके उपर किसी भी तरह की exploitation ना की जा सके इसके उपर इन दो grounds के उपर restriction लगई जा सकती है next right है right to reside and settle in any part of the territory of India इसका मतलब है कि कोई भी citizen of India जो है वो reside कर सकता है किसी भी part में country के reside का मतलब होता है basically temporarily अगर आप रहो तो उसको कहते है हम reside या नि कि कोई भी citizen जो है कहीं पर भी reside कर सकता है इंडिया में temporarily and settle in any part of the India settle का मतलब है आप settle भी हो सकते हैं permanently किसी भी part में इंडिया के तो यह दो होगे right to reside in settlement in any part of the India और इसके उपर भी उनी दो grounds पर restriction लगई जा सकती है that is the interest of the general public and the protection of the interest of any scheduled tribe the last right is the right to practice any profession or to carry on any occupation trade or business यानि कि जो citizen of India है वो practice कर सकते है कोई भी profession या फिर कोई भी occupation trade or business को carry on कर सकते है पर इसके उपर भी interest of the general public ground जो है उसके उपर उसके base पर इसके उपर भी restriction लगा ही जा सकती है further the state is also empowered to to prescribe professional or technical qualification necessary for practicing any profession or carrying on any occupation trade or business यानि कि state हमें बता सकती है कि एक particular profession को carry on करने के लिए business को carry on करने के लिए यह minimum qualification होनी ही चाहिए तो state के पास यह right है कि वो prescribe कर सकती है हमें और दूसरी चीज़ है कि जो state है वो कुछ professions को, trades को business को या industry को इस तरह से carry on कर सकती है कि बाकि citizens को इसमें मौका ही ना मिले जानि कि the state can carry on by itself any trade business, industry or service whether to the exclusion that is complete or partial of citizens or otherwise तो यह है article 19 और इसके अंदर हमने इन सारे articles freedoms की बात की so the next article is article 20 article 20 grants protection against arbitrary and excessive punishment to an excuse person तो बेसिकल यह चेक करता है कि किसी भी person को किसी गलत कारण से या फिर ज्यादा punishment ना मिले और यह जो right है available है citizens के साथ-साथ हर इंसान को चाहे वो foreigner हो चाहे चाहे वो कोई legal person हो उसको प्रास भी right available है तो इसके अंदर तीन main provision है no ex post facto law तो इसका मतलब है law of the land यानि कि जो भी crime जिस time होगा उस time जो law है उसके according ही उसको punishment मिलेगी और उसके according ही उसको penalty मिलेगी तो माल लेजे for example बिलकुल hypothetical example है कि माल लेजे करने के लिए dc सजा है और चोडी हो जाती है याद जन्य गूत होता है उस तें चोडी करने की सजा से बढ़ा कर 3 साल कर दी जाती है तो उसको जो за मिली वह हिखाना बेज़ा की त Hi उस time 2 साल की ही सजा हुआ करती थी in case maalävी जिए कोई ? याशी नहीं है और वहाँ पर चोरी हो जाती है पर जब वो कर्विक्ट होता है मजब उसको बर बाद में चोरी करना अपराद मान लिया जाता है तो उसको कर्विक्ट नहीं किया रहा सकता क्योंकि जब उससे चोरी की थी तो उस टाइम वो अपराद नहीं था कि कोई भी परसन जो है उसको prosecute और punish नहीं किया जाएगा एक ही अपराज के लिए एक बार से जादा एक बार से जादा सेम अपराज के लिए सजा नहीं मिल सकती एड नो self-incrimination इसका मतलब है नो person accused of any offense shall be compelled to be a witness against himself यानि कि अगर कोई अप्राज करता है तो उसको कोई भी फोर्स नहीं कर सकता कि वो अपने खिलाफ ही गवाई दे तो जो परसनल कल्वीक हुआ है उसके पास फ्रीडम है अपने आपको डिफेंड करने के लिए यह है आर्टिकल 20 और यह अवेलेबल है not only to citizens but to all जो आर्टिकल 19 हमने पिछला किया it is available only to the citizens of the country तो आर्टिकल 21 है जो हमें कहता है no person तो जहां पर person word कर इस्तमाल किया गया है हमापर सबसे पहले हमाई याद रखना होगा कि it means the article is available to both the citizens as well as the aliens यानि कि जो कि हमारा citizen है उसके पास अवेलेबल है ही तो जो foreigners है उनके पास भी आर्टिकल अवेलेबल है so no person shall be deprived of his life or personal liberty except according to the provision established by the law यानि कि कोई भी इंसान उसको उसकी life या भी personal liberty से अलग नहीं किया जा सकता unless there is a provision established by the law for example कोई convict होता है offense में और उसको capital punishment मिलती है यानि कि फासी की सदा मिलती है so state can take his life because it is a procedure established by the law तो Supreme Court ने मेन कागिस 1978 में ये कहा था कि जो right to life है वो केवल animal existence को include नहीं करता but it also includes a life with human dignity and right to live with all those aspects of life which go to make a man's life meaningful, complete as well as worth living यानि कि केवल जानवरों के तरह रहना नहीं include करता right to life ये एक personal level पर human dignity के साथ रहना भी include करता है and all those aspects of life which go to make a man's life meaningful, रहने लायक worth living and complete यानि कि पूरा life को बनाते हैं जो तो जो article 21 है उसका scope बहुत wide है और इसके अदर बहुत सारी चीज़े include होती है जैसे कि right to live in human dignity, right to livelihood, right to privacy ये सुप्रीम कोट ने recently एक बहुत famous judgment है बहुत ही landmark judgment है जिसके तहत right to privacy को एक fundamental right घोशित किया गया और इसका आधार के साथ भी बहुत एक लंबा issue चल रहा है right to health, right to free education up to 14 years of age, right to free legal aid, right to information यानि की RTI and so on तो इस सारे के सारी चीज़े include होती है article 21 के अंदर यानि की right to life and right to liberty की अब इस बहुत important बास है इन articles को cover करने के बास कि during the national emergency, जब national emergency लगती है तो article 20 and article 21 are the only rights which can not be suspended during the national emergency national emergency के ज़रान के वहले दो ऐसे rights हैं जिसको suspend नहीं किया जा सकता यानि की no ex post facto law, no double geo party, no self-incrimination जो कि हमने article 20 में पढ़ा था और article 21 में right to life and right to personal liberty can not be taken even during the national emergency जब चलते हैं हम next article के उपर article 21 a, article 21 a यानि right to education तो मैंने आपको पहले भी बिताया सा कि it is added by the 86th constitutional amendment 2002 और यह prelims के लिए बहुत important point है कि 86th constitutional amendment of 2002 के तहर्ष इस article को जोडा गया सा article 21 a को और यह article 21 a कहता है that the state shall provide free and compulsory education to all the children of the age of 6 to 14 years in such a manner as the state may by law determine इसका मतलब है कि elementary education has become a fundamental right बिकाल यह part 3 के अंदर आता है article 21 a तो elementary education has become a fundamental right and it is also compulsory तो इस right को ensure करने इस लिए parliament ने एक law को भी पास किया जिसकों कहते है right to education act of 2009 और इसका पूरा नाम है act का right to children to free and compulsory education तो यह है article 21 a यानि की right to education और इसके में प्रोविजन से अलएवे अलग जैसे कि midday meal midday meal का मतलब होता है कि free में खाना मिलना तो basically enrollment मढ़ानी के लिए सरकार ने midday meal introduce किया तो उसके तहित के जो बच्चे हैं आपके वो school में तो free पड़ेंगी अगर आप वो सरकारी school में उनका admission कराते हैं पर उसके अलावा उनको खाना भी मुस्ट में दिया जाया का lunch ताकि enrollment ratio जो है वो बढ़ सके तो अब हम चलते है next article के उपर जो की है article 22 article 22 जो है वो grants करता है it grants protection to persons who are arrested or detained तो यह उन लोगों के लिए है जो की arrest होते हैं detained होते हैं तो यहाँ पर persons चब mention किया हुए तो इसका मतलब यह भी citizen और aliens दोनों के पास available है तो यह article जो है detention और arrest के बारे में बात करता है तो जो detention होती है दो तरह की होती है एक उती है punitive detention और एक उती है preventive detention punitive detention का मतलब होता है कि यदि आपने कोई अपराद किया और आपको arrest किया जाए तो पहले आपका trial होगा trial होई के बाद आपको quote commit करेए और उसके बाद ही आपको सज़ा मिलेगी पर preventive detention का मतलब होता है अगर आपने अभी कोई अपराद नहीं किया पर सरकार को शक है आपके उपर कि आप कोई भी ऐसा काम कर सकते हैं जो की पीस को खराब करता है या फिर आप कोई भी offense कर सकते हैं future में तो उस offense को prevent करने के लिए अगर आपको कोई arrest करता है तो उसके हम कहते हैं preventive detention तो आर्टिकल 22 के basically दो पार्ट से एक डील करता है preventive detention से और एक करता है punitive detention से तो जो पहला पार्ट है वो डील करता है हमारे punitive detention से तो जो पहला पार्ट है वो यह कहता है कि जो भी person detained हुआ है punitive detention के कारण यानि कि उसने कोई offense किया है उसके कारण तो उसके बस चार rights available होंगे पहला कि right to be informed of the grounds of arrest यानि कि उसको पता होना चाहिए कि उसको किस कारण से arrest किया गया है तो second is the right to consult and to be defended by a legal practitioner यानि कि जो person arrest हुआ है वो consult कर सकता है अपने lawyer को और उसको कह सकता है कि मुझे please defend करें right to be produced before a magistrate within 24 hours excluding the journey time यानि कि जो person retained हुआ है उसको 24 घंडे के अंदर-अंदर magistrate के सामने लेके आना है but the 24 hours is excluding travel time यानि कि जो arrest जहां पर हुआ है जहां पर वो arrest होने के बाद रखा हुआ है वहाँ से जो magistrate तक का time है जरनी का उसको exclude करके उसके बिना 24 hours का time है and right to be released after 24 hours unless the magistrate authorizes further detention इसका मतलब यह है कि जो magistrate है अगर वो कहतेता है कि इसको और detain नहीं करना तो he has a right to be released जानि कि इसको अज़ात कर जाएगा but in case अगर magistrate कहता है कि हाँ इसको और कहते किया जा सकता है then he will be arrested or detained for a longer period of time और इस article का जो दूसरा पार्ट है वो हमें बताता है preventive detention के बारे में तो बताता है कि the detention of a person cannot exceed 3 months unless an advisory board reports sufficient cost for extended detention the board is to consist of judges of a high court यानि कि एक board होता है जो high court की judges के द्वारा बनाया जाता है बतल हाई court की judges के member होते हैं तो board check करता है कि जो prevented detention है वो तीन महीने से ज्यादा होनी शाहिए या नहीं उसके अलावा जो grounds है detention के जो person detained हुआ है उसको पताने अवशक है but in case जो facts है जिसके कारण उसको detained किया गया है वो अगर public interest के है तो उसको detained उसको नहीं भी बताया जा सकता most importantly the detenu should be offered an opportunity to make a representation against the detention order यानि कि जिसको detained किया गया है उसको opportunity देनी चाहिए कि वो अपने आपको represent कर सके कि उसको detained ना किया जाए तो article 22 इन से बारे में बताता है हमें and the preventive retention laws made by the parliament are यानि कि कुछ चो preventive retention के उपर laws है उनके examples है ये so examples are MISA 1971 इसकी full form है Maintenance of Internal Security Act 1971 NASA 1980 National Security Act 1980 next is TADA 1985 Terrorist and Disrupted Activities Prevention Act 1985 POTA 2002 etc. Prevention of Terrorism Act 2002 etc. और इसके रावा जो article 22 है ये Parliament को हमारे power देता है कि वो decide करे कि maximum किस time के लिए एक person को preventive detention के लिए detain किया जा सकता है तो ये complete सा article 22 तो बात करते है article 23 की article 23 जो है वो prohibit करता है trafficking in human beings बिगार that is forced labor and any other form of बिगार तो बिगार का मतलब होता है forced labor यानि कि आप किसी को भी मजबूरी में या किसी पर दबाब डालकर उसको बिना पैसे दिये या कम पैसे देकर काम नहीं करवा सकते तो ये prohibits trafficking बिगार और any other form of बिगार अगर कुछ contravention करता है इस article की यानि कि अगर आप किसी से बिगार कर राते हैं तो it will be an offense which will be punishable according to the law ये अगरी बात सब्सक्राइब आते है available to all यानि कि aliens और citizens सबके पास available है क्योंकि article में जो word mentioned किया गया है वो है persons और ये जो right है ये available है सबके पास यानि कि available to all सबके पास not only against the state but also against any individual यानि कि ये नहीं कि कि बिगार नहीं करवा सकती कोई individual भी अगर आपको बिगार नहीं करवा सकता और अगर आपको वो करवाता है तो that will be an offense which will be punishable according to the law तो जहाँ भी जो traffic in human beings है इसके अंदर चार्च जीजे include कि जाती है that is selling and buying of men, women and children like goods the second thing included is immoral traffic in women and children including prostitution the third is devadasis and the fourth is slavery और इसको implement करने के लिए Parliament ले एक law बनाया है that is Immoral Traffic Prevention Act 1956 However, इसकी एक exception है that is compulsory public service so the thing is, कि जो state है वो compulsory public service जैसे कि military service ला कोई social service जो है वो force कर सकता है लोगों को करने के लिए और ज़रूरी नहीं है कि सरकार उसके हमें पैसे दे but इसमें जो सरकार है वो हमारे उपर discrimination नहीं करती किसी भी ground पर, जैसे कि religion, race, caste या class और सबसी important point है if remuneration is less than the minimum wages it amounts to forced labor under article 23 तो माल लीजिए कि अगर जो remuneration है minimum 100 पर मिलने चाहिए किसी काम के और अगर आप वो काम किसी से 10 रुपे में करवाते हैं जबदस्ती मजबूरी में तो it will be forced labor यानि कि विगार under article 23 तो एक complete article था 23 अग हम next article पर चलते हैं article 24 So article 24 prohibits the employment of children below the age of 14 years in any factory, mine or other hazardous activities like construction work or railway तो basically यह जो article है वो यह कहता है कि जो 14 साल से कम के बच्चे हैं उनको हम किसी भी factory, mine या किसी और hazardous हैने की dangerous activity के अंदर involved नहीं कर सकते जैसे कि construction work हो गया है railway हो गया But harmless or innocent work is permitted तो जैसे कि घरों में काम करते हैं बच्चे 14 साल से कम की भी होते हैं तो that will not be an offense because it is harmless or innocent work और इसको regulate करने के लिए इसको inact करने के लिए Parliament ने एक law बनाया है जिसको कहते है The Child Labour Prohibition and Regulation Act of 2016 तो यह case हुआ था बहुत famous MC Mehta v. State of Tamil Nadu जिसमें court ने कहा था कि state authorities should protect economic, social and humanitarian rights of millions of children working illegally in public and private sectors तो यह बहुत important cases के अगर आप नाम याद रखे तो आपको काम आएकर प्रिलिम्स के लिए और इसके लावा National Commission and State Commission को स्तापच करने के लिए for protection of child rights and children तो जो इसको स्तापच करने के लिए Commission for Protection of Child Rights Act 275 को भी लागू किया गया था और इस एक के अंदर ही जो चिल्डेन कोर्ट से उनको भी स्तापच किया गया था जो स्पीडिटाय प्रोवाइट करते हैं offenses against children or violation of child rights तो यह complete article 24 है that prohibits the employment of children below the age of 14 years in any factory mine or other hazardous activities तो हम move करते हैं next article पर right to freedom of religion तो right to freedom of religion के अंदर चार articles कवर किये जाते हैं that is 25, 26, 27, 28 तो पहले जान लेते हैं religion क्या होता है a religion has its basis in a system of beliefs or doctrines which are regarded by those who profess that religion as conducive to their spiritual well-being यानि कि यह beliefs हैं और doctrines हैं जिसको इंसान जो इसको profess करता है अपनी spiritual well-being के लिए अपने अच्छे रहने के लिए अपने भले रहने के लिए जरूरी मानता है तो basically India is a secular state India is not an irreligious state India is a secular state तो secular state का मतलब है कि state that protects all religion but interferes with none यानि कि यह सारे religion को equally बचाता है और किसी के साथ interface नहीं करता because the state of a concerned a relation between man and man and not between the relation between man and God तो article 25 की बात करते हैं पहले तो article 25 कहता है all persons are equally entitled to freedom of concise and the right to freely profess, practice and propagate any religion तो यह है इसकी wordings तो अब हम देखते हैं इसकी implications का है तो basically it includes four things freedom of concise, right to profess, right to practice, right to propagate freedom of concise का मतलब है inner freedom of an individual to mold his relation with God or creatures in whatever way he desires right to profess का मतलब है declaration of one's religious beliefs and faith openly and freely यानि कि वो openly declare कर सकता है कि वो किस लोगवान को मानता है उसके क्या beliefs है और क्या उसका faith है right to practice का मतलब है performance of religious worship, rituals, ceremonies and exhibition of beliefs and ideas यानि कि जो भी एक इन्सान religion को follow कर रहा है वो उसकी practices को conduct कर सकता है और उसके जो भी ceremonies है जो भी उसके या rituals है उसको बिना किसी डर के freely follow कर सकता है and right to propagate means कि he can spread and publicize his religious view for the edification of others but इसमें जो बात है वो केवल persuasion की बात है कि आप persuade कर सकते हो कि हा मेरा religion क्यों अच्छा है पर आप किसी को force नहीं कर सकते है you must convert to this religion or that you will have to convert to this religion so that is not permitted क्योंकि अगर आप किसी को forcefully convert करोगे तो उसके freedom of conscience को hamper करेगा imprint करेगा तो इसके कारण जो right to freedom of religion है article 25 वो केवल persuasion को allow करता है not force conversion तो यह था article 25 तो एक national anthem case हुआ था basically उसमें यह हुआ था कि कुछ बच्चे थे school में और उन्हें national anthem के दुरान गाने समना कर दिया था they respectfully stood for the anthem but they didn't sing because वो कहते कि हमारे conscience के खिलाफ है हमारे religion के खिलाफ है तो उनको school ने expel कर दिया तो जब वो केस पहुंचा कैरला हाई कोट में तो कैरला हाई कोट ने अभेल किया expulsion को और कहा के हां यह तो खतरनाक है उनको गाना चाहिए था तो they must be expelled और जब वो केस पहुंचा Supreme Court के पास तो Supreme Court ने कहा के no तो उनको ने कहा के अगर कि किसी का religion उसको गाने के लिए मना करता है National Anthem तो उसको expel नहीं किया जा सकता because it will be the violation of the fundamental right to freedom of conscience and freedom to freely profess, practice and propagate religion और Supreme Court ने further support में यह भी कहा के there is no provision of law which obligizes anyone to sing the National Anthem and the court also concluded that our tradition teaches tolerance our philosophy teaches tolerance our constitution practices tolerance so let us not dilute it तो उनने basically यही का Supreme Court ने कि tolerance है बहुत important part है हमारे society का हमारे country का India का nation का तो उसको dilute ना किया जाए और ऐसी छोटी-छोटी बातों पर expel ना किया जाए बच्चो को क्योंकि ऐसे भी ऐसा कोई law नहीं है जो मजबूर करे किसी भी citizen को इंडिया का national anthem गाने के लिए जो पहली है वो है public order morality and health religious liberty is subject to public order morality and health for example in the name of religion one cannot practice untouchability one cannot forcibly convert another person यह नहीं कि मेरे religion के तहत यह मैं convert करूँगा तुम्हें मजबूरी में वह forcefully convert कर दे ऐसा नहीं हो दुक्ता क्यों कि it is subject to public order morality and health the next is regulations of economy, financial, political and secular activities associated with religious practices यानि कि for example sacrifice of cows on the occasion of bakra Eid is not an essential part of a religion hence the state law forbidding the slaughter is valid the next point is social welfare and social reforms इसका मतलब है कि जब social welfare और social reforms के बीच में कभी religion आयगा तो religion को जुकना पड़ेगा for example system of sati, dev dasis, polygamy ये सब जो हैं इनको बंद करके ही social welfare और social reform को किया गया तो अब बात करते हैं article 26 की freedom to manage religious affairs so article 25 guarantees rights of individuals by article 26 guarantees rights of religious denomination और their section तो यानि कि जो article purchase था वो individuals के पास था और जो article 26 है वो religious denomination या फिर एक particular section के लिए है और इसके चार main provision है तो पहरा provision है right to establish and maintain institutions for religious and charitable purposes यानि कि आप religious और charitable purposes के लिए कोई भी institution बना सकते हो और उसको maintain भी कर सकते हो right to manage its own affairs in matter of religion right to own and acquire movable and immovable property यानि कि आप कोई भी fixed property या फिर आप movable property दोनों ले सकते हैं right to administer such property in accordance with the law यानि कि आप बिना law को violate करे जो पार्लिवट ने laws बनाए है उसको बिना violate करे उसको अराम से administer कर सकते हैं property को तो यह था article 26 अब चलते हम article 27 के पास article 27 freedom as to payment of taxes for promotion of any particular religion इसका मतलब यही है कि जो हमारे state है वो एक secular state है तो वो किसी भी व्यक्ति को यह नहीं कह सकता कि तुम tax दो क्योंकि हमें यानि कि सरकार को किसी particular religion को promote करना है या फिर maintain करना है तो जो सरकार है जो सरकार है यानि कि state है वो एक tax नहीं लगा सकती पर इट के लिवाया fee because fee is to control secular administration of religious institutions and not to promote or maintain a particular religion तो secular administration को maintain करने के लिए fee को लगाया जा सकता है पर किसी particular religion को promote करने के लिए या maintain करने के लिए आप tax नहीं ले सकते तो आर्टिकल 28 कहता है freedom as to make attendance at a religious instruction और religious worship in certain educational institutions तो under this article no religious instruction shall be provided in any educational institution wholly maintained out of state funds यानि कि कोई भी ऐसा educational institution चाहे वो school हो चाहे वो university हो चाहे भी college हो जो कि पूर्दी तरह state के पैसमर पर चलता है प्रोवाइट नहीं करेगा However, इसमें एक exception जरूर है कि if the state is administering such institution but it was established under any endowment or trust requiring imparting of religious instruction then there can be religious instructions यानि कि कोई educational institution ऐसा है जो कि किसी trust जा फिर endowment के अंडर बना हो और उसमें compulsory religious instruction प्रोवाइट करने का provision हो और उसके बाद उसको state administer कर रहे ही हो तो उसमें religious instruction impart की जा सकती है और इसका एक और important provision ये भी है कि कोई भी person जो कि education institution को attend कर रहा है which is receiving aid out of the state funds or is even recognized by the state shall not be required to attend any religious instruction or worship in that institution without his consent यानि कि उसको force नहीं किया जा सकता उसकी मर्जी के खिलाफ उसको force नहीं किया जा सकता कि तुम religious instruction को attend करो ऐसे educational institution में which is getting aid out of the state or it is recognized by the state और in case अगर वो बच्चा जो है वो minor है यानि कि अगर वो minor है तो उसके guardian का consent होना जरूरी है तो culture and educational rights include two articles article 29 and article 30 तो जो article 29 है वो हमें बताता है protection of interest of minorities के बारे में यानि कि जो article 29 है वो minorities के interest को protect करता है so article 29 provides that any section of the citizens residing in any part of India having a distinct language, script or culture of its own shall have the right to conserve the same further no citizen shall be denied admission into any education institution maintained by the state or receiving aid out of the state funds on ground only of the religion race, caste or language so basically क्या कहता है article 29 कि कोई भी ऐसा हिस्सा हमारे समाज का जो किसे भाग में रहता हो भारत के और उसका distinct यानि कि unique अलग language हो script हो या culture हो अपना तो वो उसको conserve कर सकता है उसको protect कर सकता है उसको बचा सकता है और कोई भी citizen इंडिया का है जो उसको किसी भी ऐसे education institution में जो कि state मेंटेंग कर रही हो या फिर वो state से aid ले रहा हो वो educational institution किसी भी citizen को कारण से admission लेने के लिए मना नहीं कर सकता कि वो किसी particular religion को बिलॉंग करता है या race को भी लॉंग करता है या कास्ट को बिलॉंग करता है या फिर किसी language को बोलता है तो there can not be any discrimination in the admission to any educational institution which is maintained by a state or is receiving aid out of state funds on ground only of religion race, caste, or language उसके लावा article 29 जो हो cover करता है both religious as well as linguistic minorities यानि कि जो minorities है चाहे वो religion के base पर हो चाहे वो language के base पर हो दोनो इस article के पर्जवियों में include होती है और Supreme Court है तो उसकी definition है section of citizen words उसकिया गया article के अंदर Supreme Court ने section of citizen का मतलब जो पताया है उसने कहा है कि इसमें majority को भी include करते है क्यूंकि particular हिस्ता है इंडिया के किसी भी पार का उसके अंदर majority and minority दोनो आ सकते हैं but basically it is a protection of interest of minorities that is article 29 now we will move to article 30 right of minorities to establish and administer educational institutions so article 30 following rights first is the all minorities shall have the right to establish and administer educational institutions of their choice second the compensation amount fixed by the state for the compulsory acquisition of any property of a minority educational institution shall not restrict or abrogate the right granted to them and the last is in granting aid the state shall not discriminate against any educational institution managed by a minority अब इसको हिंदी में बात करते हैं अगर all minorities shall have the right to establish and administer educational institution of their choice यानि कि कोई भी minority जो है उसके बास right है कि वो अपना कोई भी institution, educational institution को स्टाफिज करें और उसको maintain करें उसको administer करें दूसरा point कहता है कि अगर state को किसी भी कारण से compulsorily यानि कि मजबूरी में compulsory inquire करने पड़े property किसी भी minority institution की तो उसके जो rights जो fix करें सरकार वो ऐसन ही होना चाहिए जो कि minority के rights को hamper करें और जो तीसरा point है वो यह कहता है कि जब सरकार aid grant करती है तो उसको कभी भी discrimination नहीं करने चाहिए कि या institution minority का है और या majority का है तो there should not be any discrimination तो एक important बात जोसके में बढ़ा चलती है वो यह है कि जो article 29 site was applicable for a section of citizens which includes minority as well as majority and minority linguistic and religious but article 30 is only for minorities that is linguistic minorities or religious minorities but the term minority is not defined in constitution the term minority is not defined in constitution and article 30 also includes the right of a minority to impart education to its children in its own language तो यह था article 30 और article 29 तो अब देख लेते हैं article 29 part clause 1 में और article 30 clause 1 में तो हम देख लेते हैं major differences क्या है तो differences पहला है scope article 29 part 1 में clause 1 में जो कहा गया है section of citizens और उसके अंदर minorities and majoritys दोने include होती है and minorities में religious and linguistic minorities include होती है और जो article 30 है उसका जो clause 1 है it includes only minorities that is religious and linguistic minorities फिर बात करते हैं subjects की तो article 29 clause 1 is concerned with only 3 subjects language, script and culture article 30 clause 1 deals with minorities based on culture, language and religion यह difference हो गया फिर आता है education related to education and institutions so this is the difference between article 29 and article 30 so let's move to the main article the most important article of our constitution in regard to fundamental rights that is right to constitutional remedies article 32 सबसे पहले तो इसको heart and soul of the constitution कहा तर Dr. B.R. Ambedkar ने कि Dr. B.R. Ambedkar जो कि chairman थे drafting committee के उन्होंने इसको heart and soul of the constitution कहा दूसरी important बात आती है कि it is suspendable in emergency यानि कि अगर national emergency लगती है article 352 के अंडर तो जो article 32 है यानि कि right to move to court for the enforcement of the fundamental rights will not be applicable in the case of emergency national emergency article 352 ऐसी Supreme Court की original jurisdiction है not exclusive original jurisdiction का मतलब यह है कि directly Supreme Court के पास जाता है व्यक्ति article 32 के अंडर in case of violation of fundamental rights but it is not exclusive because Supreme Court के लावा High Court के पास भी जा सकता है व्यक्ति अगर उसका fundamental rights जो है under article 226 SC has a wider scope यानि High Court का scope है वो wider है in case of fundamental rights and three major difference between the writ, issuing power of the SC and SC's को हम आगे discuss करेंगे So basically right to constitutional remedy एक ऐसा right है जो की fundamental rights को enforceable बनाता है क्योंकि article 32 के अंदर we have the right to move to the Supreme Court by appropriate proceedings for the enforcement of the fundamental rights The second point is the Supreme Court shall have the power to issue directions or orders or writs for the enforcement of any of the fundamental rights. The writs issued may be include habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari and quo voranto Apart from this, Parliament can also empower any other court to issue directions, orders and writs of all kinds However, this can be done without prejudice to the above powers can offend on the Supreme Court and apart from this, article 226 also empowers the High Court to do the same So basically, इसका मतलब यह है कि in case अगर किसी की citizen का किसी भी व्यक्ति का fundamental right violate होता है तो उसको यह दो option होंगे या तो Supreme Court जा सकते है चाहे वो High Court जा सकते है Supreme Court under Article 32 and High Court under Article 226 So but the High Court का जो retishing power है उसका scope wider है यानि कि Article 226 has a wider scope as compared to Article 32 So basically, there are three major difference between the retishing power of the Supreme Court and the High Court. The first being that कि जो Supreme Court है वो issue कर सकती है rates only in the case of violation of fundamental rights. पर जो High Court है it can issue rates also in the case of the violation of legal rights. Not only fundamental rights but also legal rights यानि कि जो High Court की retishing power है उसका scope wider है क्यूंकि वो legal right और fundamental right दोनों की violation की case में issue कर सकती है rates पर जो Supreme Court है वो only in the case of violation of fundamental rights. The second main difference is कि जो Supreme Court की power है it applies to the whole territory of India while जो High Court की power है it is limited in the sense that it can be issued against the person residing or against the government or authority located within its territorial jurisdiction only और outside its territorial jurisdiction only if the cause of action arises within its territorial jurisdiction और एक और इक और important point है जो third point है जो बहुत important point है जो stature से पुछा जा सकता है प्रेलिमे question में वो यह है कि article 32 is itself a fundamental right तो आर्टिकल 32 जो खुद fundamental right होनी के कारण Supreme Court cannot refuse to exercise its writ jurisdiction on the other hand a remedy under article 226 is discretionary and has a high court may refuse to exercise its writ jurisdiction यानि कि High Court जो है वो मना कर सकती है अपनी jurisdiction को यूज करने से पर Supreme Court आर्टिकल 32 एक आपस में अपने आपने एक fundamental right होनी के कारण मना नहीं कर सकती है तो यह तीन major differences है और पांच दरणकी रिट्स को इशू किया जा सकता है habeas, forbus, mandamus, prohibition, certiorari and co-orant जो High Court है उसको Article 226 के अंडर इशू कर सकती है Supreme Court अंडर Article 32 इसको इशू कर सकती है और Parliament by law किसी भी और court को भी High Court और Supreme Court के अलावा किसी और court को भी empower कर सकती है यह रिट इशू करने के लिए Parliament अपने एक law बनाएगी और एक particular court को empower करेगी कि आप भी कर सकते हो इशू rights उसके अलावा Article 32 और Article 226 वह Constitution के पार्ट है जो वह allow करते है Supreme Court और High Court को यह रिट इशू करने के लिए तो पहले बात करते हैं Habeas Corpus की Habeas Corpus का मतलब है illegal detention को avoid करना It literally means to have a body that is to be produced in person before the court तो यह कब इशू की जाते है Habeas Corpus is an order issued by the court to a person who has detained another person to produce the body of the latter before it the court then examines the cause and legality of the detention तो यह जो रिट है Habeas Corpus की यह court issue करती है उस person को जिसने किसी व्यक्ति को illegally detained किया हो to bring the body कि जिसको detained किया है उसकी body उसको court के सामें प्रस्तुत किया जाए और उसके बार court decide करती है कि जो detention थी वो illegal थी in case the detention is found illegal तो court उसको छोड़ देगी पर अगर उसकी detention legal पाई जाए तो उसकी detention जो है वो continue होगी और जो RIT है Habeas Corpus की it can be issued against both public individuals और public authorities और private individuals यानि कि public authority अगर कोई किसी को illegally detained करती है government तो उसके खिलाव भी RIT को issue किया जा सकता है और उसके अलावा अगर कोई private individual किसी को detained करता है जो जबदस्ती से तो उसके खिलाव भी Habeas Corpus की RIT issue की जा सकती है और court कह सकती है कि उसके सामें प्रस्तुत किया जाए जिसको detained किया गया है but there can be four cases जिसमें यह applicable नहीं होती Habeas Corpus पहली तो अगर detention lawful है when detention is lawful then Habeas Corpus cannot be issued and if the proceeding is for a contempt of a court or a legislature then the Habeas Corpus can not be issued and if the detention is made by a competent court तब भी Habeas Corpus को issue नहीं किया जा सकता and if the detention is वो court जो Habeas Corpus की writ issue करना चाहा रही है अगर वो अगर detention उसकी jurisdiction के भार है तो भी वो writ नहीं issue कर सकती Habeas Corpus की तो यह है Habeas Corpus illegal detention to have a body the next writ is mandamus जो little meaning है mandamus का command this kind of writ is issued against a public authority or a public officer and an inferior courts for the purpose of enforcing rights only basically जो mandamus की writ है वो issue की जाती है public official के against अगर वो perform ना करे अपनी duties को या फिर वो refuse करे कि मैं नहीं करूंगा perform अपनी duties को it can be issued against any public body any corporation any inferior court a tribunal or government for the same purpose तो mandamus का मतलब है to command और जो काम नहीं करता उससे काम करवानी के लिए the next one is prohibition prohibition का मतलब होता है रोकना तो यह जो writ है यह issue करती है higher court to a lower court or a tribunal उसको यह कहकर कि अगर कोई lower court अपनी jurisdiction के भार काम करे उसकी jurisdiction को एक particular jurisdiction जो है उसके भार अगर वो काम करे तो एक higher court prohibition की writ issue करकर lower court या अपि tribunal को मना कर सकती है उसको रोक सकती है कि वो यह काम ना करे तो basically जो mandamus है it tells us about activity it is related to activity directs activity while prohibition directs in activity और एक और important बास है prohibition जो है it can be issued against only judicial bodies और kwashi judicial bodies like tribunals etc it is not available against administrative authorities, legislative bodies और private individuals तो यह है prohibition now we will see certiorari certiorari यह जो है it is similar to prohibition but इसमें फरक है कुछ because it is also curative rather than only preventive so it is issued by higher court to a lower court or a tribunal either to transfer a case pending with the letter to itself or to squash the order of the letter in a case यानि कि अगर कोई भी lower court अपनी jurisdiction के भार काम करे या फिर उसकी jurisdiction ना हो या फिर there is an error of law तो high court या उसकी जो भी superior court है चाहे वो high court है चाहे supreme court है it can issue a writ known as certiorari to quash the order यानि कि उस order को quash किया जाता है उस superior court के द्वारा और उसके इलावा it can also transfer the case that is the pending case from the lower court to itself तो basically prohibition और certiorari में यही फरह है कि prohibition जो है वो prohibit करती है continue करने से lower court को case जिसके उसमें jurisdiction ना हो और certiorari है वो squash कर देती है order of the lower court और अगर case pending हो case में in case case pending हो तो उसको transfer कर लेती है अपने पास तो certiorari is not only preventive but it is also curative but unlike prohibition it is preventive यानि कि prohibition के विए प्रिवेंटिव है और certiorari preventive और curative दोनों है तो next is co-warantoo co-warantoo literally means what is your authority this kind of is issued to ensure that the person holding a public office is qualified to hold the office यानि कि जो person है जिसने public office को hold किया हो है वो qualified है office को hold करने के लिए and it is not an observation of a public office the most important point is that the writ can be issued only in case of a substantive public office of a permanent character created by a statute or by the constitution यानि कि वो public office जो कि constitution या फिरे किसी parliament के law के द्वारा बनाया गया हो कि वह उसी case में co-warantoo को issue किया जा सकता है and it is very important that it can not be issued in cases of ministerial office or a private office and unlike the other four reads this can be shot by any interested person and not necessarily by the agreed person यानि कि कोई भी विक्ती जो है जो परिशान हो वो इस rate को use कर सकता है और it is not necessarily used by the agreed person यानि कि अगर a के rights valid होए हो तो b भी co-warantoo को exercise कर सकता है तो यह थी 5 reads habeas corpus, mandamus, prohibition, certiorari, co-warantoo तो इसमें जी question पूछा जा सकता है like which of the following reads are issued against the judicial body a. mandamus, b. prohibition and c. certiorari and d. all so इसका answer होगा all of the above mandamus, prohibition and certiorari are all issued against judicial body prohibition जो है it is necessarily issued against judicial or quasi-judicial body and mandamus and certiorari can be issued against both administrative or judicial bodies so we will move to the next articles article 33 article 34 and article 35 article 33 empowers the parliament to restrict or abrogate the fundamental rights of the members of the armed forces police forces, intelligence forces and analogous forces so basically article 33 under parliament है वो law बना सकता है armed forces, police forces और intelligence forces analogous forces में जो members है उनके, उनके rights को restrict कर सकता है parliament by law to ensure that there is a proper discharge of their duties and the maintenance of discipline among them article 34 puts restrictions on fundamental rights while martial law is in force in any area so act of indemnity pass करता है parliament in case of martial law indemnity का मतलब होता है basically securing the public official it cannot be challenging any court on the ground of contravention of any of the fundamental rights so article 35 article 35 जो है article 35 सिर्फ यही कहता है कि कुछ fundamental rights ऐसे है जिसको enact करने के लिए laws जो है के वेल parliament बनाएगा यानि कि state legislature नहीं बना सकते to ensure that there is a uniformity with regard to those fundamental rights and punishment for their infringement तो इसमें specially जो articles mentioned कि गए है basically वो है clause 3 of the article 16 clause 3 of the article 32 article 33 and article 34 article 33 और article 34 यह जो हमने discuss किये सभी वो उसके लाबा article 32 यानि कि right to constitutional liberty जिसके जहद आप supreme court में directly जा सकते है in case of the violation of fundamental rights and article 16 clause 3 is जो provide करता है equality of opportunity for all citizens is matter of employment or appointment to any office under the state तो इसके जो clause 3 है वो कहता है कि residence को एक condition बनाया जा सकता है employment के उसमें तो यह वाला जो clause है यह भी article 35 के अंदर Parliament के पास exclusive rights रखता है इसके लाब Part 3 में यानि कि fundamental rights में जो जो punishment की provision दिये गए है उन punishments को enact करने के लिए इसको भी केवल Parliament ही बना सकता है और state legislature नहीं बना सकता to ensure that there is a uniformity all over the India So these are article 33, 34 & 35 So we have completed fundamental rights Directive Municipal of State Policy इसको हम discuss करते हैं पहले meaning जानते हैं क्या है Directive Municipal of State Policy का So these are the constitutional instructions or recommendations to the state in legislative, executive and administrative matters So basically यह recommendations है जो कि state को दी है constitution makers ने legislative, executive and administrative matters और यह example करता है instrument of instructions को जो कि अनिमिरेते हैं Government of India Act of 1935 में So it focuses on welfare state, they aim at realising the ideals of justice, liberty, equality and paternity So DPSP constitutes a very comprehensive economic, social and political program for a modern and democratic state. So it focuses on welfare state rather than a police state and the most important point about DPSP is that these are non-justiciable So article 37 itself says that these principles are fundamental in the governance of the country and it shall be duty of the state to apply these principles in making laws. But these are not justiciable For example, we have article 32 that is right to constitutional remedies. So under that article, in the case of violation of fundamental rights, the agreed person can directly go to the Supreme Court for its judicial but there is no such provision in DPSP. इसका मतलब यह है कि अगर आपका कोई direct principle of state policy violate होता है तो you cannot go to the court कि हाँ मेरा DPSP violate हो रहा है and please give me remedy So there is no such provision जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो preamble है हमारा it is not justiciable, non-justiciable Similarly DPSP is also non-justiciable that we cannot go to the court in case of violation of any direct principle of state policy पर constitution makers ने साथ ही यह भी कहा कि हाला कि यह justiceable नहीं है पर यह बहुत important है governance में country की and it shall be the duty of the state to apply these principles in making laws यानि कि जब भी law को बनाया जाए किसी भी नहीं law को बनाया जाए तो इन principles को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है Moreover, it helps the court in examining and determining the constitutional validity of a law और यह help करता है यह जानने के लिए कि जो law बनाया गया है वो constitutionally valid है कि नहीं इसके लिए हम DPSP के साहयता को ले सकते हैं तो एक prelim points of view से question को discuss करते हैं तो question is consider the following statements about directive principles of state policy first statement is DPSP lack legal sanctions but enjoy political sanctions and the second point is the constitutional validity of some of the laws can we judge with the help of directive principles which of the following given statement is or are correct so first statement है कि DPSP it lacks legal sanctions but enjoy political sanctions so this statement is obviously right क्योंकि DPSP legal sanctions नहीं enjoy करते because these are non-justiciable but these enjoy political sanctions because हमारा constitution article 67 कहता है it shall be the duty of the state to apply these principles in making laws that means DPSP enjoys political sanctions because legislature comprises of the political people और जैसा कि मैंने आपको पताया कि it can be used in examining the constitution validity of a law so those second point is also right so both 1 & 2 are the correct statements in this regard so इस तरह साब को प्रेंशने help होगी ये पढ़कर अब देखते हैं directive principle of state policy की classification को the constitution does not contain any classification of directive principles as such but however they are you know bifurcated based on different categories constitution makers ने कोई classification नहीं वनाय थी directive principles of state policy की but based on different ideology या अलग-अलग लोगों की अलग-अलग principles की ideology की based पर इसको हमने 3-4 parts में divide सा लिया that is socialist, gandhiyan principles, liberal intellectual principles as well as new directive principles तो पहले बात करते हैं socialist principles की तो जो socialist principles हमारे वो aim करते हैं provide करने के लिए हमें social and economic justice and a welfare state तो इसके अंदर article 38, article 39 article 39A article 41 & 47 include होते हैं to promote the welfare of the people by securing a social order permeated by a justice, so it basically focuses on social order, justice and welfare state, article 39 tells us about to secure the right to adequate means of livelihoods for all the citizens, it is an important DPSP that wants to secure adequate means of livelihood for all the citizens article 39A says to promote equal justice and to provide free legal aid to the poor and the standard of living of people and to improve the public health it focuses on public health so these are the five socialist principles in DPSP so next are the Gandhian principles Gandhian principle says that there should be self-government to promote voluntary formation autonomous functioning democratic control and professional management of cooperative societies so article 43B focuses on cooperative societies article 46 says to promote the educational and economic interest of H.C.S.C.S.T. and other because sections of the society and to protect them from social injustice and exploitation article 47 to prohibit the consumption of intoxicating drinks and drugs which are injurious to health and article 48 to prohibit the slaughter of cows calves and other meals and rot cattle and to improve their breeds so these are articles that are included in the Gandhian principles so there is no need to learn as such but you must remember some important points about what are included what all is included in the directive principles of state policy के directive principles state policy में क्या क्या आता है मैं यह याद रखना जरूरी है और यह जरूरी नहीं है के article का number आपको याद हो so the next is liberal intellectual principles it includes article 44, 45, 48, 48A, 49, 50 and 51 so article 44 तो बहुत important है इस पर debate से बहुत चलती है it says to secure for all citizens a uniform civil code throughout the country याने की uniform civil code इसका तो article भी आपको याद रखना जुदूरी है ताकि आप में में या फिर SSS विगाना में इसको mention कर सकें कि it is mentioned in DPSC about uniform civil code article 45 to provide early childhood care and education for all children until they complete the age of 6 years article 48 to organize agriculture and animal husbandry on modern and scientific lines article 48a to protect and improve the environment and to safeguard forest and wildlife article 49 to protect monuments, places and objects of artistic or historic interest which are declared to be of national importance article 50 to separate the judiciary from the executive in the public services of the state to separate the judiciary from the executive in the public services of the state यानि की executive और Judiciary को separate कर दे इन the public services of the state article 51 to promote international peace and security and maintain just and honorable relations between nations to foster respect for international law and treaty obligations and to encourage settlement of international disputes via arbitration so these are included in liberal intellectual principles and the last part is about new directive principles so it includes article 39 article 39a article 43a and article 48a is related to securing opportunities for health development of children article 39a promotes equal justice and to provide free legal aid to the poor article 43a take steps to secure the participation of workers in the management of the industries article 48a protect and improve the environment and to safeguard forest and wildlife so article 48a को भी आप लरन बहुत जरूरी है कर लीजिए कि it is related to environment and protection of wildlife और उसे पहले मैंने आपको कह था article 44 it is related to uniform civil code so सबसे important बाद जो new directive principles के regarding है that they were added with the 42nd constitutional amendment 42nd constitutional amendment 42nd constitutional amendment के बाद या new directive principles को add किया गया था हमारे constitution में उसके अलावा यह मैंने आपको बताया सारे important articles जो DPSP से related है अब हम facts जान लेते हैं जो important है DPSP के related prelim points of view से तो पहले तो 44th amendment 1978 44th amendment 1978 के तहत article 38 में addition हुई थी that mandated the state to minimize inequalities in income, status, facilities and opportunities and the most important is 86th amendment 2002 और इसके तहत ही article 45 को change करकर उसके subject matter के through elementary education को fundamental right बिना दिया गया था article 21A के तहत यानि की right to education RTE के बारे मैंने आपको बताया था तो RTE के तहत जो article 45 उसकी जगा article 21A को fundamental right बिना दिया गया था और elementary education को compulsory कर दिया गया था and 97th amendment act of 2011 added a new directive principle relating to cooperative societies तो अभी हमने जो cooperative society के regarding बात की थी एक directive principle of state policy की यानि की article 43B जिसको हमने discuss किया था Gandhian principles के under तो यह थे directive principles चार भाग में बंडे हुए है socialist, Gandhian, liberal intellectuals and new directive principles so directives in other parts of the constitution तो एक particular जो part है directive principles of state policy के constitution में that is part 4 उसके लावा जो की directives given in other parts of the constitution so article 350a it shall be the endeavor of every state and of every local authority within the state to provide adequate facilities for instruction in the mother tongue article 351 says that it shall be the duty of the union to promote the spread of the Hindi language and article 335 says that the claims of scheduled castries and scheduled tribes shall be taken into consideration consistently with the maintenance of efficiency of administration in the making of appointment to services and post in connection with the affairs of union or a state so article 350a is concerned with the mother tongue and article 351 is concerned with the spread of Hindi language and article 335 protects the claim of SCs and STs so these are also non-justicipal like I have already said similarly for these three articles you can also not go to the code and doctrine of harmonization it means that Supreme Court is according in various cases Supreme Court has said that there is something like a doctrine of harmonization that fundamental rights and directive principles of state policies are supplementary to each other and they should work always in harmony but even in some cases if something, you know, a conflict arises between fundamental rights and DPSP so the fundamental rights will always prevail but there is only one exception that article 39b and article 39c presently can be given precedence over article 14 or article 19 and not all the directive principles इसका मतलब यह है कि सुप्रीम कोट का कहना है कि एक harmony है जो मैंटेन कनी चाहिए और हमेशा मैंटेन रखनी चाहिए between fundamental rights and directive principles of state policy but in case अगर उस harmony को हम maintain ना करक सके और किसी कारण से कोई conflict arise होता है fundamental rights और DPSP में तो fundamental rights हमेशा prevail करेंगे but article 39b and 39c ऐसी exception है जो prevail करेंगे article 14 और article 19 के उपर जो की एक fundamental rights है तो यह है हमारी directive principles of state policy के बारे में सब कुछ fundamental duties के बारे में तो सबसे पहले बात करते है 42nd amendment 1976 की तो fundamental duties जो थी वो पहले हमारी constitution का पार्ट नहीं हुआ करती थी and it was added only in 1976 by the 42nd amendment during the tenure of Indira Gandhi and the national emergency तो जैसा कि मैंने आपको starting की वीडियो दो पताया था कि हमारे preamble में भी जो amendment हुई थी 42nd amendment 1976 के तहत एक ही amendment हुई हमारे preamble में आस तक and that was 42nd amendment 1976 और उसके तहर 3 words को add किया गया था तो बेको प्रीज पताये comment section में वो 3 words कौन से थे so the next thing is it was inspired by USSR so fundamental duties जो है basically is the concept of socialist countries and it was inspired by USSR but Japan was the first democratic country to incorporate fundamental duties so it can also be said के जो इंडिया था inspired हुआ fundamental duties say from USSR but it somehow was also inspired by Japan because it was the first democratic country to adopt these fundamental duties तो हुआ कया था इंडिया था इंडिया था 1975 से 1977 जब अडिया था तो सदार सुर्ण सिंग का गफंटी का गफन किया था to make recommendations on the fundamental duties the Congress Government Red Center accepted these recommendations and enacted the 42nd constitutional amendment act of 1976 तो इसके तहत part 4 एक बनाया गया constitution में और उसके अंदर सिर्फ एक article एट किया गया 51A which included all the fundamental duties. Article 51A includes all the fundamental duties and in 2002 one fundamental duty was added with another amendment and the article 51 says it shall be the duty of every citizen of India that means that fundamental duties are available only to the citizens. So the list of fundamental duties, the first is to abide by the constitution and respect its ideals and institutions like national flag and the national anthem. तो इस बहुत इसके बहुत इसके बहुत है कि तो अबढ़ बाई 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 अच्टिशन को फॉलो करना जरूरी है एक citizen of India के लिए और उसके आइजस को रिस्पेक करना जैसे कि national flag and national anthem. तो चरिश और फोलो the noble ideas which that inspired the national struggle for freedom. The third is to uphold and protect the sovereignty, unity and integrity of India. ते प्रेंबल में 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 बेंचेंड है और उसको एक extension है प्रेंबल की ही ये points जो हमें बताते हैं to protect and uphold the sovereignty, unity and integrity of India. To defend the country and render national service when called upon to do so. So it indicates national service to promote harmony in the spirit of common brotherhood amongst all the people of India, transcending religious, linguistic and regional diversity to renounce practices derogatory to the dignity of women. So these are the first five fundamental duties. So next is to value and preserve the rich heritage of our composite culture. To protect and improve the natural environment including forests, lakes, rivers and wildlife and to have compassion for living creatures. To develop the scientific temper, humanism and the spirit of inquiry and reform. To safeguard public property and to abjure violence. To strive towards excellence in all spheres of individual and collective activity. So that the nation constantly rises to higher levels of endeavour and achievement. These are the fundamental duties that were enshrined in the Constitution by the 42nd amendment of 1976 during the internal emergency. But one more fundamental duty was added to the Indian Constitution by 86th amendment of the Constitution in 2002 and it was who is a parent or guardian to provide opportunities for education to his child to provide opportunities for education to his child or as the case may be So these are the fundamental duties. But here the thing is that these fundamental duties cannot be enforced by the rights. They can only be promoted by the constitutional methods. जा सकता है पर इन fundamental duties को ambiguous statutes यानि कि वो law जो clear ना हो उनको समझने के लिए fundamental duties का उपयोग किया जा सकता है तो अब जान लेते हैं कि features क्या है fundamental duties के तो सबसे पहला feature है fundamental duties का कि इन में से कुछ जो duties हैं वो moral duties हैं और कुछ जो हैं वो civic duties है moral which relates to conscience while the civic duties relate to the civil society the most important point is that they are available only to the citizens of India and not to the aliens or the foreigners क्योंकि जो पहली line है fundamental duties article 51a की वो कहती है it shall be the duty of every citizen of India that means they are available exclusively to the citizens of India उसके अलावा third point है they essentially contain just a codification of tasks integral to the Indian way of life यानि कि जो Indian way of life और Indian culture है उसके अंदर जो हमारी way of life के अंदर जो हमारी task है उसकी को enshrine किया हुए constitution में as the fundamental duties the next point is the constitution does not provide for their direct enforcement by the courts since there is not legal sanction against their violation however the parliament is free to enforce them by suitable legislation यानि कि कोई भी प्रोविजियन जो है वो इसा आवेलेबल नहीं है हमारे पास जिसके कारण जिसके थुरू इन fundamental duties को directly enforce किया जा सके but by the means of constitutional methods or by the laws enacted by the parliament we can try to implement or enforce these fundamental duties so what is the significance of fundamental duties तो सबसे पहले important significance तो यह है कि यह हमें बताता है citizens of India को बताता है कि every rights come with some duty so so every Indian must be conscious of their duties that they owe to their country the second point is they serve as a warning against the anti-national and anti-social activities कि वो बताता है कि एक warning है हम एंताकी कि हम anti-social और anti-national activities में indulge ना हो यह serve करता है as a source of information for the citizens and promote a sense of discipline and commitment among them and it helps the court in examining and determining the constitutional validity of a law कि constitutional validity of law को जानने के लिए court इसका इसका इस्तमाल करती है fundamental duties का so for example if a question is asked which of the following is or are listed as directive principles of state policy first that the citizens men and women equally have the right to an adequate means to livelihood second regulation of economic system of the country to prevent concentration of wealth and means of production third that there is equal pay for equal work for both men and women fourth the state shall endeavor to secure to all workers conditions of work ensuring full enjoyment of layer and social and cultural opportunities so men and women equally have the right to an adequate means of livelihood is covered in article 39 regulation of economic system of country to prevent concentration of wealth and means of production is also included in article 39 that there is equal pay for equal work for both men and women it is also included in article 39 and the state shall endeavor to secure to all the work conditions of work ensuring full enjoyment of layer and social and cultural opportunities this is included in article 43 so from the above we can conclude that these four all the four statements are included in or are listed in the directive principles of state policy the right answer will be one two three and four that is all of them are correct so from this we have completed the part 4a or fundamental duties present in our constitution हम बात करने जाएंगे of the state the president is the head of the state but the president in our indian setup is just a de jure head he is the de jure head he is a nominal head he is a rubber stamp merely he is a rubber stamp so So president is the de jure head of the state, he is the symbol of integrity, unity and solidarity of the nation and he is the part of the union executive, article 52 to article 78 in the part 5 of the constitution deal with the union executive, तो अभी तक हमने चार पार्ट कर लिए हैं constitution के, पहला पार्ट जो था वो बात करता था, union is its territory के बारे में, second part पार्ट करता था citizenship के बारे में, third part fundamental rights, fourth part directive principles of state policy and fourth a part was about fundamental duties. So now we are on the fifth part that is executive, union executive, so these are article 52 to 78 that comprises part 5 and it talks about union executive, सब्से पहले हम बात करने जा रहे हैं president के बारे में, he is the de jure head of the state, symbol of unity, integrity and solidarity. So election के बात करते हैं पहले president की, so president is elected by an electoral college which comprises of elected members of both the houses of the parliament, यानि राजयसभा और लोकसभा, दोनों के केवल elected members को include करते हैं, legislative assemblies of the state, यानि के elected members के वाल, elected members of the legislative assemblies of the state, यानि की विधान, सभा, as well as the elected members of the legislative assemblies of the union territories of Delhi and Pudu Chari. तो ये जो elected members of the legislative assemblies of Delhi and Pudu Chari वाला जो provision है, इत वस एड़े बादे 70th constitutional amendment of 1992 and it is a very important point that it was एड़े बादे 70th constitutional amendment of 1992. And also the state legislative councils, उनके जो state legislative council हैं लाग विधान परिशन, विधान परिशन के बोथ elected and nominated members do not take part in the election of the president. So only the elected members of both the houses of parliament, state legislative assemblies that is विधान, सभा and the state legislative assemblies of union territories of Delhi and Pudu Chari. And the election take place by the method of proportional representation by means of single transferable vote system. The proportional representation system का मतलब यही है कि there is a minimum quota. So in direct elections that is of prime minister in India, we conduct that by first past the post system. So in that the one who gets the maximum seats will win the election. But in proportional representation there is a quota, there is a minimum quota. For example, if 100 voters are voting, there may be a minimum quota of 51. So if the minimum quota is of 51, then a person to win the election must have 51 seats. He cannot win the election if he has 31 seats and has more seats than any other but do not fulfill the quota. So he needs to fulfill the quota to win an election in the proportional representation. So voting is done by a secret ballot. To win the election there must be a minimum quota to be won. And in the case of dispute arising in the elections of the president, the disputes are decided by the Supreme Court. And there can be no dispute on the grounds of any vacancy in the Lok Sabha. Rajya Sabha और Vidhan Sabha. Yarni कि election के उपर dispute इस बात पर नहीं किया जा सकता. कि Lok Sabha, Rajya Sabha और Vidhan Sabha में कोई seats खाली हैं. तो पहले बाए election हो उनका, उसके बाद ही president के election हो. ऐसा कोई provision हमारी constitution में नहीं है. So these were about the elections. Now we will move to qualification. एक परसन को president बने के लिए must be a citizen of India, must be of 35 years of age, must be qualified for election as a member of the Lok Sabha, and should not hold any office of profit. So he must not hold any office of profit under the union government, or any state government, or any other local authority, or any other public authority. But there is an exception. A sitting president or vice president of the union, the governor of any state, and a minister of the union, or any state is not deemed to hold any office of profit and hence qualified as a presidential candidate. यानि कि जो presently president हो अगर कोई व्यक्ति, या फिर वो vice president हो union का, या फिर governor हो किसी state का, या minister हो किसी भी union या फिर किसी भी state का, तो उसको हम office of profit नहीं मानते in this qualification. The oath of the president is administered by the chief justice of India, और अगर chief justice of India available ना हो, then the senior most judge of the supreme court. तो यह सारी हमने बात की qualifications of president की. अब हम देखते हैं conditions क्या है president बनने की? That he cannot be a member of either house of parliament or a house of state legislature. यानि कि जे president है वो किसी भी लोक सभा, या फिर राजी सभा, या फिर विजान सभा का, या फिर विजान परिशित का member नहीं होना चाहिए, या वो president की duties को ट्राप कर ले. तो इसका मतलब यह है कि अगर कोई member of state legislature या member of either house of parliament, अगर president बनता है, तो he has to leave that thing, that is from the day he becomes the president of India, he will cease to be the member of that particular house which he belongs to. He enjoys personal immunity on his official acts, यानि कि वो legally liable नहीं है अपने official acts के लिए. During his term of office, he is immune from any criminal proceedings also in respect of his personal acts and cannot be arrested or imprisoned. यानि कि criminal proceedings के लिए वो अपने tenure के दोरान arrest या imprison नहीं किया जा सकता. However, after given two months notice, civil proceedings can be instituted against him during his term of office in respect of his personal acts. पर उनके खिलाफ civil proceedings की जा सकती है in respect of his personal acts पर उसके लिए भी दो महीने का notice उनको देना पहले, आवशक है. So these are the conditions. Now we will move to the term. So the term of the president office is five years. But before five years, he can always resign by addressing the resignation letter to the vice president of India. और उसके लावो पांक से के बाद भी office को hold कर सकते है in case कि जो नए president है वो अब तक ना आये हूँ. The president of India is also eligible for re-election. यानि कि वो ही president जिसने जो अभी term के बाद दुबारा re-elect होने के लिए elections को लड़ सकता है. And the only re-elected president of India so far is Dr. Rajendra Prasad. और यही एक कारण है जिसके कारण से dominated members जो है वो पार्ट नहीं लेते elections में president के. Because it is the president who nominate members in both लोकसभा and as well as Raja Sabha. और अगर वो ही nominated members president के election में पार्ट लेंगे तो ऐसा हो सकता है कि president कुछ particular लोगों को ही nominate करे लोकसभा में भी और Raja Sabha में भी और वो जब अगला election हो तो हो सकता है कि वो जब recondest करे president दुबारा रिलेक्ट होने के लिए elections को तो वो जो nominated members से लोकसभा और Raja Sabha के जिनको उसी president ने पिछले term में nominate किया था वो उसको favorable vote करे. So to avoid such kind of situation there is a provision that nominated members of both लोकसभा Raja Sabha as well as Vidhan Sabha cannot take part in election of president. He can be removed by the process of impeachment and the impeachment is a quasi-judicial process. So the most important thing in this regard is that impeachment process it is applicable only for the president of India for other people like vice president it may be the chief justice of supreme court, judges of supreme court, judges of high court they are all removed not impeached only the president of India is impeached and impeachment is a quasi-judicial process. So impeachment can be done for the violation of the constitution whether term violation of constitution is not defined anywhere in the constitution. So impeachment procedure which should be signed by at least one-fourth of the members of the house यानि कि जिस्भी house में यानि कि राजेसभा या फि लोकसमें जिस्भी house में start कर रहे हैं impeachment की proceedings को एक impeachment charge जो signed होना चाहिए कम से कम one-fourth of the member of that house and a 14-days notice should be given to the president of India then the proceedings starts in that house and it should be passed by at least two-third of the total membership of that house और अगर two-third of the total membership of house पास कर देती है उस resolution को then the resolution goes to the next house and there the president has the right to appear and to be represented at such investigation यानि कि दूसरे house में जो president है वो appear होता है और defend करता है against the charges which was imposed on him और इसी कारण से इसको quasi-judicial process मेंने कहा था क्योंकि जो president है वो defend कर सकता है अपने आपको और appear हो सकता है that's why it is quasi-judicial but in case अगर दूसरा house भी इसको two-third of the total membership of house उसको पास कर देती है impeachment की proceedings को then the president stands removed from his office so far no president of India has been impeached and one important thing is that that the nominated members of Rajya Sabha and Lok Sabha takes part in the impeachment proceedings so nominated members of Rajya Sabha and Lok Sabha के वो पात नहीं लेते हैं in the election of the president but they take part in the impeachment of the president and also the elected members of the Svidhan Sabha यानि कि state legislative assembly takes part in the election of the president but they do not take part in the impeachment proceedings so this is all about the president तो बात करते हैं powers of president की तो पहले बात करते हैं उनकी executive powers की so the first thing is all the executive actions of the government are formally taken in his name यानि कि जो भी executive actions होंगे India के government के वो उनके नाम पे लिये जाते हैं यानि कि president के लिये जाते हैं the second most important function is he appoints the prime minister and the other ministers attorney general of India and also determines his remuneration he appoints the comptroller and auditor general of India chief election commissioner and the chairman and the members of the union public service commission the governors of the state the chairman and the members of the finance commission यानि कि prime minister council of ministers attorney general of India comptroller and auditor general of India chief election commissioner of India chairman and members of UPSC governor of the state chair and members of the finance commission all are appointed by the president the third function is he can seek any information relating to the administration of affairs of the union and proposals for legislation from the prime minister यानि कि वो कोई भी information ले सकते हैं relating to the administration from the prime minister the fourth function important objective function is कि अगर प्रेसिदें को इसा लगता है कि सम डिसीजर इस टेकन बाद प्राम इसा लगता हैं कि सम डिसीजर इस बाद प्राम मिनिस्टर र अन वन मिनिस्टर उन अनिमसली तो कह सते हैं prime minister को he can require the prime minister to submit for consideration of the council of ministers again 5th point is he can also appoint a commission to investigate into the conditions of STs and STs and other backward classes. He can also set up an interstate council to promote better relations among centre and state or interstate corporations. So, एक interstate council का बठन भी करवा सकते हैं promote करने कले better relations among centre and state or within among the states. He also directly administers the union territories through administrators appointed by him. Also, he can declare any area as scheduled area and has powers with respect to the administration of that scheduled area or a tribal area. So, these are the executive functions of the president. Now, we will move to the legislative powers of the president. First is, he summons or prorogues the parliament and dissolves the loksabha. ये कोशिन तो बहुत बार पूशा जाता है statement में प्रिलिम्स के दुरान. So, that president summons and prorogues the parliament and dissolves the loksabha. So, it is obviously true. तो यहाँ पर summons का मतलब है बुलाना. Prorogues का मतलब है स्थागित करना without, you know, dissolution and dissolving का मतलब है dissolve ही कर दिना लोksabha को. The second legislative function of the president is he summons a joint sitting of both the houses of the parliament. और joint sitting of parliament को भी जाने की president ही बुलाते हैं. The third one is he addresses the parliament at the commencement of the first session after each general election and the first session of each year. He also decides on matters of disqualification of members of the parliament in consultation with the election commission. यानि की जो president है वो decide करते हैं की किसी member को parliament के disqualify करना है या नहीं करना in consultation with the chief election commission. The most important legislative function or power of president is that his prior recommendation is necessary for particular bills to be introduced in the parliament. And those are money bill, financial bill, category 1. And financial bill category 2 does not require his recommendation for introduction but it requires his recommendation for its consideration. So, the recommendation of president is very important to introduce money bill, financial bill category 1 and for the consideration of financial bill category 2. So, we can take the examples of a bill involving the expenditure from the consolidated fund of India or for the alteration of boundaries of states or for a creation of new state. And the sixth is we can promulgate ordinances when the parliament is not in session which can be retrospective in nature and follows the same rules. So, these are the executive powers and the legislative powers of the president. Now, we move on to the financial powers of the president. Money bills can be introduced in the parliament only with his prior recommendation. Yani ki, joh money bill hai, woh without prior recommendation of resident joh hai, woh introduced nahi ho sakte hai parliament ke andar. He lays before the parliament the annual financial statement that is the union budget. no demand for grant can be made except on his recommendation. So, these are the financial powers of the president. The judicial powers of the president these are very important. The first is appointment of chief justice and the judges of supreme court and high court. Yani ki, president plays a very important role in the appointment of the judges of supreme court and high court as well as the chief justice of India. And under the article 72, the president has been empowered with pardoning powers. Thaum baat kertte hai pardoning powers of the president to isko throde detail me discuss kena zirururi hai. So, there are five types of pardoning power of president. Pardon, commutation, remission, respite and deprive. So, the first is pardon. Pardon ka mitlab hota hai no punishment yani ki, completely absolving the offender yani ki, puri tarah se maaf ker dhe na. So, if a person is supposed given a sentence for 10 years to isko puri tarah se maaf ker dhe na usko buri karvaa dhe na. So, that is called pardon complete absolation of sentence. So, commutation. Commutation is substitution of one form of punishment for a lighter form. Yani ki, ek punishment ko replace kar dhe na thodi light punishment se. For example, you can say from rigorous punishment to simple imprisonment. Rigorous punishment me kaam bhi karvaate hain imprisonment ke ilawa but in simple imprisonment you are only imprisonment. So, it is a commutation that is a change from harsher sentence to a lighter sentence. So, then is remission it means changing the quantum of punishment or it means reducing the period of sentence. For example, if a person is sentenced for 6 years of imprisonment after remission he is sentenced for only 4 years of imprisonment but the nature of the imprisonment remains the same that both is rigorous punishment. So, there is only a change in quantum of the sentence or the period of the sentence that will be remission. Then we will have respite. Respite means avoiding a lesser sentence in place of originally awarded sentence due to some special reason. For example, if a pregnant lady is imprisoned and he has a rigorous sentence so his sentence can be changed and respite will be there and his rigorous imprisonment will be turned into simple imprisonment on basis of special ground or a special reason that she is pregnant and he cannot carry on work. And the last is reprieve that is stay of the execution of a sentence especially that of a death for a temporary period to enable the convict to have a time to seek pardon or commutation from the president or a temporary to have a so that the president can give his reply full of phone or in special cases also for example there is a person who is awarded a death sentence but he is the sole bread earner of the family or he was a lot of a he of the president an important fact about the pardoning power of the president is that the president is the only constitutional authority who can pardon the death sentence कि वाज president हिया है जो pardon कर सकते हैं death sentence को अधर्वाइस गवानन की पास भी होती है pardoning power but he cannot pardon death sentence capital punishment can be powered only by the president और माली जी question आते है प्रेरिम्स में in which form of punishment remission is not possible so the answer will be death sentence and life imprisonment क्योंकि remission का मैंने आपको भी पताया था कि quantum of punishment कम करना यानि की 6 साल की सदर को 4 साल के लिए करना but in death sentence or in life imprisonment you cannot change the quantum of sentence you can only change the nature of the sentence but you cannot change the quantum of the sentence so therefore in death penalty or capital punishment punishment and in life imprisonment there can be no remission whatsoever so these are the pardoning powers of the president and judicial power of the president so we will move to diplomatic powers of the president the international treaties and the agreements are negotiated and concluded concluded on the behalf of the president subject to the approval of the parliament military powers president is the supreme commander of the defense forces of india apart from appointing the chiefs of the army the navy and the air force he can declare war or conclude peace subject to the approval of 360 so this is the emergency provisions we will discuss in a different lecture we will discuss all emergencies so now it is enough to know that the president has a special power during any of the emergency either it will be national emergency state emergency or the financial emergency next is the which is the veto power of the president the president has a veto power over the bills passed by the parliament so president has veto power over the bills passed by the parliament so president has a veto power over the bills passed by the president and it is one of the most important power of the president and it is under article 123 so article 123 ke under president kee paas eek ordinance making power hai but usko ordinance pass karne ke liye kuch conditions ka ho na fulfill ho na zhururi hai so most important condition ij と iamпод podcast o рек usko why do you know houses o再見 seashan istabh enqu fi ni kya men italiki kuhuit so president can make ordinance only if either both of the houses are not in session or only one house is in session if both the houses are in session then the president can not promulgate any ordinance और president ordinance तभी बनाता है कि उसको ऐसा लगे कि अब कोई ऐसी सिति आ चुकी है कि एक immediate action लेना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और जो president है वो ordinance के विल उनीजी subjects पर बना सकता है and it is also has same constitutional limitation as an act of the parliament यानि कि कोई भी ordinance जो president promulgate करता है it cannot violate or infringe any of the fundamental right और साथ ही जो president की power है ordinance making ये कोई discretionary power नहीं है so president has to follow the advice of the councilor of ministers चाहे वो promulgate करने के time पर हो चाहे वो withdraw करने के time हो ordinance but he has to follow the advice of the councilor of ministers and after the 44th amendment in 1978 there is a change that the satisfaction of the president के ordinance के time आ गया है ordinance बना से जुरूरी है इस बात की satisfaction जो है it is justiciable यानि की court of law में जाया जा सकता है इस बात को लेकर अगर president मैलाफ़ाइडी intention से ordinance को promulgate करे so this is all about the ordinance making power which is available in article 123 of the constitution types of veto और veto का मतलब क्या होता है तो जो bill pass होते हैं पार्लेमेंट में उसके regarding president के पास veto powers होती है veto का मतलब है एक तरह से ना करने की power जैसे कि UN General Assembly में UN Security Council में I mean जो 5P nation है permanent 5 countries है उनके पास veto power होती है तो यानि कि अगर उने ने मना कर दिया उनमें से एक कंट्री ने भी तो वो चीज नहीं होगी तो this is veto power तो there are 3 types of veto available to the president of India and the first one is absolute veto तो absolute veto का मतलब होता है कि president अगर मना कर दे अपने sign करने से bill को तो bill act नहीं बनता और bill वहीं खतम हो जाता है तो यह जो absolute veto है यह president normally जो exercise करता है that is when a bill is a private member bill तो there are 2 types of bill बेसिकली आपको पता होना चाहिए एक होता है private member bill और एक होता है government bill private member bill होता है जो कि कोई भी व्यक्ति apart from the council of ministers introduce करे अगर किसी bill को parliament में तो that will be called private member bill अगर जो bill है उसको introduce करे parliament में council of minister में से कोई तो that will be a government bill so any bill introduced by a member apart from the council of minister in a parliament is referred to as a private member bill तो absolute veto का मतलब होता है कि अगर president directly मना कर दे के हाम मैं इसको अपनी एक्षेन नहीं दूगा इस bill को और bill जो है वो वही पर खतम हो जाए तो it is normally exercised in two cases एक तो पहला case पता है मैंने आपको जब वो private member bill हो और जो दूसरा case होगा वो होगा कि in case the cabinet resigns after the passage of the bill from the parliament but before the accident of the president यानि कि अगर एक मानली जी की मोदी जी की सरकार है कोई bill इंटर्डूस किया government ने वो bill जो है पास हो गया parliament में पर उनके मतलब जो president है उस ताइम पे मानली जी की आप किसी को प्रेजिदेंट मानली जी जैसे की और की और वो रामनाज कुबिन जी को मना कर दे कि आप इस पर sign ना कीजिए तो in that case also absolute veto is exercised so these are the two normal cases in which absolute veto is exercised then we have suspensive veto suspensive veto का मतलब है कि अगर कोई भी bill parliament से पास होगा जो president के बाद extend के लिए जाता है तो president उसको दुबारा भेज सकते हैं reconsider करने के लिए but in case अगर same bill वापिस कर दिया जाए या फिक वो बिल में थोड़ी amendment करके वापिस कर दिया जाए तो president को उसके उपर sign करने ही पड़ते हैं the president cannot ask for another reconsideration even the same bill is passed without an amendment or with an amendment amendment की तब भी president को दुबारा sign करने ही पड़ेंगे और अगर amendment नहीं की तब भी sign करने ही पड़ेंगे but this power is not present with president in the case of money bill और इसका कारण क्या है जो money bill है वो introduced होते है parliament with the prior recommendation of the president so why would president send the bill for reconsideration again if the bill is introduced with his recommendation only so suspensive veto is not available in the case of money bill so this is absolute veto and now we have pocket veto pocket veto का मतलब है कि president के पास जब कोई bill आएगा parliament से pass होकर send के लिए तो president जो है वो ना ही उसको ना करते हैं ना ही उसको extend देते हैं और ना ही उसको reconsideration के लिए वापिस भेजते हैं पर वो उसको अपने पास रख लेते हैं indefinite period of time के लिए क्योंकि जो constitution of India है वो हमें कोई specific time period नहीं बताता जिसके अंदर ही president को उसको decision लेना हो तो इसको हम कहते हैं pocket veto जब कि president एक indefinite time के लिए एक bill को अपने पास रख ले और ना उसको pass करें ना उसको reject करें और ना ही उसको reconsideration के लिए भिजें One very important point is that that the president has no veto power in relation to the constitutional amendment bill अभी हम आगे इनी classes में types of bills करेंगे उसको मैं आपको एक पूरा table कराऊंगा तो उसके अंदर यही है कि constitutional amendment bill जो है उसके regarding president के पास कोई भी veto power नहीं है 24th constitutional amendment of 1971 made it obligatory for the president to give his assent to a constitutional amendment bill और इसमें एक और situation भी आती है article 201 के तहट under article 201 होता क्या है जो governor है किसी भी state का वो कोई भी bill passed by the state legislature उसको reserve कर सकता है president की advice के लिए या फिर consideration के लिए तो उसके से president के पास 3 option होते हैं या तो वो उस bill को accept कर ले या वो उस bill को withhold कर ले और अगर वो withhold कर लेता है तो वो bill वहीं कतम हो जाता है और तीसरा option president के पास होता है he can send the bill for the reconsideration of the state legislature in such case the bill if the bill is passed again by the state legislature then it is presented again to the president and again the president has choice that he may or may not accept the further recommendations इसका मतलब यह है कि article 201 की case में यह compulsory नहीं है president के उपर he is not bound by the reconsidered bill यानि कि state legislature का bill अगर governor is reserve किया तो president या तो उसको accept करेंगे या उसको reject करेंगे यानि कि withhold करेंगे या उसको reconsideration के लिए भेजेंगे पर यदि अगर same bill दुबारा president के बास आता है consent के लिए तो it is not compulsory for president to accept it he may again reject it and also he can not send for reconsideration a money bill in the article 201 also so these are the types of veto तो अब हम चलते हैं बात करेते हैं पार्लियमेंट के बारे में article 79 to article 122 in part 5 enumerates the organization, composition, duration, officers, procedures, privileges as well as the powers of the parliament so first thing is what does the parliament consist of parliament consists of three main things president, loksabha and rajasabha and Indian parliament is based on west ministerial form of parliamentary government in Britain यानि कि जो west ministerial form of parliamentary government है ब्रिटेन में उससे इस्पाया होकर हमने अपनी इंडियन parliamentary form of government को बनाया है तो इंडियन पार्लियमेंट के दो houses है rajasabha है, loksabha है उसके इलावा पार्लियमेंट के में president को भी आया जाता है और किसी बिलको law बने के लिए loksabha, rajasabha और president तीनों की approval चाहिए ही चाहिए होती है तो पहले बात करते हैं rajasabha की, rajasabha में maximum 250 members होते हैं जिसमें से 238 elected होते हैं और 12 जो हैं वो nominated होते हैं fourth schedule है जो constitution का it deals with the allocation of seats in rajasabha to the states and the union territories so presently 245 members हैं हमारी rajasabha में so maximum stand 250 है फिर presently 245 है और उसमें से 12 जो है वो nominated है and the rest is elected from 233 is elected from various states and union territories पहले बात करते हैं method of election की जो representation होती है states की rajasabha में are elected by the elected members of the state legislative assemblies in the by the following the method of the system of proportional representation by means of single transferable vote system यानि की वो ही STV जो की हम president के election में उसके उसी के थुरू state legislative assemblies में members को elect किया जाता है and the seats are allotted to the rajasabha on the basis of population that too of 1971 census and also only Delhi and Pudu Cheri have representation in the rajasabha only two UTs I mean की जो साथ उने टेरिटरी है इंडिया की उनमें से के विल दिली और Pudu Cheru ही ऐसी UTs हैं जिसकी representation है rajasabha में 12 members are nominated having special knowledge in the field of literature, art, science and social service आजकल इसका purview बढ़ चुका है और जैसे की सचिन दंदूलकर को भी nominate किया गया था as a member to the rajasabha it acts as a speed breaker इसका मतलब यह है कि मानली जी कोई बिल है जो लोकसभा में पास हो गया है तो basically जो लोकसभा में majority होती है जिसकी वही सरकार बनाता है तो कोई government bill introduce करती है तो उसको उतना criticism लोकसभा में नहीं मिलता in case अगर उसकी majority है लोकसभा में अच्छी जैसे कि presently BGP regime की एक बहुत अच्छी majority है लोकसभा में तो उनको bill पास कराने में लोकसभा में कोई दिकरत नहीं होती but in rajasabha BGP doesn't have a majority so rajasabha acts as a speed breaker क्योंकि उसके अंदर जो opposition है proper criticism करती है और जो बिल उनको अच्छा नहीं लगता जो बिल उनको लगता है के changes मांगते हैं changes जरूरी है जिस बिल में उस बिल को वो रोकती है and it hence act as a speed breaker then we have लोकसभा the maximum strength of लोकसभा is 552 530 from states 20 from union territories these are elected and 2 from Anglo-Indian community that is nominated by the president if he feels that there is no adequate representation of this community in the लोकसभा so in लोकसभा there is a direct election based on universal adult suffrage everyone who is above the age of 18 can vote in this election earlier the age was 21 but it was reduced to 18 with the 61st constitutional amendment of 1988 यह मैंने आखको पुरानी क्लास में बिताया था कि 61st constitutional amendment 1988 के बाद ही reduced की गई थी और इसके बाद ही election commission को multi-member body बिनाया केया था उसे पहली election commission के लिए लेकी member हुआ करता था but उसको gradually multi-member body बिनाकर team members वाली body बिना दिया गया था so every state is divided into territorial constitution for the conduction of the elections and जो दो nominated members का जो provision है actually 1960 तक ही operate होना था but via an amendment in the constitution that is 95th constitutional amendment of 2009 it was extended till 2020 तो इसलिए 2020 तक ये nominated members का जो provision है ये रहेगा और उसके बाद दुबारा decide होगा की एसको continue करना है या नहीं करना so this is all about composition of loksabha and as well as the rajasabha so 42nd amendment हुई थी 1976 में उसने froze कर दिया है territorial allocation of seats को loksabha में यानि 1976 की amendment के बाद 2000 तक कोई भी change नहीं होगा allocation of seats of two different states in loksabha और उसके बाद एक और amendment हुई 84th amendment 2002 और उसने उस 2000 वाले period को 2025 तक extend कर दिया तब 2025 तक कोई भी change नहीं हो सकता in the allocation of seats to the loksabha और उसके बाद एक और amendment हुई 87th amendment 2003 में उस amendment के तहत यह हुआ कि जो उन्होंने कहा कि allocation of seats to different states in loksabha उसको तक हमने 2025 तक वो कर दिया है कि यह change नहीं हो सकती but we can always change the boundaries of the territory यानि कि जो territorial consequences है हम की boundaries को हम इदर उदर कर सकते हैं within the state तो इसके लिए उन्होंने delimitation commission का अगठन हुआ और delimitation की गई on the basis of 2001 census and not 1991 census यह बहुत important point है कि 2001 के census के उपर delimitation की गई यानि कि जो territorial boundaries है consequences कि within the state उसको change किया गया बिना seats को change किये लोकसभवा में तो उसके लाब सेट्स आ रिजर्फ पर schedule caste and schedule tribes in our parliaments and with the 95th amendment of 2009 2020 तक इन seats को reserve किया गया and probably it will always extend and then we have the point territorial representation territorial representation का मतलब यह है कि हर member जो है legislature का हमारा he represents a particular geographical area जिसको हम constituency कहते हैं और जो candidate उस constituency पर में जोर्टी गेंड करता है he is elected as the part of legislature तो इंडिया यानि कि इंडियन parliamentary system follows territorial representation तो इंडिया यानि कि इंडियन parliamentary system follows territorial representation तो इंडिया आप रीड़ेजस्मेंट ना वीजर्टी तो दूरेशन फालिमेंट पहले बात करते है राजिसभा कि राजेसभा is a permanent body, जब से most important point देगी है कि राजेसभा is a permanent body, it never gets dissolved, one third of its member retire every second year, यानि कि one third member उसके every second year retire होते हैं और नहीं, one third member ही नहीं आते हैं, तो ऐसा क्यों है कि पहली बार हुआ कि पार्लिमेंट स्टार्ट हुआ और आजेसभा फॉर्म हुई, तो उसके इंतर तीन तरह के members चूज किये गए, by a lottery, and these types of members were for 2 years, 4 years and 6 years respectively, so after 2 years, one third of its member retired, and these were re-elected, and after 2 more years, one third again retired, जिनको 4 साल के लिए चुना गया, तो वो retire हुए, and again one third were re-elected, and after 2 more years, जो 6 साल के लिए elect हुए थे, a lot हुए थे, lottery से जीते थे, वो भी retire हो गए, और one third members को दुबारा elect किया गया, तो इस तरह से एक ऐसा system बन गया, कि one third of members retire every second year, and the term of office of a member of Rajasarabha is now 6 years, अब हर व्यक्ति जो Rajasarabha में elect होता है, उसकी terms होती है, वो 6 साल की होती है, and one third of its members retire every second year, and one of the most important point regarding the duration of Rajasarabha is that, the members are eligible for re-election, so they can be re-elected, they can be re-nominated, तो मानलीजे की जैसे सचिन से दूलकर है, उनको nominate किया गया था Rajasarabha में, और उनको ने मानलीजे अपने 6 साल का tenure खतम किया, और वो retire हो गए, तो he is eligible for re-nomination, और ऐसे ही कोई member है, राजेसभा के जो elect होए है, जैसे कि मुहनसिंग जी थे, वो राजेसभा के member हुआ करते हैं, तो वो retire होए, उसके बाद, वो दुबारा election के लिए eligible है, तो यह सा राजेसभा की duration के बारे में, अब आस करते हैं लोकसभा की, तो लोकसभा has a normal term of 5 years, in normal circumstances, a लोकसभा works for 5 years and gets automatically dissolved after 5 years, और जो लोकसभा है, उसको कभी भी president जो है, वो dissolve कर सकते हैं, और उनके पास power ही dissolve करने की लोकसभा को, it is not challengeable in any court, किसी भी court में, किसी भी court of law में इसको challenge नहीं गया जा सकता कि president ने क्यों लोकसभा को dissolve किया 5 साल से पहले, and apart from this, there is one special provision, that a लोकसभा can be extended during the emergency, so emergency के period के दुरान, लोकसभा को भाया law for a one year time, तो एक साल के लिए लोकसभा को extend किया जा सकता है during emergency, और ये एक साल को कितनी बार भी बार बार एक साल करके कर सकते हैं, तो मानिज जी कि 5 साल टर्म पूरा हुआ, emergency का time है, तो एक law pass किया कि हाँ, हम लोकसभा को एक साल के लिए बढ़ा रहे हैं, फिर एक साल के बार दुबारा law pass किया है, हम एक साल के लिए और बढ़ा रहे हैं, तो ऐसे 50 बार भी कर सकते हैं, बट जब emergency खतम हो जाएगी, emergency के खतम होने के 6 महीनी के अंदर ही लोकसभा का जो time है वो खतम हो जाएगा और इट कन नोट एक स्टेंड मोर, यह है दूरेशन ओ लोकसभा अस वेल अस राजयसभा, Now we will move to membership of parliament. So what are the qualifications to be a member of parliament? As per article 84 of the constitution, a person is qualified to be a member of parliament provided. He is a citizen of India. सब्सें बात बात भी है, he is a citizen of India. He has completed 30 years of age in case of राजयसभा and 25 years in case of लोकसभा. So islihe house of elders कहा जाता है राजयसभा को, क्योंकि राजयसभा में minimum age required is 30 years, while in the लोकसभा, the minimum age required is 25 years. And the third point is, पॉजेसी सच अधर qualification as may be prescribed in the, that behalf by or under any law made by the parliament. So this means that और वो सारी conditions भी लागो होंगी एक member बनने के लिए parliament पे, जो की parliament by law passed करता है. So basically this means that the representation of people act जो parliament ने पास किया हुए है 1951 में, उसके अंदर जो-जो qualifications मेंशिंग की गई है, उन qualification की base पर ही member बन सकते हैं, पार्लियमेंट के. और representation of people act जो है बहुत ही important act है इंडिया का, and it is explicitly mentioned in GS2 slavers of the mains paper. मेंश में representation of people act का एक अलग bullet point है, अगर आप slayvers को ध्यान से जेखेंगे, बहुत सारी कोजिस पूछे जाते हैं representation of people act से. So basically वैसे राजसभा को council of states भी कहा जाता है, और लोगसभा को house of people भी कहा जाता है, और राजसभा को council of states के अलावा house of elders भी कहा जाता है, यहाँ पर 30 years की age जो है, वो minimum required है, as compared to 25 years in case of लोगसभा, and nominated members जो हैं वो भी बहुत जाता है, राजसभा में as compared to लोगसभा, क्योंकि उसमें सिर्फ दो nominated members है from the Anglo-Indian community, while in राजसभा, you know, there can be nominations on the basis of special knowledge in literature, arts, science, social service, etc. तहीं बात ही membership of parliament के हम देखने के representation of people act 1951 क्या conditions हमें देता है, so the third condition above let the parliament to include other qualifications for member of parliament, in the representation of people act of 1951, these qualifications are as follows, तो जो पहली सबसे important condition है, वो यही है, कि only an elector can be elected, यह मेंस भी आप लिख सकते हैं, only an elector can be elected, इसका मतलब यह है कि वो व्यक्ती, जो vote करने के लिए eligible है, केवल वो ही व्यक्ती है, जो कि parliament के लिए, यह parliamentary constituency के लिए, election को contest कर सकता है, it means that the candidate must be registered, as a voter in a parliamentary constituency, and must be eligible to vote, if due to any reason, the person loses eligibility to vote, he would lose eligibility to contest also, इसका मतलब यह है कि वो व्यक्ती, जो eligible नहीं है, vote करने के लिए parliamentary constituency के लिए, elections के लिए, वो व्यक्ती, election को contest भी नहीं कर सकता, so for example, इसके अंदर दो cases लेते हैं हम, पहला case है कि मानली जी किसी को jail हुई हुई है, या फिर उसको jail के लावा मानली जी, lawful detention के अंदर है वो, so he cannot vote, and therefore he cannot also contest the election, but in the case of preventive detention, मैंने आपको बताया था article के अंदर, article 22 के अंदर मैंने आपको बताया था, कि दो तरह की detention होती है, punitive detention होती है और preventive detention होती है, तो जो preventive detention है अगर है, तो in that case, a person can vote, and a person can also contest for election, दूसरी condition basically clarification है, कि it is not necessary that a person should be registered as a voter, in the same constituency, this is applicable for both loksabha and rajasabha, इसका मतलब यह है, कि जिस constituency से आप voter registered है, ज़रूरी नहीं है कि आप जो है election भी उसी constituency से लड़े, ऐसा हो सकता है कि आप किसी constituency से आप registered है as a voter, and आप किसी और constituency से election लड़े, and this is applicable to both loksabha as well as rajasabha, a person from reserved category can only, only can contest election if the loksabha seat is reserved for these categories, however, an SCST person can contest election on an unreserved seat also, तो इसका मतलब बेसिकल यह है कि जो reserved seat से, SCST की, उसपर के वाइल SCST ही जो reserved लोग ही है, वो ही contest कर सकते हैं, पर जो SC और ST है, लेगन also contest election on unreserved seat, तो यह है main main बाते हैं, जो differentiation of people act में हमारे appearance point of view से important है, जान लेते हैं कि जो constitution के क्या provisions है, disqualification के regarding, तो जो हमारा constitution का article number है 102, 102 यह बहुत important article है, यह कहता है, article हमारा 102, a person shall be disqualified for being chosen as, and for being a member of either house of parliament, उसमें 5 condition उनने इस दी है, first, if he holds any office of profit under the government of India, or the government of any state, other than an office declared by parliament, by law not to disqualify its holder, यानि कि वो कोई office of profit नहीं ले सता है, under the union or the state, except some profits mentioned by the parliamentary law, second, if he is of unsound mind, and stands so declared by a competent court, यानि कि अगर वो unsound mind का है, और उसकोग कोट जो है ऐसा declare करती है, if he is an undischarged insolvent, fourth, if he is not a citizen of India, or has voluntarily acquired the citizenship of a foreign state, or is under any acknowledgement of allegiance or adherence to a foreign state, fifth, if he is so disqualified by, or under any law made by the parliament, तो इस्विर मैंने आपको पहली condition बिताई थी, कि वो office of profit नहीं hold कर सकता, state और union के अंडर, तो उसके अंदर वो union का minister होना, या state का minister होना, office of profit में नहीं include होते हैं, तो मैंने आपको 5 condition बिताई, office of profit, unsound mind, undischarged insolvent, citizen of India, and disqualified under any other law made by the parliament, तो any other law made by the parliament के अंदर, जो most important है, वो यही है, कि representation of people act, तो another important point is that, in case of any dispute regarding the disqualification on the above grounds, यानि कि जो मैंने आपको 5 grounds रताई, उन 5 grounds में disqualification जब होती है, that the president decisions in accordance with the opinion of the election commission shall be final, यानि कि जो president का decision होगा, अगर कोई dispute arise होता है, इन 5 तरह की disqualification की case में, तो जो president का decision है, on the basis of the opinion of the election commission shall be final, और यह बाज जो लिखी गई है, या article 103 में लिखी गई है, 102 आटिकल का जो clause 1 है, वो 5 तरह के हमें बताता है कि अगर कोई dispute arise होता है, इन 5 ग्राउंट से बेस पे जब कोई disqualification होती है, तो president का decision on the basis of the opinion of the election commission shall be final, और जो clause 2 है, it was inserted by the 52nd amendment of 1985, तो जो जो बहुत इंपोर्टन clause है, 52nd amendment 1985, and it says, if a person is disqualified under the 10th schedule, that is on the grounds of defection, तो एक anti-defection law add किया गया था हमारी constitution में, और जो 1985 में 52nd amendment हुई, उसने एक नया clause जोड़ा, article 102 में clause 2 जो कहता है, a person shall be disqualified for being a member of either house of parliament, if he is so disqualified under the 10th schedule, और 10th schedule के बारे में हम जानते हैं, on the ground of defection, so defection का मतलब क्या होता है, तो defection का मतलब यह होता है, कि आप जिस party की ticket पर, आप जीते election, और member बने parliament के, या फिर किसी state legislature के, अगर आप उसको voluntarily give up कर दो, तो it is known as defection, तो basically इसमें 3 के साते हैं, अगर person vote करे या abstain कर दे vote करने से, उस direction में जो उसको उसकी political party कहे, या यह कि उसकी political party कहते हैं, कि आपने इस चीज़ पर vote करना है, यह vote करना है, बट ही से इसके नहीं में तो opposite direction में जाऊँगा, तो it is known as defection, if an independently elected member joins any political party, it is also known as defection, कि माले जिए कोई independent candidate था, वो election लिटता है, पर जीतने के बाद, member of parliament बनने के बाद, वो किसी political party को join करता है, then it is also a defection, and if any nominated member joins any political party, after the expiry of six months, it is also covered under defection, और 1992 में Supreme Court ने कहा था, कि जो decision होगा, chairman का या फिर speaker का, इस regard में के anti-defection हुई है या नहीं हुई, it shall be subjected to judicial review, तो इसमें important point हमें पता यह चलता है, कि जो question of disqualification है, on the ground of defection, it is decided by the speaker of the Lok Sabha, और in the case of Rajya Sabha, it is decided by the chairman of the Rajya Sabha, and not by the president, the second ground is double membership, यानि कि representation of people act 1951, हमें यह पताता है कि double membership नहीं possible, यानि कि if a person is elected to both the houses of the parliament, he must intimate within 10 days, in which house he desires to serve, यानि कि वो Rajya Sabha लोक Sabha का इख़े member नहीं हो सकता, उसको बताना पड़ेगा कि हां वो कौन से house को चूज करना जाता है, इसके लावा वो किसी भी एक house में भी दो streets पर जीतेगा तो उसको एक ही streets चूज करनी पड़ेगी, अगर वो चूज ऐसा नहीं करता तो उसकी दोनों ही streets vacant हो जाएगी, and also if a sitting member of one house becomes a member of another house, then his street in the first house becomes automatically vacant, यानि कि माल लीजे कि भी राज्यसभा का member है, और वो लोकसभा में चुना जाता है, तो उसकी राज्यसभा की street आपने आप automatically vacant हो जाएगी, और उसके अलावा एक और बहुत important point ये भी है, कि Parliament जिसके अंदर आते हैं लोकसभा और राज्यसभा, state legislature में आते हैं विदान सभा और विदान परिशद, और विदान परिशद जो है, वो हर जगा नहीं होते, state legislative council, पर state legislative assemblies यानि कि विदान सभा हर जगा होती है, तो अब person can not be a member of both parliament and state legislature at same time, या तो वो उस time parliament की member होंगे, लोकसभा और राज्यसभा में से किसी एक के member होंगे, या फिर वो state legislature में से किसी एक के member होंगे, विदान सभा के member होंगे या विदान परिशद के member होंगे, तो इसके इंदर हमारी चार important बात आते हैं, double membership के अंदर, कि पहली बात आती है, कि अगर कोई व्यक्ति है, जो seat है, वो आपने आप vacant हो जाएगी, तीसरी बात यह, कि अगर कोई एक house में भी दो seat बर elect होता है, तो इसको पताना पड़ेगा कि वो कौनसी एक seat यूज़ करेगा, और आधर वाज उसकी दोनों ही seat ticket हो जाएगी, और तीसरी बात यह, कि state legislature और parliament के member ही कटे नहीं हो सकते है, तो these are the disqualification of based of double membership, अब तीसरा आता है resignation, resignation simple है, design member of parliament design कर सकते है, तो लोगसभा के जो member है वो design कर सकते है, जिठी लिकर, speaker of लोगसभा को, और जो राज़जभा के member हैं वो design कर सकते हैं, जिठी लिकर, chairman of राज़जभा को, तो it is resignation, and now we will talk about absence, इसका मतलब यह है कि a house can declare the seat of a member vacant if he is absent from all its meeting for a period of 60 days without its permission, यानि कि start thing से जादा, बिना किसी permission के, अगर कोई वेक्ती, परल्लेमेंट की proceedings में नहीं आता है, तो उसको absence के basis पर disqualify किया जा सबता है by the speaker of the लोगसभा और the chairman of the राज़जभा. अपार्ट रूम एट, अगर किसी का election जो है, वो वोइड कर दे कोई कोई कोट देकले, या ही is expelled by the house, और ही is elected to the office of president or vice president or the governor of the state, तो यह और सी ceases to be the member of that house, विच विच व्लोंग्स तू. मैंने आपको बताया था कि जब president अगर है, तो उसकी minimum qualification है, कि he must be eligible to be a member of लोगसभा, but in case अगर वो लोगसभा की member है, तो उनको लोगसभा की अपनी seat को छोड़ना पड़ेगा. Vice President के case में भी ऐसा ही होता है, because Vice President is the ex-official chairman of the Rajasabha, and governor के state में भी ऐसा ही होता है, कि उनको अपनी seat को छोड़ना पड़ता है. तो हमने बात की article 102 की, article 103 की और representation of people act की, और यह 4 qualification की criteria की, इसके लावा जो representation of people act है, वो 4 criteria हमें 5 criteria और देता है, that he must not have been found guilty of certain election offenses or corrupt practices in the election, यानि की corruption में involved ना हो और उसके लावा यानि की उसको अपने election expenses के बारे में पहले बताना अवशक है, उसका कोई interest नहीं होना चाहिए, government contracts, works या services में, और उसके लावा, he must not be punished or for preaching and practicing social crimes such as untouchability, daori and sati, वो किसी भी तरीके से untouchability, daori या sati में involved ना हो, और इसके कारण उसको सजा ना मिली हो, तो यह सारे criteria's जो हमें बताते हैं, disqualifications of members of parliament के बारे में, एक prelims point of view से बहुत important fact है, कि जो salary और allowances होती है, speaker की, लोकसभा की, और जो chairman है, राज़सभा की, they are determined by the parliament, but they are charged लोंदर consolidated fund of India, तो भी हम आगे तीन टाइप की फंड की बात करेंगी, consolidated fund of India, public account fund of India, and contingency fund of India की, पर जब तक हम इतना ज़रूरी है, कि जो salaries है, speaker of लोकसभा की, और chairman of राज़सभा की, they are charged on the consolidated fund of India, speaker of लोकसभा, तो speaker of लोकसभा is elected from amongst this member, यानि कि जो speaker है, वो elect किया जाता है, among the members of लोकसभा, यानि कि जितने भी लोकसभा की members में, उन्हीं में से एक को speaker choose किया जाता है, if the office falls vacant, then लोकसभा elects another member to fill the vacancy, अब किसी भी कालन से, अगर speaker का जो office है, वो vacant हो जाता है, तो लोकसभा जो है, वो among the members, अपने members में से ही किसी और को चुलेती है, the speaker. He ceases to be a speaker if he loses membership in लोकसभा, यानि कि जो speaker है, अगर वो लोकसभा का member नहीं रहता, तो वो साथ किसा speaker का office भी छोड़ देता है, छोड़ना पड़ता है उसको. So, he ceases to be the speaker if he loses a membership in लोकसभा. Apart from this, a speaker can be removed by a resolution passed by a majority of all the members of लोकसभा, but such resolution can be moved only after giving a 14 days advance notice. यानि कि जो speaker है, ये तो एक तो है कि लोकसभा का कर वो member नहीं रहता, तो अपने speaker की post से हड़ जाएगा, उसके लाबा उसको resignation दे सकता है अपना deputy speaker को, और उसके लाबा उसको remove भी किया जा सकता है, by a resolution passed by a majority of all the members of the लोकसभा, but only after a prior days notice of 14 days. So, ये है speaker के बारे में थोड़ी सी बात, और जो speaker का election होता है, उसकी जो date है, वो president fix करते हैं. And when the लोकसभा is dissolved, the speaker does not vacate his office and continues till the newly elected लोकसभा means. यानि कि जब लोकसभा dissolve होती है, तो जब तक नहीं लोकसभा नहीं आती, तब तक speaker अपने office को continue करते हैं. तो ये हमने बात की speaker of लोकसभा के बारे में. अब इनकी powers and functions के बारे में बात करते हैं. The first power is, he is the speaker, is the head of the लोकसभा. He is the guardian of powers and privileges of members, the house and its committee. He is the principal spokesman of the लोकसभा and his decision in parliamentary matters is always final. He derives his power from three sources, Constitution of India, parliamentary conventions and rules of procedure and conduct of business of लोकसभा. He has to maintain order and decorum in the लोकसभा. यानि कि अगर कोई भी member लोकसभा का discipline maintain नहीं करेगा या फिर परिशान करेगा या कोई ऐसी बात करेगा जो कि पार्लेमेंट की decorum को खराब करेगी. So it is the duty on the responsibility and the power of the speaker कि वो ऐसा ना होने दे. He is the final interpreter of the rules of procedure and conduct of business of लोकसभा and the parliamentary precedence. He also adjuns to लोकसभा in the case of absence of quorum. Quorum का क्या मतलब होता है? Quorum का मतलब होता है कि house को constitute करने के लिए किसी meeting को start होने के लिए एक particular quorum होता है जो maintain करना जरूरी है. एक particular membership होती है कि अगर इतने member present होंगे तभी quorum पूरा होगा और तभी parliament की meeting है वो continue होगी. So in India it is one tenth of the total strength of the house. तो मान लिजी कि मैंने आपको बताया था 445 members है लोकसभा में तो one tenth members का होना अविश्यक है quorum पूरा करने के लिए और उसी के बाद ही meeting start होगी house की. तो in case अगर quorum पूरा नहीं होता तो speaker जो है वो adjourn कर देते हैं house को. तो speaker है वो कभी भी vote नहीं करते हैं लोकसभा की किसी भी matter में पर in case अगर वोटिंग जो है वो equal हो for and against तो वो casting vote को अपने exercise करते हैं और उनका फिर vote decide करता है कि वो for में जाएगा या against में जाएगा पर वो first instance में कभी भी vote नहीं करते हैं. He also decides over the joint sitting of the two houses of parliament तो होता क्या है कि जो president है इंडिया के वो joint sitting को बलाते है in case of a deadlock between the राजिसभा and the लोकसभा. तो पांच तरह के बिल होता है मारे पास ordinary बिल, money bill, financial bill category 1, finance bill category 2 and constitutional amendment bill. So, जो money bill होता है और constitutional amendment bill होता है इन दो बिल के लावा हर तरह के बिल में there is a provision for joint sitting यानि कि कोई deadlock आ जाए राजिसभा और लोकसभा के बीच में कोई दोनों की विचार ना मिले तो president जो है वो joint sitting को बिला सकते हैं राजिसभा और लोकसभा की उस deadlock को resolve करने के लिए और उस joint sitting की meeting में हमेशा speakers जो है वो decide करेंगे Speaker decide करते हैं कि जो bill introduced हुआ है वो money bill है या नहीं और ये बहुत important बात है क्योंकि money bill को decide करना एक बहुत important चीज है क्योंकि राजिसभा का इसमें कोई say नहीं होता तो अगर speaker decide करता है कि कोई bill money bill है और action में वो money bill नहीं है तो basically वो bypass कर देता है bill राजिसभा को और अगर कोई arm bill है तो उसमें राजिसभा का भी agreement चाहिया होता है but in the case of money bill there is almost practically no say of राजिसभा then there is also provision of secret sitting जो leader of house होता है उसके कहने पर speaker एक secret sitting बुला सकता है जिसके अंदर कोई galleries विगारा में या lobbies में कोई भार का विक्ती नहीं बैठ सकता बिना speaker की permission के questions of disqualification of members मैंने last lecture में आपको बताया था anti-defection law के बारे में जो 10 schedule में mentioned है तो इस case में speaker decide करता है disqualification की question on the based of defection he is also the ex-officio chairman of the Indian parliamentary group जैने आपको बताया था ex-officio का मतलब वही मतलब है हाँ पर भी apply होता है so he is the ex-officio chairman of the Indian parliamentary group of the inter-parliamentary union he appoints the chairman of all the parliamentary committee of the loksabha and also supervises their functioning बहुत सारी committees है loksabha की parliamentary जैसे की public account committee, public estimate committee और एक prelim points of view से बहुत important question है कि committee on estimates होती है अब इसके बारे में पढ़ियेगा थोड़ा और एक होती है public account committee इसको मैं आगे cover भी कराऊंगा थोड़ा they are called the twin sisters in Indian parliamentary democracy so question आसकता है कि इन दो committee में से कौनसी committee है जिनको twin sisters का जाता है so committee on estimates है इन the public account committee so independence and impartiality की provisions को कैसे maintain किया है हमारे constitution स्पीकर के इसको बात करते है so he is provided with the security of tenure यानि कि उसको remove करने का बहुत मुश्किल तरीका है for doing इसका prior notice चाहिए और total majority, total जो stent है house की उसकी majority से voting चाहिए उसके लावे मैंने आपको बताया सब्सक्राइब के बारे में के एक act है 1953 का salaries and allowances of officers of parliament act जो कहता है कि जो speaker की salary है और जो chairman of the Rajasubha की salary है it is charged on the consolidated fund of India so it is not votable यानि कि जो parliament में annual vote के लिए वो नहीं होते है उसको annual vote नहीं किया जाता and these are fixed time to time by the parliament जो work and conduct of speaker in the parliament cannot be criticized he is also ranked 7th in the order of presidents इसका मतलब है कि he is equal to the chief justice of India जो order of president होता है उसमें president सबसे उपर आते हैं और इसका मतलब ये भी है कि वो prime minister और deputy minister के इलावा हर cabinet minister से उपर rank किया गया है उन्हें ये provision है जो independence and impartiality को maintain रखते हैं हमारे deputy speaker की अब बात करते हैं deputy speaker की तो he is also elected amongst the members of the लोगसभा यानि कि लोगसभा में इसे ही चुना जाता है deputy speaker को भी और deputy speaker को speaker की election के बात चुना जाता है और जो उसकी date of election है वो speaker ही decide करता है in case office falls vacant another election take place यानि कि अगर deputy speaker का किसी भी कारण से office जो है वो vacant हो जाता है तो एक और election हुआ किया जाता है जिसके तहत deputy speaker को चुना जाता है जो deputy speaker is not responsible to the speaker it is responsible to the house directly यानि कि जो deputy speaker है he is directly responsible to the house he presides when speaker is absent and मान लिजे कि joint sitting president ने भुलाई है deadlock को resolve करने के लिए और speaker अवेलेबल नहीं है तो then deputy speaker will preside over such joint sitting और deputy speaker के पास एक special privilege है कि जब भी उनको किसी भी parliamentary committee का member बनाया जाता है चाहिए वो कोई भी parliamentary committee हो then he automatically becomes the chairman of that parliamentary committee and both the speaker and deputy speaker while assuming their office do not subscribe to any separate oath or affirmation कोई भी उनको अलग से oath या affirmation लेनी की जूरुरत नहीं होती है and deputy speaker और speaker के दोनों के institution 1921 में under the government of India Act 1919 set up किये गए थे so it is all about deputy speaker but from speaker and deputy speaker there is also a panel of chairmen of log sabha that is nominated by the speaker from amongst the members यानि कि एक speaker होगा एक deputy speaker होगा उसके एलावा भी एक panel of chairmen को speaker जो है nominate करेंगे amongst the member of the log sabha यानि कि log sabha के अंदर से ही एक और group को speaker nominate करता है the panel of the chairman और वो तब decide करते है meeting के उपर in case speaker और deputy speaker दोनों ही absent हो but इसमें important point यह है but when the office of the speaker and deputy speaker is vacant these offices cannot preside यानि कि जो vacancy होगी speaker और deputy speaker के office में तब यह members नहीं preside करेंगी क्योंकि मैंने आखको बताया था कि जैसे ही कोई speaker या deputy speaker के office में vacancy होगी उससी time नया speaker या deputy speaker हम elect करेंगे but in case वो absent है कुछ time के लिए तो these members will preside पात करते हैं speaker pro term की मैंने आपको बताया था कि जो speaker होता है लोगसभा का वो continue करता है even after the dissolve होने के बाद भी लोगसभा के continue करता है अपने काम को जब तक नई लोगसभा इलेक नहीं होती बट जैसे ही पहली meeting होनी start होने से पहले ही लोगसभा की नहीं लोगसभा की पहली meeting start होने से पहले ही जो speaker है वो अपने office को vacate कर देता है तो उसके बाद speaker pro term का role start होता है तो speaker pro term is usually the senior most member of the लोगसभा and he is appointed by the president और वो जो पहली meeting होती है नहीं लोगसभा में उसको preside करते हैं and has the similar powers to the speaker in that circumstances तो उनका काम क्या होता है he presides over the first setting of the newly elected लोगसभा and the main purpose is that he administer the oath to all the new members of the लोगसभा and when the new speaker is elected the office ceases to exist यानि कि जो कहला speaker elect होगा जिस दिन speaker elect होगा उससी दिन उनका जो speaker pro term का office है वो आपने आप dissolve हो जाएगा और जो speaker pro term है वो ही election करवाते हैं speaker of the लोगसभा का एक concept है speaker pro term का उसके लावा है कुछ prelims के लिए facts देख लेते हैं important in 1921 Frederick White and Sachidana Sinha were appointed as the first speaker and the first deputy speaker respectively of the Central Legislative Assembly यानि कि अजादी से पहले Central Legislative Assembly के जो first speaker थे वो थे Frederick White and the first deputy speaker थे Sachidana Sinha and they were not elected, they were appointed in 1925 Vithal भाई J. Patel become the first Indian and the first elected speaker of the Central Legislative Assembly या पहले Indian थे और पहले elected speaker भी थे first speaker of the लोगसभा यानि कि लोगसभा आफ्टर अजादी जी वी मालवांकर या बहुत फेवरेट कुस्टन से examiner का, quizzes मे भी या फिर कोई भी competitive exam हो and the first deputy speaker of the लोगसभा is Ananthasayanam Ayangar पहले इस prelims की कुछ facts ही, आप याद रखेंगे तो आपको बहुत help रहेगी अब बात करते हम थोड़ी सी chairman of the राजिसभा की तो vice president is the ex-officio chairman of the राजिसभा, मैंने आपको पहले भी ex-officio chairman का मतलब बताया था कि that by virtue of holding one office if a person holds another office it is known as ex-officio chairman or ex-officio office when he acts as the president he do not act as the chairman of the राजिसभा vice president जब राजिसभा के chairman का काम करते हैं मिशा, पर जब वो act करते हैं as a president in case of vacancy in a president office or in case of absence of president तो उस case में, he do not act as the chairman of the राजिसभा but the deputy chairman of the राजिसभा will take all the functions and presides over the meetings of the राजिसभा अब फरक क्या है में जो speaker में है लोगसभा के speaker में और राजिसभा के chairman में that the राजिसभा chairman is not the member of the house but the speaker of the लोगसभा is always the member of the house और हमने तो यहां तक कहा था कि अगर लोगसभा का जो speaker है वो लोगसभा का member नहीं रहता तो he also ceases to be the speaker of the लोगसभा but there is nothing like that in the case of राजिसभा because the chairman of the राजिसभा is not the member of the राजिसभा His powers and functions are similar to the speaker of the लोगसभा in case of राजिसभा यानि कि वो similar functions पूरे करता है राजिसभा में जैसे कि speaker करता है इन लोगसभा जो राजिसभा के chairman होते हैं वो भी पहले instance में कभी वोट नहीं करते हैं but in case कि जो voting है equal हो जाती है तो he can also exercise the casting vote just like speaker of the लोगसभा के आन जो salary or allowances है राजिसभा के chairman के data to are charged on the consolidated fund of India and hence they are not liable to be vote in the parliament that is annual voting उत पर नहीं हो सकती है उसके अलावा जो chairman है राजिसभा के he can be removed from the office of the chairman of राजिसभा only if he is removed from the office of the vice president of India otherwise उनको ऐसे direct नहीं हटा सकते कि वो vice president रहे जाएं और chairman ना रहें अगर वो vice president की office से हटेंगे तब ही वो chairman of राजिसभा की office से भी हटेंगे उसके लावा अगर कभी भी जो vice president है वो president के functions को निभाएंगे तो वो chairman of राजिसभा के functions को नहीं निभाएंगे और उस period of time के लिए उनको salary, allowances and privileges मिलेंगी सारी वही जो कि president of India को मिलती है apart from that deputy chairman acts as the chairman of the राजिसभा when the office is vacant or when the vice president acts as the president or discharges the functions of the president तो यी सारी बात की हमने chairman of the राजिसभा के बारे में तो हम चलते हैं next slide पर leader of the house leader of the house कौन होता है leader of the house दो cases होते हैं तो basically there are two cases एक तो कि तब जब prime minister हमारे जो है वो लोगसभा के member हो और दूसरा कि तब जब prime minister हमारे राजिसभा के member हो तो जैसा कि आपको पता हो गया कि मनमोहन सिंह जो थे वो राजिसभा के member हुआ करते थे और वो इंडिया के prime minister थे और जो मोदी जी है वो लोगसभा के member है and he is also the prime minister of our country तो in case अगर लोगसभा के member है prime minister then he will be the leader of the house but in case अगर वो राजिसभा के member है तो he can't be the leader of the house तो वो क्या करेंगे कि वो राजिसभा के member है खोतो पर वो लोगसभा के किसी member को nominate करेंगे to function as the leader of the house and there is also a leader of the house in the राजिसभा तो he is a minister and a member of the राजिसभा और उनको nominate करते है prime minister कि आप राजिसभा के leader of the house है, so there are leader of the house in both Lok Sabha and Rajya Sabha and there are two cases for such, the next we have leader of the opposition, so leader of the opposition, he is the leader of the largest opposition party, पर उनके पास कम से कम one-tenth of the total strength of house की सीर्स होनी चाहिए, तो मान लिजे कि जो largest opposition party है, कि मान लिजे बीजेब एक्शन लड़ गई और जीत गई, और Congress जो है वो opposition में है, तो largest opposition party जो है वो Congress है, पर उनके पास कम से कब one-tenth of the total seats of the total strength of the house होनी चाहिए, तभी उनका जो leader है, he will be the leader of the opposition, और जो office है of the leader of the opposition, ये बहुत ही जादा important office है in the parliamentary system of government of India, जो parliamentary functioning of India है, ये बहुत ही जादा depend करती है, the house on the office of the leader of the opposition, because he is the person or he is the member of the parliament who provides the constructive criticism of the policies of the government and to provide an alternative government, यानि कि वो ही है जो criticize करेगा constructively कि ये policy गल्थ है, ये policy सही है, और साथ ही वो ही कहेगा कि आपकी बास majority नहीं है तो वो ही no confidence motion को भी pass करेगा और साथ ही एक alternative government को भी provide करेगा in case अगर majority नहीं है government के पास, तो जो leader of opposition है लोगसभा और राजयसमह में, उनको statutory recognition 1977 में by parliamentary law दी गई थी and they are also entitled to the salary, allowances and other facilities equivalent to that of cabinet minister, यानि कि 1977 में एक law pass के अधा parliament उसके दहर उनको statutory recognition दी गई office को of the leader of the opposition इन बोथ लोगसभा और साथ ही उनको salary allowances और other facilities भी दी गई which is equivalent to a rank of the cabinet minister and the last important thing we will talk about today is WIP, जो WIP है ये इसको कहीं भी mention नहीं किया गया है, it is based on the conventions of the parliamentary government, ये practices convention जो चलती आ रही है, उसके उपर based है, पर जो leader of opposition or leader of house है, they are mentioned clearly in the rules of the house and parliamentary statute respectively, यानि कि जो leader of the house है, it is mentioned in the rules of the house and parliamentary statute के नदे leader of the opposition को mention किया गया है, बर जो WIP है, it is a convention based thing and it is not mentioning anywhere, तो जो WIP है, basically ये maintain करता है, ये ensure करता है कि जो political parties है, जो उनकी सदस्या है, they are attending the parliament, apart from that, they are in the favor of the policies of the political party which they belong to, और साथ ही अपने members के behavior को regulate भी करता है, तो जो members है political parties के, they are supposed to follow the directives given by the WIP, और अगर वो ऐसा नहीं करते तो उनके खिलाफ जो है disciplinary action को लिया जा सकता है, तो generally they follow the WIP, because it can be very problematic for them in case अगर वो WIP को follow नहीं करते हैं, तो sessions of parliament के बारे में बात करते हैं, तो पहले बात करेंगे summoning की, तो जैसा कि मैंने आपको president के legislative functions की time पर पिताया था कि summon का मतलब है भूलाना, and the president has the power to summon both the houses of the parliament, but important point यहां पर जो है वो यह है कि there can not be a gap of more than six months in between the two sessions of parliament, तो इस बात को समझने से पहले हमें एक चीज को जाना ज़रूरी है कि session का मतलब क्या होता है, तो जो session word है उसका मतलब यह होता है कि जो first sitting होती है किसी भी house की, उसकी sitting से लेकर till prorogation या फिर solution तक का जो time होता है उसको हम session कहते है, and there are three sessions of parliament mainly, एक होता है budget session February से May की बीच में, एक होता है monsoon session July से September की बीच में, और एक होता है winter session November to December, तो आपने एक बारे में भी कारों में बहुत बार सुना होगा इन sessions के बारे में, और आप ये भी सुना होगा शायद कि जो winter session था इस बार काफी delayed हो गया था, and जैसे कि मैंने आपको बताया November से December होता है वर it started I think in January, तो उसको कहते है हम session, और इसमें कौर important time आती है उसको कहते है recess, तो recess का मतलब होता है कि prorogation जब होती है किसी भी house की उस time से लेके जब तक वो दुबारा reassemble होता है उस time को हम कहते है recess, तो जो basically हमारा जो session होता है parliament का वो चार तरह से spend किया जा सकता है, एक होता है adjournment और एक होता है adjournment signed die, एक होता है prorogation और एक होता है dissolution, तो पहले जा लेते हैं एजर्मेंट का क्या मतलब होता है जो एजर्मेंट की पावर होती है ये प्रिसाइडिंग आफिसर के पास होती है तो माल लिजे कि लोग सभा चल रही है उसके presiding officer speaker है तो जो speaker है वो house को adjourn कर सकते हैं एक specified time के लिए और वो बताएंगे कि किते time के लिए जो है हमने adjourn किया है अपने house को चाहे वो आज में हो चाहे वो days में हो चाहे वो weeks में हो और दूसरा होता है adjournment signed आए वो भी हमारा presiding officer ही करते हैं और उसका मतलब होता है कि जब हम किसी indefinite period of time के लिए जो speaker होते है माल दिजे लोग सभा के या presiding officer chairman होगे राजय सभा के जब किसी भी indefinite time के लिए बीना यह पिता है कि कब reassembly होगी अगर वो adjournment करते हैं तो उसको गहते हैं adjournment signed die तो यह होगे पहले जो message suspension of session के adjournment and adjournment signed die then we have prorogation prorogation की जो power है वो हमारे president के पास available है under article 85 under article 85 तो इस power के तहर जो है president किसी भी house को prorogate कर सकते हैं and जो prorogation है it can be during the session or whether parliament is not in session also तो यह बात होगी prorogation की और अब बात करते हैं dissolution की यह चौसा method है suspend करने का parliament को I am in parliament के session को तो जो dissolution होती है वो पहली जाना जुरूरी है जैसा कि मैंने आपको बताया था कि राजर सबा जो है वो एक permanent body है और जो लोग सबा है के वल वो ही dissolution dissolve की जा सकती है जो राजर सबा है उसको dissolve नहीं किया जा सकता because राजर सबा है is a permanent house so dissolution के वल होती है लोग सबा की तो जो dissolution होती है dissolution life ही खतम कर देती है house की और एक नए election होते हैं नए general election होते हैं उसके बाद ही जो लोग सबा है दुबारा constitute की जाती है तो अब जानते हैं कि dissolution किन-किन cases में होती है तो पहले तो होती है एक automatic dissolution तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि लोग सबा का जो tenure है that is for five years तो जब लोग सबा का tenure खतम होगा तो it will automatically be dissolved और जो दूसरा case है जब लोग सबा dissolve होती है वो वो case है जब प्रेजिडेंट चाते हैं और प्रेजिडेंट और करते हैं कि हाँ लोग सबा को dissolve कर दिया जाए पर यह जो है प्रेजिडेंट जो है उनको advice देते हैं council of ministers और council of minister के कहने पर ही प्रेजिडेंट जो है वो लोग सबा को dissolve करते हैं हाला कि इसमें एक और कंडिशन हो सकती है कि माल लेजिए कि अगर प्रेजिडेंट को ऐसा लगता है कि there is no confidence and no confidence motion हो और सरकार अपनी majority को प्रूव ना कर सके और साथ ही ऐसा situation हो कि किसी और की भी majority ना बन रही हो तो उस case के अंदर भी जो प्रेजिडेंट है हमारे वो लोग सब कर सकते हैं जो सबस्के इंपोर्टन पॉइंट के dissolution के regarding वो यह है कि जो भी बिल्स होते हैं motions होते हैं resolutions होते हैं notices होते हैं petitions होते हैं जो pending होते हैं before the committee they all lapse with the dissolution of लोगसभा जब लोगसभा डिजॉल्व होगी तो वो सारे बिल्स, मोशिंस, रेजूलुशन, नोटिस या फिर पेडिशन पेंडिंग विफोर दॉर कमिटी दे आल विलाप्स pahle जाया जिए है कि कहनने सब्स्स रख सब्सकतं सब्सक्राइब जब डrut ईशनक्राइब करते बिल अधर से राज as बड़्स, वह फैर ब on theância सब्सक्राइब, जब नई लोगसभा हों जाएगे उसके और एक ऐसा बिल की पास हो गया था लोकसभा में और राज्यसभा में भेजा गया था अप्रूवल के लिए वो भी लैप्स हो जाएगा और जब नहीं लोकसभा बनेगी तो इन सब बिल्स को बिल्कुल फ्रेश नए नए रूट से लाना होगा पर चार एक्षेप्शन से इसकी उसको जा लेते हैं पहले तो जो पहली एक्षेप्शन है वो यह है कि इन केस कि कोई ऐसा बिल था हमारे पास जिसको दोनों ही हाउसे इसमें भी पास नहीं किया था और और एक डेड़्ड लेट हो गया था और प्रेजिदेट ने उसकी केस में एक जwijnक सिटिंग भूलानीजी की बात कि थी तो उसकी में जो वह बिल होगा वह लाप्स नहीं होगा दूसरा केस है इसकी अंदर कि जब एक बिल है वो कि दोनों ही हाउसे ने पास कर दिया था पर प्रेजिडेंट ने उसको अभी एक्सेंट नहीं दिया था तो उस केस के अंदर भी जो बिल होगा वो लैप्स नहीं होगा तीसरे केस में कोई ऐसा बिल जो कि राजे सबर में अभी पेंडिंग हो और लोग सब अब तक पहुंचा ही ना हो तो वो बिल जो होगा वो भी अभी लैप्स नहीं होगा And also the last case is कोई ऐसा बिल जो कि दोनों हाउसेज ने पास्नों कर दिया था पर उसको जो प्रेजिडेंट के पास भेजा गया एक्सेंट के लिए तो President ने अपनी Suspensive Veto का इस्तमाल करते हुए उस बिल को वापिस भेज दिया Reconsideration के लिए तो जो ऐसा भी होगा उसको भी Lats नहीं करेंगे हम तो Basically दे रहा है Four Exceptions to this तो ये चार चीजें हो गई जिनके इस तरह से हम Suspend कर सकते हैं Parliament की Sitting को तो इसमें में फराख क्या है जो Adjournment है It Terminates a Sitting, Prorogation Terminates a Session and Disolution Terminates the Life of a House तो जो Disolution होती है वो केवल और केवल लोगसभा की होती है Not of Rajasabha तो आगे बात करते हैं कोरम की तो जैसा कि मैंने आपको प्रिविस लेसिस में बताया था कि कोरम का क्या मतलब होता है तो कोरम का मतलब होता है कि minimum number of attendance जो required है किसी भी session को काम करने के लिए और हमारा समीधान कहता है 110 110 members का होना present है including the presiding officer तो उसे हम अंदादा लगा सकते हैं 55 members यानि की लोगसभा में होने आवश्यक है और 25 members होने आवश्यक है इन राजसभा तो अगली बात करते हैं voting in the house की तो जो भी matters आते हैं पार्लेमेंट में चाहे वो लोगसभा में आये चाहे वो राजसभा में आये तो उनको हम decide करते हैं by the help of voting और जो majority vote होता है उसको support किया जाता है पर इसके अंदर भी अलग-अलग cases होते हैं special majority, absolute majority, etc. वो अलग-अलग cases में हम देखेंगे and जो speaker होता है यानि की presiding officer होता है चाह speaker हो चाहे chairman हो वो पहले instance में voting नहीं करते हैं in case अगर दोनों case में दोनों side के equal votes हो तो जो हमारे presiding officer होते हैं वो अपना casting vote exercise करते हैं अगली बात करते हैं language in the parliament में यानि की parliament में council language चलती है तो जो हमारा सभिषान है वो कहता है कि जो हिंदी और English are the languages to transact business in the parliament बट जो हमारे presiding officer है speaker, chairman या job use time presiding officer है वो allow कर सकते हैं वो permission दे सकते हैं किसी एक particular member को कि आप अपनी mother tongue में बात कर सकते हैं तो ये बात की हमने sessions of parliament की अब जलते हैं next slide पर rights of ministers पर तो ministers जो होते हैं they can participate in the proceedings of the house on which he is not a member also तो basically ministers होते हैं तो ministers जो हैं वो जरूरी नहीं है कि किसी भी house के member हो तो कुछ केसी ऐसे भी होते हैं कि दोनों houses की member नहीं होते हैं minister but they have to become a member of at least one they have to become a member of one house within the six months तो उन्छे महिनों के दुरान किसी भी house की setting में बैठ सकते हैं but they are not entitled to vote and they can also sit in the joint setting of joint setting of the parliament and also any committee of the parliament of which they are member but they are not entitled to vote और उसकी शे महिनी के अंदर अंदर जब वो किसी एक particular house के member बन जाएंगे so they are entitled to vote in that house and दूसरे house के अंदर वो बिना voting के rights के अभी भी बैठ सकते हैं और उसके लावे जो attorney general of India होता है he is the first law officer of India he is also entitled to sit and participate in the proceedings of any house also the joint sitting but he is also not entitled to vote a minister who is not a member of either house can participate in the proceedings of both the houses and a person can remain a minister for six months without being member of either house or parliament पर उन छे महिनों के अंदर अंदर उसको किसी ना किसी एक house का member बना ज़रूरी है otherwise उन मिनिस्टर भी नहीं रहेंगे तो ये बात की हमने right of ministers की अब चलते है next slide पर parliamentary proceedings पर question R and 0 R तो जो question R होता है तो जो question R है वो पहला जो घंटा होता है parliamentary proceedings का it is meant for question R and उसके अंदर जो members है ministers है उनको जो members of parliament है बाकी questions पूचते हैं और जो questions है वो तीन तरह की होते हैं start questions होते हैं unstart questions होते हैं और short notice short notice question होते हैं तो जो start questions होते हैं they are oral questions और उनका answer overall देना होता है minister को so they can be supplementary questions यानि कि एक question पूचा तो उसको follow up questions कर सकते हैं क्योंकि उसका answer oral होता है जो unstart questions होते हैं उसका answer return होता है so they can be no follow questions यानि कि supplementary questions नहीं पूचा जा सकते और जो तीसरा होता है short notice questions उसके लिए कम सिक्तम 10 दिन का notice देना ज़रूरी है तो यह होता है question r और यह parliamentary proceedings का important part है और questions आसके immediately बात होता है zero r तो zero r जो है rules of procedure में mentioned नहीं है और यह Indian innovation है in the parliamentary proceedings of the country और जो zero r होता है उसके अंदर जो members of parliament है बिना किसी notice के certain issues को raise करते हैं और यह तब तक चलता है जब तक कि उस दिन का जो agenda है particular जो कि speaker ने या फिर chairman ने तेह किया है जब तक वो start नहीं होता तब तक zero r जलता है and it is a very important thing because यह एक Indian innovation है पहली बात तो parliamentary proceedings में और दूसरी बात यह help करती है members को वो matters raise करने के लिए जिनके लिए कोई prior notice नहीं दिया गया है जो कि initiate करता है कोई भी member parliament का ताकि कोई action हो सके और अलग-अलग opinions जो है उसको देखते हुए जो motions पर उसको accept किया जाता है या फिर reject किया जाता है और इस बात में हमने एक और important बात देखी that with the permission of the presiding officer यानि कि कोई भी motion pass करने के लिए जो deciding officer है उसकी permission होना ज़रूरी है तो जो motions होते है various या तो वो council of ministers initiate करते है या फिर private members initiate करते हैं जो कि council of minister का part नहीं होते तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि दो तरह के bills होते हैं government bills होते है private bills होते है और उसमें जो major difference है यही होता है कि जो government bill होते है वो कोई ना कोई council of minister initiate करते है और जो भी private bill होते है तो council of minister के लावब कोई भी और member of parliament कोई bill initiate करता है तो उसको हम कहते हैं private member bill तो बात करते हैं various types of motions की तो पहले बात करते हैं substantive motion की substantive motion का मतलब होता है self-contained independent proposal dealing with a very important matter जैसे कि कोई impeachment of president या फिर removal of chief election commissioner यानि कि self-contained independent proposal होती है जो कि बहुत ही important matter होता है जिसमे उसे हम कहते हैं substantive motion फिर बात करते हैं हम substitute motion की तो substitute motion एक ऐसा motion होता है जो कि और उसके बात जो अगर substitute motion को accept कर लिया जाएगा तो that will supersede the original motion तो this will be substitute motion फिर बात करते हैं subsidiary motion की तो जो subsidiary motion होता है that is always in the reference with the original motion ये कभी independently नहीं खड़ा होता और जो subsidiary motion होता है इसके आगे तीन भागों में बाटा गया है एक होता है ancillary motion एक होता है superseding motion और एक होता है amendment अब जानने तेन तीनों के बारे में तो पहले बात करते है subsidiary motion यानि की उसका पहला पाट ancillary motion ancillary motions का मतलब होता है that they are used as a regular way of proceeding with various kinds of business यानि कि वो regular business को conduct करने के लिए use किये जाते हैं फिर बात करते हैं superseding motions की there are motions which though independent in form are moved in the course of debate on another question and to seek to supersede that question यानि कि वहाँ कोई और question debate चल रहे है उस पर तो एक superseding motion पास किया जा सकता है और अगर वो accept होता है that will supersede the earlier question फिर बात करते हैं amendment की उसका मतलब होता है कि basically वो जो try करती है कि जो original motion चल रहा है उसके किसी एक part को amend करने की कोशिश करती है कि जो भी motion चल रहा है वो वैसा ही चलेगा पर उसको एक particular part है उसको modify कर जाएगा या amend कर जाएगा फिर बात करते है closer motion की closer motion is a motion moved by a member to cut short the debate on a matter before the house यानि की कोई debate चल रही है उसको cut short करने के लिए उसको cut short करने के लिए closer motion pass किया जाता है by a member of the house और अगर ये motion जो है वो pass हो जाता है उसको approve कर लिया जाता है तो जो भी debate चल रही होती है house में उसको उसी time बन करकर साथ की साथ उसको voting शुरू कर दिया जाती है यानि की जो debate है उसको cut short कर दिया जाता है और अगर आप जानेंगे तो closer motion जो है वो भी आगे further types का होता है चार types का होता है एक होता है simple closer दूसरा होता है closer by compartments फिर तीसरा होता है kangaroo closer and the last one is gullotine closer तो जो simple closer होता है उसका मतलब होता है कि जब जो भी matter है discussion का उसको sufficiently discuss कर लिया गया है और अब इसका time आ गया है कि अब इस पर vote किया जाए तो उसको कहते हैं simple closer फिर बाग करते हैं closure by compartments की तो कोई अगर बहुत lengthy will है माल लीजे तो उसको different compartments में divide कर दिया जाता है और एक particular compartment को as a whole discuss किया जाता है and then finally पूरे bill पर voting की जाती है एक होता है kangaroo closer उसका मतलब होता है कि only important clauses are taken up for the debate and voting और जो intervening clauses होती है उसको माल ली आ जाता है कि automatically they are passed and bulletin closure का मतलब है कि कुछ clauses जो हैं वो discuss हो चुके होते हैं पर due to time positivity time के कमी होने के कारण उस पूरे को voting कर दी जाती है क्यूंकि जो undiscuss clauses होते हैं उसको discuss करने का time नहीं होता तो यह हो गया closure motion अब बात करते हैं बहुत important motion है वो है privilege motion इसका मतलब होता है कि अगर कोई minister जो है वो कोई distorted या wrong facts देता है या फिर breach करता है ministerial privilege की तो उसके खिलाफ privilege motion पास किया जाता है and its purpose is to censor the concerned minister फिर आता है calling attention motion calling attention motion का मतलब होता है यह call करता है attention of a particular minister of very important matter या फिर publicly very important कोई matter हो उस पर किसी particular minister की statement लेने के लिए या फिर उसके intention को जड्रॉ करने के लिए इस motion को पास किया जाता है and it is an Indian innovation in the parliamentary form of government and it was introduced since 1954 in India so this is calling attention motion now we have adjournment motion adjournment motion को पास करने के लिए कम से कम 50 members की जो है required होती है accent या जानि की support जरूरी होती है 50 members की कम से कम और यह बहुत ही urgent public important जो matter होता है उसको raise करने के लिए पास किया जाता है and फिर उस issue को discuss किया जाता है बागी सब issues के उपर तो यह होगे different types of motion substantive, substitute, subsidiary subsidiary मैंने आपको बताया आगे भी 3 तरह के होते हैं अंसिलरी, superseding, amendment फिर बात करते हैं closer motion की closer motion चार्तरा के होते हैं simple closure, closure by compartments, kangaroo closure guillotine closure then we have privilege motion, calling attention motion adjournment motion अब बात करते हैं no confidence motion की तो जो no confidence motion होता है वो हमेशा opposition पास करती है और कम से कम 50 members की support इसको पास करने के लिए भी required होती है और यह जो है, यह दिखाना चाहती है कि सरकार जो है, उसकी majority नहीं है अब लोगसभा में और अगर उसकी majority नहीं है लोगसभा में तो लोगसभा शुट बी dissolved और यह article 75 जो हमारा constitution का वो कहता है that the council of ministers shall be collectively responsible to the लोगसभा तो यह इस article को uphold करती है कि अगर confidence नहीं है, अगर majority नहीं है लोगसभा में government की तो उसको dissolve कर देना चाहिए फिर आता है motion of thanks जो motion of thanks होता है, यह president के लिए pass किया जाता है, जब जब president address करता है parliament को after each general election and the first session of every fiscal year addressed by the president और in case अगर motion of thanks जो हो pass नहीं होता है, तो इसका मतलब होता है कि सरकार की majority अब नहीं रही है और वो एक तरह से no confidence motion की रूप में साबित होता है फिर no day yet named motion यह कैसा motion होता है कि जो speaker admit तो कर लेता है पर वो यह नहीं बताता है कि यह कौन सी date को discuss किया जाएगा तो उसको कहते हैं no day yet named motion फिर अगला आता है point of order यह जो motion है, यह cable opposition ही हमेशा initiate करती है और it is a special provision यह बहुत rare use होता है और यह cable tab use होता है तो जब सरकार जो power में होती है वो अपनी मनमर्जी चलाती है और जो rules है, जो procedure है उसको follow नहीं किया जाता है तो अगर कोई matter जो है वो बहुत ही important है public importance का है तो speaker उसको half an hour allot कर देता है हफते में 3 दिन के लिए और उस half an hour में 3 दिन उसको discuss किया जाता है फिर बात कहते हैं short duration discussion की इसको 2 hour discussion भी का जाता है क्योंकि जो time इसके लिए allot किया जाता है short duration discussion के लिए ये 2 खंटक से जादा नहीं हो सकता तो इसको कहते हैं short duration discussion और इन 1953 से इंडिन constitution और इंडिन parliamentary form of government में मौझूद है तो बात करते हैं resolutions की तो 3 तरह की resolution होती है private member resolution, government resolution और statutory resolution तो basically जो resolution होता उसका मतलब क्या होता है उसका मतलब यही होता है कि आप resolution पास करते हैं अलग-अलग members parliament के to initiate a proceedings on a publicly important matter तो private member resolution अगर council of ministers के इलावा कोई भी member of parliament initiate करता है कोई resolution उसका कहते है private member resolution अगर council of ministers का कोई member जो है वो अगर initiate करता है resolution तो उसका कहते है government resolution और जो statutory resolution है या तो गौर्मेंट का member या तो वो councilor minister का member initiate करेगा या फिर उसे private member भी initiate कर सकता है और वो हमेशा किसी particular provision of an act of parliament या फिर एक particular provision of the constitution के उपर ही initiate किया जाता है तो ये तीन तरह की resolution होती है और इसमें सबसे important fact है ये है कि जो सारे motions होते हैं वो ज़रूरी नहीं वोट किया जाए पर जितनी भी resolutions होती है उन सब पर हमेशा बोट किया जाता है मैंने इसको एक बहुत जी simple form में एक tabular form में पांचों तरह की bills को बना दिया है और आप प्लीज इसको note कर लीजेगा वीडियो को pause करकर क्योंकि ये आपको बहुत ही जादा helpful रहेगा तो ये है वो table इसके अंदर पांस तरह की bill की बात की है मैंने ordinary bill money bill financial bill of category 1 financial bill category 2 and constitutional amendment bill तो पहले इंग bill को start करने से पहले हम ये जान लेते हैं कि कौन से bill की बात कौन से article में की गई है तो जो ordinary bill है it is not separately mentioned in the constitution money bill article 110 ये आप note कह लीजे कहीं article 110 financial bill category 1 article 117 clause 1 financial bill category 2 article 117 clause 3 and constitutional amendment bill defined in article 368 ऐसा वीडियो को पॉस करकर दुबारा सुन सकते हैं मैं फिर भी एक बार पीट कर देता हूं money bill is article 110 financial bill category 1 article 117 clause 1 financial bill category 2 article 117 clause 3 and constitutional amendment bill article 368 तो पहले जानते हैं सबका मतलब क्या है तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते है money bill से कि money bill कौन सा bill होता है money bill is the bill which contains provisions provisions mentioned in article 110 यानि कि ये वो बिस है article 110 define करता है कि कौन सा bill money bill होता है और इसके अंदर जो main main provision mentioned किये गए मैं वह आपको समझा देता हूं एक बार तो पहला provision है the imposition, abolition, remission, alteration और regulation of any tax यानि कि tax related second is the regulation of the borrowing of money by the union government borrowing से related third the custody of the consolidated fund of India or the contingency fund of India the payment of money into or withdrawal of money from any such fund fourth the appropriation of money out of the consolidated fund of India fifth declaration of any expenditure charge on the consolidated fund of India or increasing the amount of any such expenditure and the last the receipt of money on account of the consolidated fund of India or the public account of India or the custody or issue of such money or the audit of the accounts of the union or state तो ये 6 conditions इसको लर्ण करने के आई धिन्क जरुरत नहीं है पर आप सोड़ा से जान लेजे कि ये तो article 110 है इसके अंदर ये main condition mentioned है और ये condition decide करते है कि कौन सा bill money bill होगा और कौन सा नहीं तो अप मारे दिमाग में question आता है कि कौन decide करेगा कि money bill है या नहीं तो जैसा कि मैंने आपको speaker के time पर पताया था कि जो powers of speaker में कि speaker is the person who decides a bill is money bill or not और इसमें बहुत important point ये भी है कि the decision of the speaker in this regard is always final यानि कि speaker ने जो कह दिया वो ही final है अगर speaker कहता है कि ये money bill है तो his decision will always be final and it can not be challenged तो बात करते हैं भी financial bills कौन से है category 1 और category 2 तो पहले जालने कि जो financial bills होते हैं ये वो bills होते हैं जो कि article 110 के provision को तो include करते हैं but there are some other provisions also यानि कि article 110 के provisions तो है ही पर उसके अलावा कुछ और provisions भी है और साथ ही इनको speaker ने money bill को money bill term नहीं किया है तो माले जाए जोसे financial bill category 1 category 2 या फिर financial bill है और money bill नहीं है but provision जो है article 110 के भी है और साथ में कुछ extra provisions भी है तो that will be financial bills अब बात करते हैं category 1 और category 2 की तो जो category 1 है it contains those bills which has matters related to taxation but it is not termed as money bill by the speaker of the law तो ये होंगे financial bill category 1 और जो financial bill category 2 है those are those bills that are related to the expenditure of the government और expenditure from the consolidated fund of India but these are not termed as money bill by the speaker of the law तो ये होंगे money bill financial bill category 1 financial bill category 2 और हम बात करते हैं constitutional amendment bill की तो ये जो है ये mention है article 368 में और ये बहुत ही important bill होते है और इनका concern क्या होते है या ये कुछ change लाना जाते है constitution में चाहे वो कुछ नया add करना चाते हों चाहे वो कुछ पुरानी चीज़ को change करना चाते हो amend करना चाते हो alter करना चाते हो चाहे वो किसी पुरानी चीज़ को हटाना चाते हो यानि कि repeal करना जाते हो तो all these types of bills are called constitutional amendment bills तो यह है money bill, financial bill, category 1, category 2, constitutional amendment bill तो बात करते हैं ordinary bill की तो वो सारी bill जो की ना money bill है, ना financial bill category 1 है ना ही financial bill category 2 है और ना ही constitutional amendment bill है तो वो सारी होते हैं हमारे लिए ordinary bill तो अब इनके बारे में जानते हैं कि इसमें procedure क्या follow किया जाता है तो अगर आप इस table को no down कर लेंगे, learn कर लेंगे, तो आपके लिए बहुत easy हो जाएंगे इनको learn करना bills को, तो पहले जानते हैं, prior recommendation of president, यानि कि इन bill को ऐसे ही introduce किया जा सकता है, या फिर prior recommendation चाहिए होती है हमारे president of India की, तो ordinary bill के case में, पहली बात तो यह है कि जो लोगसभा और राजिसभा दोनों houses में, यानि कि houses in which it can be introduced, लोगसभा और राजिसभा, यानि कि लोगसभा और राजिसभा, दोनों ही houses में जो ordinary bill है, उसको introduce किया जा सकता है, और कोई prior recommendation of resident की, इसमें आवशक्ता नहीं होती है हमारे को, तो यानि कि कोई भी bill है, तो लोगसभा हो चाहिए राजिसभा हो, किसी भी house में इसको initiate किया जा सकता है, and there is no requirement of any recommendation, prior recommendation of the president, उसके लावा जानते हैं, say or role of house, यानि कि equal say, लोगसभा और राजिसभा का इसमें बराबर से होता है, यानि कि जो लोगसभा के बाद जितनी भावस है, राजिसभा के पास भी उतनी ही powers है, बोलने के अपनी बात को रखने की, उतनी ही बात उसकी मानी जाती है, तो in ordinary business, there is equal say of राजिसभा as well as लोगसभा, provision of joint sitting, yes, there is a provision of joint sitting in the case of ordinary bill, but only in the case of disagreement, अगर कोई disagreement होता है, तो जो president है, वो joint sitting बुला सकते है, लोगसभा और राजिसभा की, ताकि वो जो deadlock है, जो भी दिक्कत है, कि एक house कुछ और कुछ और कुछ और कह रहा है, तो जो president है इस case में, एक joint sitting बुलाएंगे, सबको एकठा भी ठाएंगे, और उसको deadlock और resolve करेंगे, तो in case of disagreement, yes, there is a provision of joint sitting, तो अब बात करेते हैं, presidential ascent की, तो तीन तरह के मैंने आपको बताई थी veto, suspensive veto, pocket veto, absolute veto, suspensive veto का मतलब साथ कि जो president है हमारे इंडिया के, मों किसी भी बिल को reconsider करने के लिए दुबारा पेश सकते हैं वापिस, but in case अगर बिल दुबारा आ जाता है, तो उनको accept करना बढ़ता है, चाहे उन्होंने recommendation को माना हो या ना माना हो, दूसरी थी pocket veto, pocket veto का मतलब ये होता है, कि जो president है उसको indefinite period of time के लिए अपने pass रख लेंगे, कोई जवाब नहीं देंगे, तो उसको अपने अब उसको pass नहीं होने दिया जाएगा, तो उसको हम कहते है pocket veto, and the third one is absolute veto, यानि कि साफ मना कर देना, if a president withhold its assent, कि नहीं भाई मैं तो इसको नहीं माददा, और अगर president इस case में withhold करने consent, उनके पास अगर absolute veto की power है, तो जो bill है वहीं lapse हो जाएगा, और उसके राजिसभा लोगसभा में पास होनेगा, कोई फायदा नहीं होगा, so in case of ordinary bill, all types of vetoes are present, तो first is expensive veto, यानि कि reconsider करने के लिए जो प्रेजिनेंट है, बिल को वापिश भेज सकते हैं, लोगसभा या राजिसभा को, pocket veto अपने पास रख सकते हैं, indefinite period of time के लिए, और absolute veto यानि कि वो साफ मना कर सकते हैं उस bill को, action देने के लिए, बड़ जो इसमें important बात यह है, कि जो point है, यह absolute veto गा, it is available, only if the bill is private, so अगर private member bill है, तो president के पास absolute veto होगी, बट in case private member bill नहीं है, तो president के पास absolute veto नहीं होगी, यानि कि government bill ने president directly मना नहीं कर सकता, क्योंकि जो president है, he usually works on the advice of the council of ministers, तो इस सारी बात की हमने ordinary bill की, तो इसमें एक बार जानते हैं कि मतलब क्या है equal seka, तो यहाँ पर equal seka मतलब यही है, कि मानली कोई bill है, ordinary bill है, उसको लोगसावर में इंट्रोडिउस किया गया, तो लोगसावर में पास हो गया bill, तो राजी सावर में जाएगा वो bill, तो राजी सावर के पास बहुत सारी options होंगे इस case में, या तो वो bill को pass कर देगी without any amendment, या फिर वो कहेगी नहीं, इसमें कोई देखका था है, आप इसमें amendments कीजिए, और वो bill दुबारा लोगसावर के बाद जाएगा, या फिर वो कहेगी नहीं, या बिल तो गलत है, इसको reject कर देगी उस bill को, या फिर उस bill को अपने माँ spending रखेगी और कोई action नहीं लेगी, तो इन चारों किस्ट में क्या होगा, अगर वो pass कर देथी है bill को without any amendment, तो the bill will be passed, obviously by both the houses, अगर वो कहते हैं कि नहीं कुछ amendments चाहिए है, तो वो और लोगसावर के बाद जाता है bill, लोगसावर कहते हैं कि अगर वो कोई action नहीं लेती है राजावर और उसको छे महीने तक अपने पास रखती है, तो इस केसे में भी देर विल बिया डेड लॉक, तो मतलब क्या है deadlock arise हो जाएगा and there is a provision of joint sitting to resolve that deadlock, तो इसका मतलब यह है कि equals से हैं दोनों houses का in case of ordinary bill, यानि कि अपनी मनमज़ी नहीं चला सकता कोई भी एक house, क्योंकि अगर राजे सब्सकों को approval नहीं देगी, और वो bill वैसे ही pending रहेगा, तो मैंने आपको पताया है money bill जो है article 110 में mention है, और article 110 जो है वो 6 बाते करता है जिरूरी, अगर उन में से कोई भी बात, या फिर जो भी बात speaker को लगता है लोग सभा के, कि हाँ ये बात पूरी हो रही है, तो speaker will decide कि bill जो है वो money bill है या नहीं, और इस case में जो speaker है, उसका decision हमेशा final होगा, कि हाँ bill money bill है कि नहीं, तो एक पर फिस दुबारा सुन लेते कि वो 6 conditions पॉन सी ही, एक तो it must be related to any tax, like the imposition, abolition, remission, alteration, or regulation of any tax, second, borrowing solicitation होना चाहिए, the regulation of the borrowing of the money by the union government, third, the custody of the Consolidated Fund of India or the contingency fund of India, the payment of monies into or withdrawal of money from any such fund, fourth, the appropriation of money out of the Consolidated Fund of India, fifth, declaration of any expenditure charged on the Consolidated Fund of India or increasing the amount of any such expenditure, and the last is the receipt of money on account of the Consolidated Fund of India or the public account of India or the custody or the issue of such money or the audit or the accounts of the union or the state. So, ये 6 conditions हैं, जो decide करती हैं कि एक bill money bill है या नहीं, और speaker of the Lok Sabha decide करता है कि एक bill जो है वो money bill है या नहीं. तो basically, मान लीजे कोई bill है, और speaker ने decide कर लिया है, yes, it is a money bill, तो अब आगे क्या होगा? तो अब जाने के लिए देखते हैं, जो सबसे पहले इक पॉर्टेंट पॉइंट है, कि a money bill can be introduced only in Lok Sabha, it cannot be introduced in Rajya Sabha at all, and it can be introduced only and only in Lok Sabha. केवल और केवल लोगसाब में जो है, वो money bill introduced होगा, and it cannot be introduced in Rajya Sabha. फिर बात करते हैं, prior recommendation of president, yes, there is a requirement of prior recommendation of a president, in case of a money bill, यानि कि एक money bill है जो, पहले पहले बात सबसे important केवल लोगसाब में introduced होगा, उससे भी important बात, it can be introduced only after the prior recommendation of the president of India. और अब इसमें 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 से भी ज़्यादा important point है, वो ये है कि every money bill is a government bill, यानि कि जो council or ministers है, केवल वो ही हैं जो introduce कर सकते हैं money bill को. तो जो money bill होता है हमारा, उसके इंदर जो राज्यसभा है, it has literally no say, यानि कि जो राज्यसभा है, उसकी कोई बात माने ना माने, कोई फरक में परती, सब कुछ लोग सब अपनी बज़ी से चलाता है, और इसलिए देखा जाता है कि जो speaker है, वो वो सारे bill, जिसमें जो government, यानि कि जो present power में government है, वो नहीं चाहते कि कोई इंपर्फेरेंस हो, तो उस सब भी बिल को money bill बना देता है, चाहे हो money bill हो, ना हो, but speaker is the final authority, तो speaker अगर ruling party का है, और ruling party चाहते है कि कोई bill ऐसा हो, जिसमें opposition का role कम हो, और लोग समय तो उनकी majority obviously है ही, तब ही वो power में है government, तो इसलिए हो ताकि राजे सब भागा कोई role ना रहे, इस का नहीं से speaker उसको money bill बना देता है, provision of joint sitting, no, there is no provision of joint sitting in the case of money bill, और ये तो इसी बाते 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 चलता है हमें, कि there is no say of राजे सब भागा, तो अगर राजे सब भागा कोई खास role है ही नहीं इस bill में, तो joint sitting करा कर क्या फायदा, and presidential ascent, supposed to give ascent, इसका मतलब यही है, कि एक जो bill है money bill, it requires prior recommendation of the president, to be introduced in loksabha, तो अगर कोई ऐसा bill है, जिसको president ने recommend किया है, हाँ, कि I recommend, please introduce this bill in loksabha, बट बाज में जब उसके पास जाता है, president के पास, कि हाँ जी, अब लोksabha ने पास कर दिया, राजे सब ने पास कर दिया, बिल को, अब एक काम करी, आप extend दे दिजी अपना, तो president कहेगा no, I won't give a sense, तो normal circumstances जैता नहीं होता है, यह हो सकता है, एक particular case है, ऐसा, जब होता है यह, यह तब होता है, कि जब during the passage of the bill, यारनि क्यों कोई bill है, इसको इंट्रोडूस किया, president ने recommendation दिखर अपनी, पर जब तक वो लोksabha से पास हुआ, लोksabha के दुरान, उसको passage के दुरान, उसके निल major changes आ जाए, तो हो सकता है कि president उसको pocket veto का इस्तिमाल करें, उसको पास ना करें, क्योंकि जो main, उसका जो principles से वो थोड़े बहुत change हो जाए, but it is very rarely possible in case of Indian parliamentary form of government, क्योंकि अगर लोकसभव में majority है, council or ministers की, तो they won't allow any major changes in the bill, तो जो bill जैसा introduced किया है, वो कोशिश करेंगे कि उसको वैसा का वैसा ही पास करें, and president will obviously give his assent, तो जो speaker है, उसकी temptation होती है, he tends to certify even ordinary bill as money bill, ताकि जो speed breaking role है राज्यसभवा का, यानि कि जो राज्यसभवा बिल के अंदर changes लाती है, opposition का जो say है, वो कम करने के लिए, और speed breaking role of राज्यसभवा को कम करने के लिए, money bill के रूप में उसको certify किया जाता है, तो अब जान लेते हैं, जब मैंने का कि राज्यसभवा कोई खास say नहीं होता, कि राज्यसभवा has no say, तो इसका मतलब क्या है, तो मानने जिए कोई bill है, it is introduced by the recommendation of the president, उसको money bill certify किया speaker करने, वो bill जो है लोग समय में पास होता है, then it will go to the राज्यसभवा, तो राज्यसभवा के पास क्या चोइस होंगी, पहली बात तो राज्यसभवा, it can not reject the bill, second, राज्यसभवा can not amend the bill, ना ही वो reject कर सकती है, ना कि ही ना ही वो राज्यसभवा कर सकते हैं बिलको, but what राज्यसभवा can do, it can only recommend some recommendations, यानि कि वो कुछ recommendations दे सकती है राज्यसभवा अपनी, और उसको राज्यसभवा अपनी और उसको राज्यसभवा जो है, ना ही वो reject कर सकती है बिलको, वो केवल और केवल अपनी recommendation दे सकती है, वो भी 14 days के अंदर अंदर देनी होगी, और जो recommendations है, वो भी ज़रूरी नहीं है कि लोगसभवा उसको माने, और in case अगर वो 14 days के अंदर अपनी recommendations को नहीं देती है, तो that will be even disastrous, क्योंकि जो लोगसभवा है, उसका original बिल्सा उसको पास मान लिया जाएगा, तो there is no provision for joint sitting also, just as I told you, and rest is up to the president obviously, and president most probably will give his accent to the money bill, और इसमें एक बहुत important point ये है, कि president is supposed to give the accent, but the president does not have a power of suspensive veto, यानि कि जो president है, he cannot send the bill back for reconsideration, यानि कि जो president है, उसको reconsideration के लिए bill को भेज ही नहीं सकते, अगर वो money bill है, और चाहे वो state legislature का bill हो, और उसको governor ने reserve किया हो, यानि कि money bill है state का, state legislature से वो governor के पास गया, governor ने उसको reserve किया हो, president के पास, president की consideration के लिए, तो उस case में भी, यह बहुत important point है, तो उस case में भी, the president cannot ask for a reconsideration in case of a money bill, तो कोई भी बिए अगर money bill होगा, तो there is no provision for reconsideration, so there is no suspensive veto in case of money bill, तो यह हमने बात की पूरे money bill के बारे में, अब जानते थोटा सा financial bill category 1 के बारे में, तो जैसा कि मैंने आपको बताया था, financial bill category 1 bill वो होते है, जिसमें apart from the provisions mentioned in article 110, there are some other provisions also, और category 1 में, it is related to always taxation, तो there is also a prior recommendation of president is required also in the case of financial bill category 1, it can also be introduced only in लोग सभा, तो यानि कि इसके दो provisions same है as compared to the money bill, एक तो इसको भी केवल और केवल prior recommendation of president के बल पर ही लेकिए आजा सकता है, और इसके अब बात की बारे में लोग सभा, बाकिसारी दोग सभा प्रोविजियन जो है वो अलग है, because there is an equal say in case of financial bill category 1, तो जैसे कि ordinary bill में equal say होती है, वैसे ही financial bill category 1 में भी equal say होती है, and there is a provision of joint sitting in case of a deadlock, तो जो पहले दो provision है, it is similar to the money bill, and the next two are similar to the ordinary bill, तो इसमें होता किया राजिसभा के पास क्या क्या options होंगे, या तो राजिसभा जो है इस bill को pass कर देगी, या फिर इसको reject कर देगी, या इसको amend कर देगी, और अगर कोई deadlock rate होता है, तो प्रेजिदेंट can ask for a joint sitting of both स्राजिसभा और लोगसभा, and the speaker will decide on that meeting, ताकि जो deadlock है वो रिजॉर्व कर दिया जाए, और जो bill है वो law बन सके, and the president has in this case, expensive veto as well as pocket veto, तो financial bill category 1 की case में, expensive veto होगी और pocket veto होगी, resident reconsideration के लिए दुबारा भेज सकते हैं बिलको, और pocket veto यूज कर जकते हैं, अपने पास रख सकते हैं, इसको indefinite period of time के लिए भी, तो ये हो गया financial bill category 1, तो financial bill category 1 में हम यह जाना जरूरी है, कि हमने कहा था कि money bill, it is recommended by the president, so he is supposed to give a send, बट हमने financial bill category 1 में ऐसा क्यूं नहीं कहा, कि यह प्रेजिदेंट ने अगर उसको recommend किया था, तो उसको a send देना ही चाहिए, because, ऐसा होसक रहा है case कि मानली जी कोई bill है, लोग सबह में प्रेजिदेंट ने उसको recommend किया, ताकि वो money bill बन सके, पर जो speaker है उन्होंने कहा नहीं, I don't certify it as a money bill, it is a financial bill category 1, तो इस case में प्रेजिदेंट जो है अपनी वीटो का इस्तिमाल कर सकते हैं, क्योंकि there may be some changes during the passage of the bill, क्योंकि वो money bill नहीं था, financial bill category 1 था, तो it is about financial bill category 1, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था, financial bills वो bills होते हैं, जिसके अंदर money bills की provision, जो article 110 में mentioned है, वो तो होते ही हैं, पर उसके अलावा, ऐसे provision में mentioned होते हैं, जो की article 110 में mentioned नहीं है, and जो हमारा financial bill category 2 होता है, it generally contains provisions involving expenditure from the consolidated fund of India, तो यह होते है financial bill category 2, तो पहले बात करते हैं, prior recommendation of president जरूरी है कि नहीं है, तो पहले इसमें बहुत important point जानना यह जरूरी है, कि जो financial bill category 2 होते हैं, इसको introduce करने के लिए कोई भी recommendation की आवशक्ता नहीं होते हैं हमें, and it can be introduced both in loksabha as well as rajasabha, यानि कि जो financial bill category 2 होगा, it can be introduced both in loksabha as well as rajasabha, and it does not require any recommendation for the president for its introduction, but the important point is that it requires recommendation of the president for the consideration, यानि कि कोई bill है, उसको introduce तो किया जा सकता है, loksabha में भी, rajasabha में भी, पर उसको consider नहीं तब तक किया जा सकता, जब तक उसको president अपनी recommendation ना दे दे, तो जब president अपनी recommendation देंगे, उसी के बाद जो particular house है, जिसके अंदर initiate किया गया है वो bill, उसके बाद ही recommendation के बाद ही उसको consider किया जा सकता है, तो इसलिए मैंने यह आपर लिखा है required, not for the introduction, but for the consideration, यानि कि जो president की recommendation है, उसकी आवशक्ता तो है, but it is not required for the introduction, but instead it is required for the consideration. फिर बाद करते हैं कि रोल क्या है दून हाउसिस का, तो देर इस अन इक्वल से और बोत लोगसभा, as well as राज्यसभा, in the case of financial bill category 2, and yes, there is a provision also for a joint sitting in the case of deadlock. तो इसके अंदर भी financial bill category 1 वाले ही बाते हैं, कि हाँ, राज्यसभा का इक्वल रोल है, और there is a provision for the joint sitting in the case of deadlock, तो क्या क्या options हों कि राज्यसभा के पास, अगर उनके बस bill जाता है लोगसभा से पास होने के बाद, तो वो options होंगे, या तो जो राज्यसभा है उस bill को reject कर देगी, दूसरा option होगा, या तो राज्यसभा उस bill को amend कर देगी, और अगर ना वो reject करती ना वो amend करती है, तो वो उसको पास कर सकती है, और अगर कोई deadlock create होता है, यानि कि कोई वो ऐसी reject करती है, या फिर कोई ऐसी recommendation देती है, जो कि लोगसभा को accept ना करें, लोगसभा उस recommendation को, तो उसके इसमें deadlock arise हो जाएगा, और deadlock को solve करने के लिए क्या कर सकते हैं, फिरेजिदेंट एक joint sitting को बिला सकते हैं, दोना houses को एक अठे बिठा सकते हैं, और जो लोगसभा के speaker होंगे, वो उसको recite करेंगे meeting को, joint sitting को, और के बाद decide होगा कि इसको deadlock को कैसे resolve किया जाए, क्या middle path है, जिसके through इस बात को खतम करकर, इस बिल को एक law बनाया जा सकता है, तो इस बात है financial bill category 2 की, तो इससे में बदा चलता है कि, जो financial bill category 2 है, it is almost similar to the ordinary bill, यह एक तरह का ordinary bill ही है, but it contains some provision regarding the expenditure from the consolidated fund of India, और उस provision के regarding, उस provision के कारण ही, इसको financial bill category 2 कहा जाता है, and financial bill category 2 को introduce नहीं, कि एवल consider करने के लिए, recommendation चाहिए होते है president की, and बाकी सारे procedures are almost same, as the ordinary bill, and there is suspensive veto as well as the pocket veto, with the president, तो president जो है उसको suspensive veto का इस्तमाल कर सकते हैं, यानि कि ए-reconsideration के लिए भेज सकते हैं, बिल को law बनाने से पहले, and in case अगर उनको दुबारा बोला जाए कि नहीं, हमने ए-reconsider कर लिया है, और हम इसी को law बनाना चाते हैं, तो on the second time, the president needs to, यानि कि उनको अपने accent जो है उस दूसरी बार देना ही पड़ेगा, and there is also pocket veto, pocket veto का मतलब है कि the president उसको indefinite period of time के लिए अपने बास रख सकते हैं, ना ही वो उसको reject करते हैं, ना ही वो उसको accept करते हैं, and hence, there is, you know, pocket veto, but the important point is, there is no absolute veto in the case of financial bill category 1 as well as category 2, कोई absolute veto नहीं है, यानि कि ये नहीं कह सकते कि I withhold my ascent, absolute veto is present in the case of ordinary will, if it is introduced in the house by the private member, but there is no such absolute veto in the case of financial bill category 1 as well as category 2, तोई पूरी बात कर लिए हमने financial bill category 2 की, अब चलते हैं constitutional amendment bill पर, तो constitutional amendment bill concept bills होते हैं, तो मैंने आपको बताया था कि constitutional amendment bills वो bills होते हैं, जो कि हमारे समिधान में कुछ नया लाना चाहते हैं, या फिर कुछ पूराना जो है उसको हटाना चाहते हैं, या फिर कुछ है उसको change करना चाहते हैं, तो इन इंग्लिश, I will tell, a constitutional amendment bill is a bill which proposes addition of any new provision in the constitution, और alteration, और variation, और changes in the existing provisions of the constitution, और repealing of any provision of the constitution, तो इसको हम कहते हैं constitutional amendment bill, तो जैसे कि इसमें आप example ले सकते हैं, मालने जी GST का, GST was a constitutional amendment bill, जो भी latest amendment होया है हमारे constitution में, और दूसरा होता है, आप मालने जी example ले सकते हैं, article 21A का, मैंने आपको बहुत बार बताया है, कि right to education जैसको हमने fundamental right बना दिया था, article 21A में add करकर, DPSP से change करकर, उसको fundamental right बनाया था, हमने वायदा 86th constitutional amendment 2002, तो वो भी एक constitutional amendment bill ही था, इसको accent मिलने के बाद वो एक law बन गया, तो बात करते constitutional amendment bill की, so there is no requirement of any prior recommendation of president, and it can be introduced in both the houses of the parliament, यानि कि जो bill है, इसको हम लोगसभा और राजसभा दोनों के अंदर introduce कर सकते हैं, and there is no requirement of, there is no prior recommendation, कि कोई आउशकता नहीं है, प्रेजिदेंट की इस bill को introduce करने के लिए किसी भी एक हाउस में लोगसभा के, and the very important part is, that both the Rajasabha and the लोगसभा, has equal say in the case of constitutional amendment bill, यानि कि जो constitutional amendment bill है, उसको pass करने में जो Rajasabha और लोगसभा, जो हैं, उनका दोनों का बराबर का रोल है, और ये important क्यों है, क्योंकि there is no provision of joint sitting, तो अभी तक हमने देखा था कि जहां जहां हमने equal से बोरा था, हमने बोला ordinary bill, there is an equal say, हमने बोला financial bill category 1, there is equal say, हमने बोला financial bill category 2, हमने का उसमें भी equal say, पर हमने का कि जिस जिसमें equal say होगा, उसमें joint sitting का provision भी होगा, but in the case of constitutional amendment bill, ऐसा नहीं है, यहाँ पर जो है, राजसभा और लोकसभा का दोनों का बराबर का हिस्सा है, बराबर का say है, but there is no provision for joint sitting, तो अभ जानते हैं कि फिर बराबर का say कहते है, लोकसभा और राजसभा का, तो सबसे important बात जो जानी ज़रूरी है, वो यह है कि जो constitutional amendment bill होता है, उसको पास separately करती है लोकसभा और राजसभा, तो जो पहले है वो bill किसी भी house में introduce होगा, माल लिजे लोकसभा में जो है, वो constitutional amendment bill जो है मों introduce हुआ, अब वो constitutional amendment bill जब लोकसभा में introduce होगा, तो उस पर discussion होगी, and then उस पर voting होगी, and then it requires the special majority to be passed, अब special majority is article 368 के अंदर क्या है, special majority का यहाँ पर जो वो मतलब है, वो यह है कि at least two-third of the members present and voting, यानि कि जिते भी लोग present है house में उस time, और जो voting में part भी ले रहे हैं, यह नहीं कि वो part present तो है, पर वो part नहीं ले रहे हैं, तो वो फिल क्लूड नहीं करेंगे इसमें हम, तो वो लोग जो present भी हैं, और voting में पार्ट भी ले रहे हैं, उसकी two-third majority, उसके two-third लोग कम से कम इस बिल का साथ दे, and it should be more than half of, यानि कि 50% से जादा लोग of the total strength of the house, तो जितने टोटल लोग हैं, उसकी कम से कम one, यानि half strength होनी चाहिए, जो कि बिल के support में हो, तो यह जब दोनों conditions फुल्फिल होंगी, तब ही वो बिल उस house से पास हुआ माना जाएगा, तो माने लिजए कि लोग सभा में बिल initiate होता है, वहाँ पर इस बिल को majority से पास कर दिया जाता है, उसके बाद वो लोग सभा से बिल जाएगा राज्यसभा में, अब वो जब बिल राज्यसभा में जाएगा, तो वहाँ पर दुबारा discussion होगी, दुबारा debates होगी, और दुबारा voting होगी, और राज्यसभा में भी उसको पास होनी के लिए, वो ही दो conditions फुलफिल करने पड़ेंगी, फर्स condition मैंने आपको पता ही, तू थर्ड अब जाएगा तो फुलफिल हो जाती है, राज्यसभा में भी, तो वो बिल जो है वो प्रेजिडेंट के बार जाएगा, उनकी एक्सेंट के लिए, और इस केसें बहुत इप्रेजिडेंट पॉइंट ये है, कि जो प्रेजिडेंट है, वो इस बिल को मना नहीं कर सकते, यानि कि कॉंस्टिडेंट बिल के अंदर, प्रेजिडेंट को अपनी एक्सेंट देनी ही पड़ेगी, और राज्यसभा में जाता है, और राज्यसभा में उसको special majority नहीं मिलती, then the bill will lapse immediately, और दूसरा important बात, कि अगर बिल मानेजर राज्यसभा में इंट्रडूस होता है, राज्यसभा में पास भी हो जाता है, राज्यसभा में पास होने के बाद, वो लोगसभा में जाता है, बट लोगसभा में उसको majority नहीं मिलती, special majority, then also the bill will lapse, यानि कि दोनों हाउस इसको separately बात करना जुरूरी है इस bill को, उसी के बाद ये जो bill है, ये एक law बन सकता है, and the president can not reject, president के बास किसी भी तरह की कोई भी वीटो नहीं है, इस bill के regarding, और president को अपनी extend this bill में देने ही पड़ती है, तो ये बात कर लिए हमने complete constitutional amendment bill की, और ये 368 article के अंदर mentioned है, तो हमारे 25 बिस complete हो गए है, ordinary bill, money bill, financial bill category 1, financial bill category 2, and constitutional amendment bill, ये बहुत important है, balance point of view से भी और main point of view से भी, तो इसको table को आप please note कर लिजेगा, ताकि आपके लिए बहुत helpful रहेगा, और इस special majority का, जो मतलब मैंने आपको बताया है, article 368 के अंदर, इसको भी आप learn कर लिजेगा, ये भी बहुत important है, तो let's begin the legislature procedure in the parliament, first, ordinary bills, तो मैंने आपको बताया था, कि जो ordinary bills होते हैं, वो वो bills होते हैं, जो कि ना ही money bills होते हैं, ना ही financial bills होते हैं, category 1 ना category 2, और ना ही वो constitutional amendment bills होते हैं, तो जो ordinary bills होते हैं, उनको इंट्रडूस किया जाता है, पारलेमेंट में दो तरीके से, या तो वो government bill होंगे, जाहे वो private member bill होंगे, अगर वो council of ministers इंट्रडूस करते हैं, तो वो government bill होंगे, and if a member other than council of ministers इंको इंट्रडूस करते हैं, तो then it will be a private member bill, तो जानते हैं कि क्या procedure होता है, तो जो हर ordinary bill है, वो पार्ट स्टेजिस से गुजरता हैं in the parliament, first reading, second reading, third reading, then it goes to the second house, and then finally for the extent of the president, तो पहले बात करते हैं, first reading उसमें क्या होता है, तो जो ordinary bill है, वो लोग सब और राजिस सबा दोनों में इंट्रडूस किया जा सकता है, और जो member होते हैं, जो इंट्रडूस करते हैं लोग सब में, बिल को member of parliament, वो पहले पर्मिशन लेते हैं house की, वो लीव लेते हैं house की, and then उसको इंट्रडूस किया जाता है house में, and there is no discussion in the first reading, यानि कि उस बिल पर कोई चर्चा नहीं होती है, पहले बिल में, पहली बार में, पहली reading में, पर केवल उसको इंट्रडूस किया जाता है, और उसको इंट्रडूस करने के बाद, उसको बाद में publish किया जाता है, ग्याज़टे आफ इंडिया में, और in case अगर कोई बिल है अजो पहले से ग्याज़ट आफ इंडिया में published है already, तो उसको इंट्रडूस करने के लिए, जो मेंबर है पालियमेंट के, उसको उससे लिव लेनी के कोई जरूरस नहीं होती, तो यह होता है first reading, then the bill goes for second reading, यह बहुत important है, second stage सबसे जाज़ इंपोर्टेंट होती है, तो जान लेते हैं कि क्यों यह बहुत important stage है, क्योंकि इसके इस stage में, के वेल journal discussion जो है वो नहीं होती, इसके अंदर detail scrutiny की जाती है, बिल की, और बिल के सारे provisions की, in fact यह जो stage है second stage, इसको further हम तरी स्टेज में divide कर सकते हैं, first stage है stage of journal discussion, then the committee stage, and third is the consideration stage, तो पहले करते है journal discussion की बात, तो जो पहली stage होती है, second stage की पार्ट की अंदर ही वो है journal discussion की, उसमें यह होता है कि उस पर journal ही बिल को discuss किया जाता है, उसके detail के अंदर अभी नहीं जाया जाता, और फिर decide करते हैं कि चार options होते हैं, basically parliament के बास, या तो उस बिल को कहते हैं कि आज नहीं, हम फिर कभी करेंगे इसको detail में discuss, या फिर वो कहते हैं, नहीं, we will consider it immediately, या वो कहते हैं, इसको एक किसी joint committee को हम recommend कर देते हैं, या वो कहते हैं, या वो कहते हैं, नहीं, we will refer the bill to a select committee, और या वो कहेंगे कि हम public opinion लेना चाहते हैं इस bill पर, तो ये चार options होते हैं, second reading की पहली stage में, या निकि general discussion में, और जो select committee होते हैं, joint committee होते हैं, तो समें क्या फरग होता है, select committee वो committee होती है, which consists of the members of house, where the bill has originated, या निकि माली जे कोई लोकसभा है, उसमें bill जो है originate हुआ है, तो अगर केवल लोकसभा की members की, अगर committee बनाई जाएगी, तो उसको हम select committee कहेंगे, but अगर joint committee होगी, तो the joint committee will contain the members of both the houses, यानि कि लोकसभा भी और राजसभा भी, तो in case अगर जो bill है पहली stage में, यानि कि second stage की जो पहली stage है general discussion, अगर उसमें recommend नहीं किया, committee stage, और committee stage में क्या होगा, जो committee होगी, select committee हो, चाहे वो joint committee हो, वो clause by clause पूरे bill को detail में scrutinize करेगी, और उसकी जो provisions उसको change भी करेगी, अगर उनको लगता है कि कुछ कमी है, या कुछ change करेगी, बट जो underlying principles हैं, जो उनकी major बात थे, जो bill की major principles हैं, उसको नहीं वो change करेगी, and फिर जब bill scrutinize हो जाएगा, तो उस जो report होगी, अपने एक report बनाएगी, और उस report को दुबारा house के बाद भेज़ेगी, कि यह हमारी report है, हमने इस bill से यह निकाला है, और हम इसके अंदर यह amendments जो है, वो recommend करते हैं, अगर वो करते हैं, पर उसको जो major principles हैं, बिलकि उसको नहीं change करेगी, उसके बाद third stage आएगी, उसकी consideration stage, उसके अंदर क्या होगा, कि जो bill, जो report है, वो house receive करेगा, तो जो पार्लेमेंट है, जो उसको report मिल जाएगी, committee की, तो उसके बाद detailed discussion होगी, दुबारा clause by clause, और जो provisions है, और जो भी recommendations, उसको consider करेंगी, जो committee ने दी है, और इस stage में, जो members है, वो अपनी recommendation दे सकते हैं, जो गएंगे, याई कि नहीं, कि नहीं ये कल्स है, इसको amend कर दिया जाए, इसमें ये कर दिया जाए, तो उस पर voting होगी, हर clause by clause, clause by clause voting होगी, और amendments, जो recommend करेंगे, members of parliament, उसको भी consider किया जाएगा, और अगर उनको accept कर लिया जाता है, they will become the part of the bill, तो ये है second reading, फिर बात करते हैं, third reading की, जो ये reading होगी, कि इसमें कोई discussion नहीं होगी, clause by clause, क्योंकि जो main-main discussion हो, पहले ही हो चुकी है, नहीं कोई amendments को allow किया जाएगा, इस stage में केवल, ये decide होगा, कि इस bill को accept करना है, और reject करना है, और voting होगी इस bill की उपर, कि इसको accept करना है, reject करना है, और ये ordinary bill की बात करना हूँ, तो मैंने आपको जैसा की बिताया था, कि 50% से ज़्यादा अगर प्रेजेंट वोटिंग जो members है, all those members गोई प्रेजेंट वोटिंग यानि कि वो प्रेजेंट तो हैं ही, साथ-साथ वोटिंग में भाग ले रहे हैं, अगर 50% से ज़्यादा लोग उसको support करते हैं बिल को, तो जो बिल है, उस पास मान लिया जाएगा by the house, और उसको authenticate कर दियेंगे, presiding officers और दूसरे house के लिए भेज दियेंगे, और इनकेस अगर उसको majority नहीं बिल की, तो वो bill वहीं lapse हो जाएगा, तो उसके बाद क्या होगा 3rd reading के बाद, वो दूसरे house में जाएगा बिल, और दूसरे house मान लिजे कोई बिल है, लोग सबह में introduce होता है, लोग सबह में pass होता है, 1st reading से जाता है, 2nd reading से हो जाती है, 3rd reading ने उसको majority मिल जाती है, वो पास हो जाता है, उसको speaker है, लोग सबह के presiding officer उसको authenticate कर देते हैं, and after that authentication, वो बिल जो है, वो 2nd house में जाता है, 2nd house में क्या होगा अब, तो जो राज़े सबह होगी, उसके बाद चार options होगे बिल के regarding, पहला option होगा, कि वो बिल को pass कर दे without any amendment, यानि कि जैसा बिल लोग सबहा से आया राज़े सबहा के पास, राज़े सबहा कहेगी नहीं, बढ़िया है, बिल्कुल, fine, तो उसी बिल को pass कर देगी, तो उसके बाद तो वो सीधा जला जाएगा, president के पास, action के लिए, दूसरा case होगा, बढ़िया होगा, राज़े सबहा कहेगी नो, बिल्ल तो ठीक है, अब थोड़ी से amendments करना जाते हैं, हमें कुछ कमिया लग रहे हैं, आप वो ठीक कर लीजेए, फिर कोई दिक्टत नहीं है, तो क्या होगा, कि वो बिल्कुल, जो है, बिल के अंदर कुछ amendments करेंगी, और वापेश भी हिर देंगे, लोग सबह के पास, तीसरा case क्या होगा, हो कहेंगी, यह तो बिल्ली गल्लत है, वो रिजेक्टी कर देंगे, बिल्कु, यह होगा तीसरा case, and the fourth case will be, कि वो कोई action निना लिए उस बिल पर, वो बिल्कु पेंडिंग रखे हैं 6 महिने तक, और कोई action निना लिए उस बिल पर, तो वो होगा तौथा case, तो माल लिए कि अगर राजे सभा जो इसको बिल्कु वैसे ही pass कर दे की, तो तो वो एक्सेंट के लिए चला जाएगा प्रेजिडेंट के पास, औगर राजेसभा amendment कहते भी है और वो बिल्कु एक्सेट कर दो ये amendment कर दो और लोगसभा अगर उसको एक्सेट कर लेती है तो भी वो चला जाएगा will accept कि लिए president के पास तो अगर इन case ऐसा हो जाए कि वो कहते के आप कुछ amendment कर दो और लोग समय बुलेगे नहीं हम तो नहीं करेंगा मैं या फिर वो बिल को reject नी कर देरा जिस अब तो उस case में एक deadlock create हो जाएगा और अगर वो उस बिल को pass ना करें छे महीने तक अपने pass रखें ना वो उसको pass करें ना उसको reject करें ना उसको reconsideration के लिए भेजें तो उस case के अंदर भी एक deadlock create हो जाएगा और मैंने आपको पताया था कि ordinary bill के case में there is a provision for joint sitting तो president जो है उसको joint sitting को बलाएंगे और उस deadlock को resolve करने की कोशिश करेंगे फिर आखरी आगा accent of the president जब bill pass हो जाएगा दोनों houses से सहमती से चाहिए वो joint sitting के मादन से हो जाए वो वैसे ही हो जाए तो बिल जाएगा president के पास उसकी accent के लिए तो जो president आपने तीन तरह की veto है तीन तरह की veto को इस्तमाल कर सकते हैं pocket veto यानि कि वो अपने पास रख ले उसको ना मना करे ना हाँ करे दूसरी पावर उनके पास कि वो अपनी accent दे रहें बिलको तीसरी पावर उनके पास ये है कि वो suspensory veto का इस्तमाल करें हों कहें कि आप reconsider कर लो इस बिल को पर अगर दुबारा reconsider करने के बाद उसको बिल दुबारा अगर आता है पास कोकर प्रेज़ेंट के पास तो दूसरी पर उनको अपनी हाँ बनी ही पड़ती है and absolute veto का भी इस्तमाल कर सकते हैं he can withhold his accent but only in the case of a private bill not in the case of a government bill or public bill तो पहले एक बार differentiate को चिदरा जान लेते हैं कि what is the difference between public bill and private bill तो जैसा कि मैंने आपको बताया था public bill जो है वो council or ministers जो होते हैं वो introduce करते हैं and council or ministers के अलावा कोई अगर introduce करता है तो that will be a private bill और जो public bill है it reflects the policies of the government यानि की ruling party और जो private bill होता है वो आहां तोर पे opposition के views को दिखाता है जो public bill होता है उसके ज़्यादा chances होते है अप्रूव होने के और in case अगर वो अप्रूव नहीं होता public bill तो यह एक तरह का no confidence हो जाता है कि मतलब जो सरकार है जो power में है उसकी majority ही नहीं रही अब तो parliament के अंदर उसके अलावा जो public bill होता है its introduction in the house requires seven day notice पर जो private bill होता है उसको उसको बनाता है तो यह बात कर लिए हमने ordinary bill को उसकी procedure की फिर money bill मैंने आपको बता ही दिया था table के माध्यम से financial bill का भी मैंने आपको बता जिया था category 1 का भी category 2 का भी constitutional amendment bills का भी मैंने आपको बताया था और अब joint sitting की बात करते हैं पर जो Pपाया सब्क बताया हमने चया था आपको बताया का कौई deadlock का create हो जाए तो उस case में joint sitting को बुलाया जाता है तो पहले जान लेते हैं कि deadlock कब create होता है हो कम माँदे है कि deadlock create हो चुका है तो लिए three cases होते हैं और जो दूसरा house है, पहले house दे bill passed हुआ दूसरा house में गया पर दूसरा house जो है वो रिसपॉंड ही नहीं कर दा bill पर, ना वो उसको pass कर रहा ना वो उसको reject कर रहा ना उसको reconsideration के लिए भेज रहा, और 6 मेने बीच चुके हैं इस बातों में, तो उस case के अंदर भी deadlock rate हो जाता है तो there are three cases, जिनके अंदर एक deadlock rate हो जाता है परलेमेंट में, और उन तीन cases में ही joint sitting बुलाई जा सकती है, परलेमेंट की और इस joint sitting को जो होते हैं, वो लोगसभा की speaker है, वो preside करते हैं, और in case अगर वो ना हो तो deputy speaker जो है, वो preside करते हैं joint sitting को, उसके अलावा joint sitting को उसके quorum maintain करने के लिए minimum जो है, वो one-tenth चाहिए होते हैं members, of the sum of the total members of both houses, यानि कि राज्यसभा लोगसभा की दोनों की members मिलाकर, ज उसके अलावा joint sitting में majority कर मानी जाती है, जब present and voting जितने भी members हों, उसके 50% से जादा लोग support करें, यानि कि दोनों houses के मिलाकर, जितने भी लोग present हैं, और voting में भाग भी ले रहे हैं, उनकी कम से कम 50% से जादा, अगर support करें बिलको, तो हाँ वो बिल जो है, वो pass माना जाता है by both the houses, तो यह बात की हमें joint sitting of two houses की, और budget बहुत important topic है, prelims और में जोनो point of view से, and specifically prelims में बहुत question पूछे जाते हैं, budget के बारे में, budget in parliament, तो पहले budget के बारे में बात करने से पहले यह जाना जरूरी है कि budget का मतलब क्या होता है, तो पहले यह जानते हैं कि budget होता क्या है, budget is a statement of the estimated receipts and expenditure of the government of India in a financial year, तो बात करते हैं हम यहाँ पर financial year की, the budget is the statement of estimated receipts and expenditure of the government of India in a financial year, तो financial year क्या होता है, it begins on 1 April and ends on 31 March, तो दो तरह की यह जोते है calendar year होता है, और budget year होता है, जो calendar year होता है, हमारा वो 1st January से start होता है, 31st December को end होता है, बट जो हमारा financial year होता है, it is different, it begins on 1st April and it ends on 31 March, तो बात करते हैं Article 112 की, तो जो budget word है हमारा, यह हमारे constitution में कहीं भी mentioned नहीं है, तो यह article 112 है, उसमें भी budget word mentioned नहीं है, it is mentioned as annual financial statement, यानि कि जो हमारा constitution का article है, जो की budget से relate करता है, that is article 112, but the term budget is not mentioned anywhere in the constitution, it is mentioned as annual financial statement, क्योंकि इसको मतलब होता है, वो statement, इसके अंदर estimated receipts कितने पैसे आएंगे, अंदाजा next year में, and the estimated expenditure कि कितना expenditure कितना खर्चा होगा government का अंदाजा in a financial year, यह estimate होता है totally, तो बात करते हैं कि what includes, यानि कि budget में क्या क्या include होता है, So budget includes the following things, first estimates of revenue and capital receipts, ways and means to raise the revenue, estimates of expenditure, details of the actual receipts and expenditure of the closing financial year, and the reasons for any deficit or surplus in that year, economic and financial policy of the coming year, that is taxation, proposals, prospects of revenue, spending program and introduction of new schemes and projects. तो इससे में बदर चलता है कि जो हमारा budget है वो हमें यह नहीं बताता कि आगे क्या होना है, पर यह भी बताता है कि पिछले साल क्या हुआ और उसकी explanation भी देता है, क्योंकि यह बताता है हमें एक तो estimates क्या होंगे revenue के, कितना पैसा आएगा, estimated expenditure बताते है कितना खर्चा होगा पर यह साथ यह बी बताता है कि पिछले साल कितना खर्चा हुआ actually, और कितना expenditure हुआ, कितनी deviation थी, यानि कि पिछले साल का जो target था, वो fulfilled हुआ कि नहीं हुआ, उससे जाधा खर्चा हुआ या उससे कम खर्चा हुआ, और in case अगर उससे जाधा खर्चा हुआ, तो क्या कारण रहे होंगे कि उससे जाधा खर्चा हुआ, यह सारी बाते हैं हमें budget बताता है, so budget is not only about future, it also tells something about the past, और यह हमें आगे का भी बताता है कि हम क्या taxation के regarding, या फिर revenue के regarding, या फिर spending के regarding, क्या नई schemes या फिर projects को follow करेंगे, तो बात रहते हैं railway budget की, तो railway budget इसको 1921 में अलग किया गय यह बहुत important point है, parallel point of view से, कि एक accurate committee थी, उसने कहा था कि जो railway का budget स्को अलग कर दिया जाए, और उसके कारन दिये तो उसने बहुत सारे like to introduce flexibility in the railway finance, और एक business approach जो है railway की उसको लिया, apart from the business approach, उसके अलावा stability आ जाए revenue में, कि जो budget के revenue है, वो fixed रहे, थोड़ी stable रहे, उससे फायदा होगा, and apart from that, कि जो railway के profits होंगे, उसको उसी के उपर खर्चा जा सके, क्योंकि अगर budget एक ही होगा, तो जो railway के revenues होंगे, उसको exclusively railway के उपर नहीं खर्चा जाएगा, but अगर उसका budget अलग होगा, तो then, जो उसके revenues है, उसको exclusively budget की, यानि की railway की ही development पर खर्चा जाएगा पर उसके बाद August 2016 में अभी India Government ने फ्रेजेंट जो रिजीम चल रहा है इंडिया में, उन्होंने August 2016 के अंदर budget जो है railway का और general budget उसको merge कर दिया, उन्होंने ये जीजन दिया कि आज की date में railway का budget जो है, उसको अलग करनी की जूरुत नहीं है, उन्होंने का कि जो practice है railway budget को colonial hangover, क्योंकि British time इन्होंने start किया से 1921 में और ये अब तक चरह आ रहा था, and it has became only an annual ritual, क्योंकि इसमें जो budget है railway का, उसका जो amount है वो बहुत जादा shrunk हो चुका है पहले, क्योंकि जो पहले general budget और railway budget का amount जो होता था, वो काफी similar होता था, बट जीरे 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 गर खर इतने स सालों में हुआ क्या है कि जो railway budget का amount है, वो general budget से बहुत जादा कम हो चुका है, and road विगारा का जो budget है, वो भी exceed कर चुका है railway budget को, तो एक नीती आयो, कमिटी बिठाई गई थी, जिसको head किया था, विबेक देब्रॉय ने, और उन्होंने ऐसा कहा था, कि merge कर देना चाहिए व बात करते है, constitution provisions की budget के regarding, तो एक तो constitution का जो article 112 है, वो ये कहता है, clause 1, कि जो president है, उनको हर साल, हर financial year के starting में budget रखना होगा, both the houses of the parliament के इसलाम ने, दूसरी बात हो जो कहता है, constitution provisions में वो ये है, कि no demand for a grant shall be made except on the recommendation of the president, यानि कि कोई भी जो demand है grant की, यानि कि expenditure की, out of the consolidated fund of India, can not be made except on the recommendation of the president, जब कि president, जब तक president recommend नहीं करते, तब तक उस grant को, demand for grant नहीं मानी जाएगी, no money shall be withdrawn from the consolidated fund of India, except under appropriation made by the law, उसके लावा, एक और point जो ये है, कि जो parliament है हमारा, it can reduce or abolish a tax, but it can not increase any tax, and article 112 ये भी कहता है, कि the budget shall distinguish expenditure on revenue account from other expenditure, यानि कि जो revenue account में expenditure होगा, उसको बाकी expenditure से अलग रखना है, so these are the constitutional provisions, तो बात करते हैं, charge expenditure की, charge expenditure वो expenditure होता है, which is non-votable, और जो consolidated fund of India पे charge किया जाता है, और ये जो expenditure होता है, ये जो expenditure होता है, कि एवर parliament में discuss किया जा सकता है, इसके उपर voting नहीं होती, parliament में, और इसके अजर ब molumants and allowances of the president, and other expenditure related to the office of the president, उसके लावा में यांको बताया है, salaries and allowances of the speaker, and the deputy chairman of the Rajya Sabha, and the deputy speaker of the Lok Sabha, and the chairman and the deputy chairman of the Rajya Sabha, उसके लावा salary allowances, pensions of the judges of the Supreme Court, salary allowances and pensions of the comptroller and auditors general of India, pensions of the judges of the high courts, उसमें ये important point है कि जो Supreme Court के judges है, उनके लिए salaries, allowances and pension तीनों जो है charge expenditure है, but high court के case में के विल high court के judges की pension जो है, only that is the charge expenditure, उनकी salaries or allowances नहीं है, Salaries, allowances and pensions of the chairman and the members of the union public service commission, administrative expenses of the Supreme Court, the office of the comptroller and auditors general of India, and the UPSC, including the salaries, allowances and pensions of the persons serving in these offices, and the debt charge for which the government of India is liable, including interest, sinking fund charges and redemption charges, and other expenditure relating to the raising of loans and the service and redemption of debt. इसका मतलब ये वो उधार जो कि government of India ने किसी से भी लिया है, उसके लिए यानि कि जिसके लिए government of India liable है, उसके अंदर इंटरस्ट भी आयेगा, sinking funds भी आएंगे, redemption charges भी आएंगे, तो ये सारी बात होगी budget in parliament की, अब हम स्टार्ट करते है stages in budget enactment, कि कौन-कौन से stages से budget जो है, पास होता है, तो there are several stages, पहली stage होती है presentation of budget, फिर आती है general discussion, फिर आती है scrutiny by departmental committee, फिर आती है voting on demand for grants, और इस stage के जो तीन तरह के cut motions को इस्तमाल किया जाता है, एक होता है policy cut motion, एक होता है economy cut motion, एक होता है token cut motion, ये तीन तरह के motions होते हैं, और ये इसमें जो mover होता है motion का, यानि कि cut motion का, वो कहता है कि जो demand for grant की जा रही है, उसमें कुछ कम ही लाई जाए, तो उसको कहता है cut motion, cut motion आगे तीन तरह के होते हैं, इसको भी हम detail में करेंगे, फिर होती है passing of appropriation bill, and the last stage of the budget presentation is, और the enactment is, passing of the finance bill, उसके लाह हम बात करेंगे three types of funds की भी, जो की होते है consolidated fund of India, public account of fund of India, and contingency fund of India, let's begin stages in the budget enactment, पहले बात करते हैं presentation of budget की, तो पहला step होता है, वो budget को present करना होता है, तो जो हमारी financial minister होते हैं, वो budget को present करते हैं on 1st February, तो 2016 तक क्या होता था कि last working day of February जो भी होता था, उस दिन budget को present किया जाता था, but there was a change in convention and custom, and 2016 के बात से, उसको 1st February को present, किया गया, और इस speech को budget speech कहा जाता है, जिसके अंदर जो हमारे financial minister हो budget की main main बाते पताते हैं, और जब वो speech खतम हो जाती है, तो budget को उठाकर, राजय सभा में रग दिया जाता है, और इस time पर राजय सभा में discussion की जा सकती है, but there is no provision for voting at this time, फिर अगली चीज आती है, वो है general discussion, जो general discussion होती है, यह basically 3-4 दिन का process होता है एक, और जिसके अंदर जो है discuss किया जाता है budget को थोड़ा सा, दोनों houses में लोकसभा में भी और राजय सभा में भी, पर इस time पर भी कोई voting नहीं की जाती है, और ना ही इस time पर कोई cut motion विगारा पास किया जाता है, इसमें केवल discussion होती ह budget पे और दोनों houses में 3-4 दिन के लिए चलती है, फिर आती है बारी scrutiny बादा departmental committees, इस process में तो जो समें departmental committees होते है, बहुत सारी parliament की 24 होती है यह, यह जो है एक एक चीज़ देखती है कि किस minister ने कितने demand for grant की है, किस minister ने कितने demand for grant की है, क्या वो demand for grant है, वो justified है या नहीं है, वो कम होनी चाहिए, वो जादा होनी चाहिए, और इस रिगार्णिक पे वो पूरी scrutiny करती है, पूरी details देखती है चीज़ की, उसके बाद एक reports बनाती है, और यह जो reports है, इनको submit कर देती है, दोनों houses को पारलेमेंट की है, इसको हम कहते है, scrutiny by the departmental committees, फिर बारी आती है, जब सबस reports मिल जाती है, departmental committees की, तो उसको reports को अच्छे तरह देखती है, लोकसभा, और लोकसभा के अंदर फिर voting होती है, demand for grants की, तो जब voting हो जाती है, उसके की बाद जो demand for grant है, it becomes a grant, सब तको केवल demand रहती है, और इसको demand जब grant बनती है, उसको voting के बाद ही वो grant बनती है, तो इस stage के cut motions pass की जाते है, cut motions क्या होते है, basically, ये motions होते है, basically, reduce करने के लिए, जो demand for grant है, उसको, तो ये तीन तरह के होते है, policy cut motion, economy cut motion, and token cut motion, तो जो policy cut motion होता है, वो एक member of parliament तब initiate करता है, अगर वो कहता है, मैं तो policy के ही खिलाफ हूँ, यानि कि जो demand for grant की policy है, मैं उसके खिलाफ हूँ, and इसमें होता क्या है, it states that the amount of the demand to be reduced to rupees 1, कि जितना भी आपने पैसा माँगए ठीक है, पर आपको के वह लेक रुपए मिलेगा, तो एक तरह से policy के against होना होता है, and जो इसके अंदर होता क्या है, कि जो member है, जो policy cut motion initiate करेगा, he can also give any alternate policy, कि ये policy तो गल्थ है, पर आप ये वाली policy लो, वो अपनी alternate policy भी दे सकता है, and the amount of the demand is to be reduced to rupees 1, अगर वो मानी जाती है, तो, economy cut motion होता है, उसमें हो कहता है, कि नहीं policy कि तो मैं against नहीं हूँ, policy ठीक है आपकी, पर आप इतने पैसे मांग रहे है, it is not right, ये जो है, ये कम में भी हो सकता है, पैसो में, तो ये तो economy को effect कर तो आप इतने पैसे ना मांगी, आप इसे कम मांगी है, and इस case में क्या होता है, it states that the amount of the demand must be reduced by specified amount, कि कोई particular amount है, उसको minus कर दो इसमें से, और उसके बाद आप अपनी demand को grant मना लीजिए, फिर आता है token cut motion, it ventilates a specific grievance that is within the sphere of the responsibility of the government of India, it states that the amount of the demand to be reduced by rupees 100, यानि कि token cut motion जो होता है, it it is not against the policy, nor it is against the economy, वर उनकी कोई specific grievance होती है, और उसको highlight करने के लिए, वो token cut motion, जो है member parliament का, वो initiate करेगा, और जो total amount है, event for grant का, जो demand है, उसमें से 100 रुपीस जो है, वो minus करने की बात करेगा, ताकि उसका जो grievance है, उसको highlight किया जा सके, और उसको redress किया जा सके, इसको हम कहते ह cut motion, तो इस team तरह के cut motions है, policy cut motion, economy cut motion है, token cut motion, बट अगर आप इसको समझेंगे practically, तो जो cut motion है, उसके relevance को ज्यादा नहीं है, हमारी parliamentary system of functioning में, क्योंकि यह जो है, यह लोगसावर में किया जाता है, और जो government power में होगी, वो लोगसावर में definitely majority में होगी, और अगर कोई government जो है, व अगर cut motion pass होता है, तो इसका मतलब यह भी है, एक तरह से, कि जो government है, हमारी, वो majority में नहीं है, लोगसावा में, and there can be a no confidence motion, अगर cut motion successful होता है, तो अगला step है, passing of appropriation bill, यह भी बहुत important step है, budget enactment में, क्योंकि जो constitution है, हमारा, it states that no money shall be withdrawn from the consolidated fund of India, except under the appropriation made by the law, तो इसका मतलब यह है कि जब तक appropriation made by the law नहीं होगी, तो consolidated fund of India में से कोई भी पैसा जो है, उसको withdrawn नहीं किया जा सकता, तो accordingly, एक appropriation bill जो है, उसको introduce किया जाता है, और उसके अदर दो चीज़े होती है, एक तो grants voted by the लोगसावा, यानि कि वो grants जिनको accept कर लिया गया है, लोगसावा में, and the second is the expenditure charge on the Solidated Fund of India, जो मैंने आपको बता है, सुप्रीम कोट की salary, judges की salary, president की salary, high court के judges की pensions भी गारा भी गारा, तो इन चीज़ों को पूरा करने के लिए, एक appropriation bill को pass किया जाता है, और वो appropriation act बन जाता है, जब उसको presidential accent मिल जाती है, तब तक it is an appropriation bill, but president के accent के बाद, it becomes an appropriation act, सबसे important बा और इसी कारण चीज़ों हमारा budget है, उसको shift करकर 1st February को किया गया सा, 31st February की जंगा, 31st time in the last working day of the February की जंगा, और इसका कारण यही था, कि अगर 31st April तक appropriation act जो है, पास होगा, तो तब तक का खर्चा कैसे होगा, तो there is a provision called vote on account, तो vote on account के तहट estimated जो expenditure होता है पूरे साल का, उसको divide by 6 करकर 2 महिने का खर्चा, यानि कि March and April का खर्चा जो होता है, ने सौरी, April और में का खर्चा होता है, क्योंकि March तक के budget, तो पिछले budget के साफ़समिकर पैसे होंगी, तो जो estimated expenditure होता है पूरे साल का, उसको divide by 6 करकर, और 2 महिने का जो खर्चा है, उनको advance मिल जाता है, vote on account के जरिए से, और जो vote on account की authorization है, वो हमारी लोगसभा के pass है, तो इसको कहते है, passing of appropriation bill को, और जो finance bill होते है, the finance bill is introduced to give effect to the financial proposals of the government of India for the following year, यानि कि वो financial proposals जो अगले साल में होती है, उसके लिए finance bill जो होता है, उसको introduce किया जाता है, और financial bill जो होता है, उसको same conditions होती है, as applicable to the money bill, and इसको 75 days के अंदर अंदर ही pass करना होता है, 75 days के अंदर अंदर financial bill को enact करना होता है, यानि कि passed by the parliament as well as the accent by the president, तो यह होगी stages is budgeting enactment, यह हमने सारी stages को cover कर लिया है, अब आग करते है, types of funds की, तीन तरहां के funds होते है, हम public account fund of India, and contingency fund of India, consolidated fund of India, article 266, public account of India, article 266, contingency fund of India, article 267, so article 266 का clause 1 है, वो बात करते है, consolidated fund of India का, India के बारे में, which includes all the proceeds of taxes and other revenues received by the government, either through loan, advance, or otherwise, is credited in the consolidated fund, and expenses of the government is met through the withdrawal of money from the consolidated fund, यानि कि include करता है, सारी proceeds जो taxes से आते हैं, या फिर किसी और source of revenue से आते हैं, to the government, चाहे वो loan हो, चाहे वो advance हो, चाहे कुछ और हो, and all the expenses of the government is met through the withdrawal of money from the consolidated fund of India, and इसमें सबसे important point ये है, कि there is no withdrawal possible from the consolidated fund of India, without the prior abdomen of the parliament, यानि कि parliament के approval के बीना कोई भी खर्चा नहीं किया जा सकता, consolidated fund of India से, article 266 का clause 2 है, जो वो बात करता है, public account of India की, तो public account of India में वो पैसे होते हैं, जो कि सरकार को receive होते हैं, but it is actually not government, उसके अंदर जैसे कि आप माले जी, provident fund deposits होगे, judicial deposits होगे, saving banks deposits होगे, departmental deposits होगे, remittances होगी, और so on, तो ये जो पैसे होते हैं, ये सरकार के नहीं होते, बट एक बात सरकार को मिलते हैं, कभी ना कभी इनको वापिस करना होते हैं सरकार को, तो ये जो होते हैं, Public Account of India में आते हैं, Article 262, Gloss 2 में, बट इसमें important point ये हैं कि इनको एग्रेक्टिव जो हैं, वो खर्च कर सकते हैं, उनको निकाल सकते हैं, and there is no prior approval of Parliament required in the case of Public Account of India. फिर बाग करते हैं, Contingency Fund of India कि ये Article 277 है, ये होते हैं, fulfill the immediate requirement of money, जैसा कि मैंने आपको बताया, Consolidated Fund of India में से कोई पैसे निकालने हैं, तो आपको पूरा Parliamentary procedure को follow करना पड़ेगा, Parliament से permission लेनी पड़ेगी prior, तो अगर मालीजी कोई unfortunate circumstance आ जाता है, कोई मिजबूरी आ जाती है, कोई आपदा आ जाती है, कोई डिजास्टर आ जाती है, कोई भी ऐसी बात हो जाती है, किस्ता टाइम नहीं है, मारे पास किम Consolidated Fund of India में से पैसे निकालें, उसको Parliament की procedure को follow करें, पर्लेमेंट की permission ले पहले, तो इस case के अंदर जो President है, हमारे President of India, वो क्या करते हैं, he can withdraw the money from the Continency Fund of India for the time being, और वो उस Contingency को meet करते हैं, और बाद में हो सकता है कि वो Consolidated Fund of India से Contingency Fund of India में बाद में पैसे transfer कर दिये जाएं, तो यह हो गया Contingency Fund of India to meet Unforcing Circumstances, तो आज हमने stages complete कर लिए हैं और funds को complete कर लिए हैं, The Indian Constitution has established an integrated judicial system with Supreme Court at the top and High Court below it, यानि कि सबसे उपर Supreme Court आती है, फिर नीचे High Court आती है, तो integrated judicial system है सबसे important point और साथ ही single system of court है, यानि कि बहुत जो state laws है, जो चाहें central laws को दोनों को इन्याक्ट करती है, same courts, और it is adopted from the Government of India Act of 1935, The Supreme Court was inaugurated on January 28, 1950, उससे बेले Federal Court of India होती थी, और Federal Court of India को रिप्लेस करकर जो Supreme Court of India आई थी, Supreme Court के बारे में हमें Constitution के कौन से आर्टिकल से पता चलता है, So, Article 124 to Article 147, in the Part 5 of the Constitutions, deal with the Supreme Court, यानि कि 124 से 147 आर्टिकल तक, जो कि Part 5 में में मेंचिन है हमारे Constitution के, वो हमारी Supreme Court से डील करते हैं, So, बात करते हैं, appointment of judges की, तो जो यह appointment की जाते हैं, यह judge, यह president के द्वारा की जाते हैं, and the Chief Justice of India is appointed by the President after consultation with such judges of the Supreme Court and High Court as he deems necessary, यानि कि President को जिन जिस Supreme Court के या High Court के जजज़े से बात करना जरूरी लगेगा, उनसे बात करकर वो Chief Justice of India को appoint करते हैं, और जब Chief Justice of India को appoint कर लेते हैं, तो जो बाकिज़ेस होते हैं Supreme Court के, उनको appoint करने के लिए, जो consultation with Chief Justice of India से वो करना जरूरी है, it is obligatory to consult Chief Justice of India, to appoint judges other than the Chief Justice of India, तब जो question आता है मन्मों यह आता है कि, आपर consultation का क्या मतलब है, तो consultation का मतलब यहापर अलग-अलग दिया गया है, 1982 में first judge case हुआ था, उसके अंदर Supreme Court ने कहा था कि, consultation का मतलब यह है कि केवल पूछना, यह ज़रूरी नहीं है कि President जो है, वो Chief Justice of India की बात मानेंगे या नहीं मानेंगे, बट पूछना आवश्रिक है, बट 1993 second judge case, उसमें उन्होंने कहा कि जो Chief Justice of India है, उनकी जो advice होगे President को, that will be binding, और जो President है उनको उनकी बात को मानना ही पड़ेगा, Chief Justice of India है मों अपने advice कम से कम दो ज़र्ज से पूछ कर ही देंगे, उसके बाद third judge case हुआ 1998 में, उसमें उन्होंने कहा, Supreme Court ने, that there should be a consultation of the plurality judges, यानि कि अकेले Chief Justice of India की मजज़ नहीं चलेगी, उनको जो है advice लेनी होगी, और four senior most judges of the Supreme Court एक कोलीजियम बनेगा, जिसके अंदर चार senior most judge होंगे Supreme Court के, और जो CGI हैं उनसे advice लेंगे, और अगर उनमें से कोई दो भी मना करते हैं, तो वो जो advice से वो आगे नहीं जाएगी, अगर उन चारों में से कम से कम तीन लोग हा करेंगे, तो Chief Justice of India जो हैं वो President को advice आगे देंगे, और जो Supreme Court के judge हैं उनको elect किया जाएगा, appoint किया जाएगा, अब बात करते हैं 99th Constitutional Amendment की, ये NJAC था, National Judicial Appointment Commission, ये एक amendment हुई थी Constitution में और इसको इनएट किया गया था, एक commission मिनाया गया था, to appoint the judges of the Supreme Court, बट हुआ क्या, इसको quash कर दिया गया, इसको unconstitution एगोशित कर दिया गया था, इन दर 4th judge case of 2015, 2015 के 4th judge case में, इसको unconstitution एगोशित करकर इसको quash कर दिया गया था, और जो पुराना collision का system था उसको again reinstate कर दिया गया था, तो presently जो collision system है, उसी को follow किया जा रहा है, Supreme Court के judges को appoint करने में, अब बात करते qualifications की, तो he should be a citizen of India, पहरी बाद सबसे ज़रूरी, कि वो कम से कम, वो इंडिया के भारत की citizen होने ज़रूरी है, यानि कि वो जज होने चाहिए कम से कम 5 साल के लिए, या फिर अलग-अलग इसे दो हाई कोट के इंडिया कम से कम 5 साल के लिए, और इसके अलावा second condition में choices हैं, first condition ये थी, कि या तो वो जज हो 5 साल के लिए हाई कोट के, second, यानि कि वो किसी भी हाई कोर्ट या फिर अलग-अलग हाई कोर्ट के लिए सक्सेशन में 10 साल के लिए वकील रह चुके हूँ, third, यानि कि पहली कंडिशन है, यानि कि पहली कंडिशन है, और इन क्वालिफिकेशन से हमें ये भी बता चलता है, कि there is no minimum age to be a judge of the Supreme Court of India, कोई minimum age जो है वो constitution हमें नहीं बताई है, अब बात करते हैं tenure की, तो जो maximum age है Supreme Court of India के judge की, that is 65 years, उसके लावा he can resign from the office by writing to the president, and he can also be removed from his office by the president on the recommendation of the parliament, तो ये बात होगे tenure की, अब बात करते हैं की जो तीसरी बात की हमें tenure में की उनको निकाला जा सकता है, on the recommendation of the parliament to the president, तो बात करते हैं की क्या process है जो removal का process है, तो जो हमारे Supreme Court के judges हैं उन दो grounds पर remove किया जा सकता है, एक तो है जी proved misbehavior, और दूसरा है incapacity, तो जो बात होती है जो removal का motion है, और जिस भी house में इसको initiate किया गया है, उस house में उसकी speaker को या फिर chairman को जो भी presiding officer है उसको देना होगा, अब इनके बात मर्जी होगी speaker या chairman की क्योंगा accept करते हैं इस motion को या नहीं करते हैं, in case वो accept कर लेते हैं, तो जो speaker या फिर chairman है, they will constitute a three member committee, जो जांच करेगी कि ये जो charges लगाए गए है, incapacity के या फिर prove misbehavior के ये सच है या गलत है, और जो committee होगी, it will consist of the chief justice or the judge of the supreme court, a judge, a chief justice of the high court, and a distinguished jurist, उसके बाद अगर जो committee है, वो जांच करेगी और committee ratify करेगी, कि judge guilty है के नहीं, तो in case अगर committee ratify कर देती है, yes, that the judge is guilty of misbehavior, or is suffering from any incapacity, then the house can take up the consideration of the motion, और उसके बाद जो ये motion है, it must be passed by special majority of both the houses, तो यहाँ पर special majority का क्या मतलब है, जो मैंने आपको पहले बिताया था, two-third of the members present and voting, यानि कि जिते भी लोग present है, और साथ की साथ voting में भाग भी ले रहे हैं, तो कुछ लोग ऐसे भी हो सकते हैं, कि जो केवल हाँ पर present हो, but they may not take part in the voting, तो जो लोग present हैं, और साथ की साथ voting में हिस्सा भी ले रहे हैं, उन में से कम से कम two-third लोग जो हैं, वो इस motion को support करें, apart from that, more than half of the total strength of the house, यानि कि जित्ती भी strength है house की, उसमें से कम से कम, half जो strength है, वो support करें इस motion को, और अगर दोनों houses में, अगर special majority से motion pass हो जाता है, then, an address is presented to the president for the removal of the judge, and finally, the president passes an order removing the judge, तो ये process है, जो follows किया जाता है, remove करने के लिए Supreme Court के judge को, तो बात करते हैं आगे, active chief justice, ad hoc judge, retired judge, के बारे में, तो जो president of India है, वो appoint कर सकते हैं, chief justice को, की absence में, acting chief justice को, तीन cases में, अगर जो chief justice of India है, उसका office vacant हो, या फिर जो chief justice of India है, they are temporarily absent, और the chief justice of India is unable to perform the duties of his office, तो इस case में, किसी भी Supreme Court के और judge को, वो president of India, active chief justice गोशित कर सकते हैं, फिर बात करते हैं, ad hoc judge की, in case अगर Supreme Court में, कोरम पूरा नाख हो रहा हो, तो जो हमारी chief justice of India है, वो appoint कर सकते हैं, किसी भी judge को, high court के, तो कोरम को पूरा करने के लिए, जो chief justice of India है, हैं, वो appoint कर सकते हैं, किसी भी high court judge को, as an ad hoc judge, पर उसके लिए, प्रायल approval of president के अविश्चता होगी, और साथ में, जो chief justice of that particular high court, जिस high court के judge को, वो appoint कर रहे हैं, as an ad hoc judge, उनके approval भी ज़रूरी होगी, तो this is the concept of ad hoc judge, अपार्ट रम जाट, कि जो chief justice of India है हमारे, वो request कर सकते हैं, किसी भी retired supreme court के judge को, या फिसी भी retired high court के judge को, जो कि eligible थे to be appointed as the supreme court judge, कि आप please act करो as a supreme court judge for a temporary period, so this is the concept of retired judges, बात करते हैं, procedure of supreme court के बारे में, तो supreme court है, with the approval of the president, can make rules for regulating generally the practice and the procedure of the court, यानि कि जो practice and procedure of the court है, यानि कि जो भी rules है, regulations है, उसको जो है, वो supreme court decide कर सकती है, पर उसकी approval चाहिए president की, and apart from that, article 143 जो है, जिसके तहर जो president है, वो advisory, जो rediction जो है, basically supreme court की, जिसके तहर जो president है, हमारे, वो कोई भी question बूच सकते है supreme court से, और supreme court उसका answer करती है, it is not necessarily, consisting of five chief judges of the supreme court, यानि कि 143 आर्टिकल के अंदर, जब कोई president advice मांगे, supreme court से, तो जो advice render करेंगे, उसके लिए कम से कम 5 judges का bench होना अविश्यक्त है, otherwise जो बागी cases होते हैं, उसमें around team judges का bench होता है, not less than 3 judges, so it is about the procedure of supreme court, जो हमारा judicial structure है, उसमें सबसे उपर आता है supreme court, और उसके निचे आता है high court, तो यानि कि जो high court है, या हमारी supreme court और lower court के बीच में आता है, supreme court के नीचे, और lower court के उपर, जो हमारा constitution है, वो कहता था पहले, कि yes, there must be a high court in every state of India, तो माले लिए कि अगर 29 states है, तो 2090-29 states में high court होनी चाहिए, बट विट इस 7th amendment, जो 7th constitutional amendment हुई 1956 में, तो उसको बाद एक change आया, और allow कर दिया हमारी constitution ने एक तरह से, high courts for, a single high court for one or more states, for two or more states, as well as for two or more states, और for two or more states and a union territory, तो माले लिजे कि जैसे पंजाब और हर्याना high court है, तो it is a single high court for both the states of Punjab, as well as Haryana, तो प्रेजिदेटली इंडिया के अंदर 24 high courts है, और देर थ्री common courts, common high courts, and दिली is the only union territory, जिसके पास अपनी खुद की high court है, तो देरा 7 union territories in इंडिया, आउट अट उस देम, ओनी वन दिली is the union territory, which has its own high court, बाकी 6 की 6 union territory है, उनके मास high court नहीं है, and it is up to the parliament, parliament by law, जो है वो decide करता है, कि जो कौन सी high court, की जो reduction है, उसको increase भी कर सकता है, और उसको decrease भी कर सकता है, तो वो increase करके, किसी union territory को include भी कर सकता है, and decrease करके, किसी union territory को exclude भी कर सकता है, तो बात करते हैं organization की तो organization of high court में आप सबसे बहुत जानते हैं कि किते judges होते हैं तो it is not mentioned in the constitution कि एक high court में किते judges होंगे and it is decided by the president from time to time but it is final कि एक तो chief justice of high court होगा उसके लावा और भी वह सारे judges होंगे पर उनका जो number है कि किते judges होंगे it is not fixed by the constitution and जो हमारे president है हमारे country के वो decide करेंगे from time to time कि किते judges होने चाहिए particular high court में तो appointment कैसे होती है जो chief justice of India है उनको consult करते है president और साथ ही वो consult करते है governor of the particular state जिसकी high court है और उसके बाद एक chief justice of high court को nuked किया जाता है पर जो third judge case हुआ था 1998 में उसमें ये कहा गया था कि जो consultation है chief justice of India से it is not solely chief justice of India उनको collegium से consult करना होगा chief justice of India को जो include खरेगा दो senior most judge of the supreme court को और उनसे consult करने के बाद ही वो president को बताएंगे कि कौन है जिनको chief justice of high court nuked करना चाहिए और जब chief justice of high court नियुक्त हो जाएंगे उसके बाद जो बाकी judges है उनको नियुक्त करने के लिए प्रेजिदेंट chief justice of India को advice लेंगे एक कंसल्ट करेंगे साथ ही governor को कंसल्ट करेंगे और साथ ही उस chief justice of high court को भी कंसल्ट करेंगे और इसमें एक और important point है बहुत वो ये है कि मान लेजिए कोई high court है जो कोई comment है two या two से जादा states के लिए तो उस case में क्या होगा कि जो governor है उन सारी states के governor को कंसल्ट करना पड़ेगा कि मान लेजिए कि पंजाब और हर्याना high court है उसके किसी judge को अगर नियुक्त करना है तो chief justice of India को करना पड़ेगा उसके इलावा governor of both Punjab as well as हर्याना को कंसल्ट करना पड़ेगा और साथ ही जो chief justice है पंजाब और हर्याना high court के उनको भी कंसल्ट करना पड़ेगा तो ये है complete appointment का procedure अब आग करते qualification की a person to be appointed as a judge of a high court should have the following qualifications first he should be a citizen of India second he should have held a judicial office in the territory of India for 10 years or he should have been an advocate of a high court or high courts in succession for 10 years यानि क्या तो उन्हें कोई judicial office territory of India में hold किया हो 10 सालों से जादा के लिए या फिर हो advocate रहे हो high court के या फिर किसी high courts के succession में for more than 10 years तो again it is clear that there is no minimum age for the judge of a supreme court यानि कि कोई minimum age नहीं प्रिस्क्राइब करता है हमारा constitution कि कम से गम इतने साल के होंगे तब भी वह उनको appoint किया जा सकता है as a high court judge तो बात के ज़िए tenure की तो as is कोई tenure fix नहीं किया हुआ है high court के judge का बट हाँ एक तो maximum age decided है that is 62 उसके इलावा जो है जो age का कोई question अगर आता है कि age 62 या कोई age related issue है high court की किसी judge का then it is decided by the president in the consultation with the chief justice of India and the decision of the president will always be final in that case apart from that he can resign from his office by writing to the president he can be removed from his office by the president on the recommendation of the parliament and he also will create his office if he becomes the judge of a supreme court और a judge of some other high court यानि कि अगर उनको supreme court का judge निक कर जया जाता है किसी high court judge को तो अपमें high court की judge के office को vacate कर देंगे और अगर उनकी transfer हो जाती है किसी high court से तो उस case में वह जो अपनी पुटानी high court है उसके office को vacate कर देंगे जो removal का process है supreme court की judge का वो बिल्कुल सेम है high court की judge का भी और हम थोड़ा से briefly जान लेते है यार्प कलने के लिए कि क्या था वो removal का process तो remove करने के लिए किसी भी supreme court या high court की judge के लिए there are two grounds proved misbehavior and incapacity और इसके लिए कम से कम 100 members का in the case of Lok Sabha and 50 members in the case of Rajya Sabha there must be a motion signed by minimum 100 members in Lok Sabha and minimum 50 members in the Rajya Sabha and it is up to the speaker and chairman कि वो admit करते है motion को या नहीं करते है अगर वो admit करते हैं तो there will be an investigation by a committee and the committee must consist of the chief justice or the judge of the supreme court a chief justice of a high court a distinguished jurist और अगर committee जो है वो find करती है कि हाँ जो ये particular judge है जिसके खिलाफे motion initiated हुआ है removal का he is guilty उस case में क्या होगा जो house है it will take the matter for the consideration or the motion for the consideration उसके बाद दोनों houses को pass करना होगा motion को special majority से special majority का मतलब है कि two-third of the members present and voting and more than 50% of the total strength of the house और अगर एक भी house में ये motion नहीं पास होता है then the motion will immediately lapse at that point और अगर पास हो जाता है दोनों house इस पास कर देते हैं then an address is presented to the president for the removal of that judge and finally the president will pass an order removing the judge तो जो जो रिमोबल of high court judge है it is a very tedious process and it is as difficult as removing a judge of a supreme court क्योंकि बिलको same procedure है जो कि follow होता है the removal of the supreme court judge as well as the removal of the high court judge और इसमें बहुत important point ये भी है कि जो judges है supreme court या high court के they are removed they are not impeached जो word है ना impeachment it is used only for the president जो हमारा constitution है अगर आप इसको bearject में find करेंगे आप internet पर भी तो आपको प्रता चलेगा कि जो impeached word है it is used only for the president and for the removal of the judge of supreme court high court removal of vice president and बहुत सारी cases है उन सब cases में we will use the word removal and not the word impeached फिर बात करते हैं active chief justice की तो जो president है हमारे वो appoint कर सकते हैं किसी भी judge को high court के as a chief justice of a particular high court अगर chief justice जो high court के उनका office vacant हो या फिर वो absent हो या फिर वो किसी भी और कारण से अपनी duties को perform नहीं कर पा रहे हो तो इन तीन cases में there can be appointment of an acting chief justice by the president of India then we have additional and active judges जो president है वो किसी duly qualified person को appoint कर सकते हैं as an additional or acting judges दो case में या तो अगर काम बहुत जादा हो supreme court का किसी particular reason से उस time में या फिर काम बहुत जादा backlog ही करता हो गया हो तो उस case के अंदर president appoint कर सकते हैं acting और additional judges को पर उनकी एश्वा 62 से जादा नहीं होनी शाहिए and they will act as the high court judge जब तक की permanent judges जो हैं वो वापस नहीं आड़ाते अब बात करते हैं retired judges की भी तो जो हमारे chief judges of India है sorry जो हमारे chief judges of particular high court है वो request कर सकते हैं किसी भी retired judge of the high court को चाहिए वो कोई और high court हो चाहिए वो particular same high court हो क्या please act as a high court judge for a temporary period पट उसके लिए एक तो approval of the president is required एक previous consent होना चाहिए प्रेजिदेंट का प्रेजिदेंट से पहले पूछ का रखना होगा उनको कि हम इसको appoint कर सकते हैं या नहीं and also the consent of that particular person is required यानि कि जो retired person है वो वो एक अग अस ज़द्व of the high court उसकी consent होना भी अवशक है and such a judge is entitled to such allowances as the president may determine यानि कि president जो है वो decide करेंगे कि उनको क्या allowances or salaries मिलेंगी तो ये बात की हमने high court की jurisdiction and powers of the high court तो पहले बात करते हैं original jurisdiction की तो जैसा कि मैंने आपको supreme court के time पर मताया था कि original jurisdiction का मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है कि वो power high court की जिसके अंदर it can hear disputes in the first instance not by the way of appeal यार यार ये कोई appeal के माधियम से किसी lower court की decision के against appeal नहीं बलकि directly अगर supreme court बलकि directly अगर high court hear करे कोई case तो उसको हम कहेंगे original jurisdiction तो it extends to the following matters of admirality, will, marriage, divorce, company laws and contempt of court second disputes relating to the election of members of parliament and state legislatures third regarding revenue matter or an act order or done in revenue collection fourth enforcement of fundamental rights of citizens article 226 मेरे आपको बताया था कि जो red jurisdiction है supreme court की that is not exclusive because high court के पास भी जो power है fundamental rights को enforce करने की cases order to be transferred from a subordinate court involving the interpretation of the constitution to its own file तो इन केसे में जो supreme court के पास high court के पास original jurisdiction होती है apart from that the four high courts Calcutta, Bombay, Madras and Delhi high courts have original civil jurisdiction in case of higher value 1973 से पहले Calcutta, Bombay और जो Madras high courts थी उनके पास original criminal jurisdiction भी होती थी बट जब 1973 में criminal procedure code आया C.E.R.P.C. उसके बाद change करकर उसको abolish कर दिया गया, तो फिलाल जो original jurisdiction है वो इंचे case में ही है, second is writ jurisdiction, writ jurisdiction का मतलब है writ issuing power, तो जो high court है वो पास दना के writ को issue कर सकता है mandamus, certiorari, prohibition, co-veranto and habeas corpus, तो जो article 226 र constitution का, it empowers the high court to issue rates in the case of violation of the fundamental rights or for any other purpose, तो जहां पर जो यह word लिखा गया है for any other purpose, यह बहुत important है क्योंकि it widens the scope of the writ jurisdiction of the high court more than the writ jurisdiction of the supreme court क्योंकि जो article 32 में supreme court writ jurisdiction मिलती है it is only in the case of violation of the fundamental rights but जो for any other purpose mentioned है article 296 में that widens the scope of writ jurisdiction of the high court क्योंकि वो ordinary legal right के case में भी अपने writ jurisdiction का तहर सुप्रीम कोट में जा सकता है याकि वो article 226 के तहर he can move to the high court तो यह हो गए writ jurisdiction now we will move to appellate jurisdiction a high court is a primary court of appeal यह करता है appeal against the judgments of the subordinate courts functioning in its territorial jurisdiction यानि कि जो भी territorial jurisdiction है high court की मालने जीए circle जो है it is the territorial jurisdiction of the high court तो इस jurisdiction के अंदर जो भी subordinate courts होंगे उसकी जो decisions होंगे उसकी against जो भी appeal होगी that will lie to the high court और जो appealed jurisdiction है high court की that is both in civil as well as criminal cases so it is wider than the original jurisdiction of the high court तो यह बहुत important point है प्रिजिन point of UCB statement में कोशे ना सपता है कि चार्ज statement दी और आपको बताना हो कि इन में से कौन कौन सी correct है तो if there is a statement like appellate jurisdiction has a wider scope than the original jurisdiction of the high court it is true now it is another one is supervisory jurisdiction a high court has the power of superintendence over all courts and terminals functioning in its territorial jurisdiction तो जो high court है उसके पाद superintendence की power है किसी भी और court पर जो भी administer हो रही है in the territorial jurisdiction of that high court माली जो पंजाब और हर्याना high court है तो जो पंजाब और हर्याना के अंदर जो भी subordinate courts होंगे या tribunals होंगे उनकी functioning पर supervisory यानि की superintendence की power है high court के पास बट इसके अंदर दो exceptions है जो military courts होते हैं या military tribunals होते हैं जो उन पर यह applicable नहीं होगा jurisdiction जो high court है वो subordinate courts के उपर administrative control भी exercise करता है तो इसके points है बहुत सारे एक तो पहला point है कि जो high court है उसको consult किया जाता है गवर्नरे के द्वारा in the matters of appointment posting and promotion of district judges and in the appointments of persons to the judicial services of the state other than district judges जानि कि district judges और उसके अलाग़ कोई और judge भी होगा judicial service में state के तो उसकी appointment, posting and promotion में जो है governor consult करेंगे high court को also it deals with the matters of posting, promotion grant of leave transfers and disciplines of the members of the judicial services of the state other than the district judges also अगर मानली जी की कोई case है जो कि pending है किसे subordinate court में पर high court को ऐसा लगता है कि वो उसकी territorial jurisdiction में है and high court feels कि उसके अंदर कोई substantive question of law है that requires the interpretation of the constitution तो वो उस case में high court उस case को अपने पास लेकर आ सकती है और खुद उसको decide कर सकती है और यह अगर ऐसा भी कर सकती है को case को ले जो question है substantive question है law का या फिर interpretation of constitution है उसको करे और बाद में लोटा दे के subordinate court को तो यह power भी है control over subordinate courts में and another point is जैसे की law binding by the law declared by the supreme court is binding in all the courts of the India similarly a law declared by the high court is binding on all the subordinate courts functioning in the territorial jurisdiction of that particular high court तो यह बात की हमने control over subordinate courts की अब बात करते हैं a court of record की तो जो high court है it is also a court of record तो court of record में दो बाते आती हैं एक तो जो judgments होती है proceedings होती है या फिर acts होते है high courts के they are permanently recorded as a perpetual memory and testimony इनको evidentory value दी जाती है and it cannot be questioned जब भी उनको produce के जाएगा किसी भी subordinate court में and they are recognized as legal precedents and legal differences और second point इसके इंदर जो आते हैं वो है it has the power to punish for contempt of court either with simple imprisonment or with fine or with both यानि कि एकर contempt करता है कोई high court का तो उसको punish किया जा सकता है either by simple imprisonment or by fine or by both पर जो contempt of court word है it is not defined anywhere in the constitution and the last important power of the high court is the power of judicial review तो जो word है judicial review it is nowhere mentioned in the constitution कोई constitution में कहीं पर ये नहीं लिखा कि judicial review का नहीं कि it is against the constitution it is not in harmony with the constitution तो it is not exclusive तो ये है power than jurisdiction of high court original jurisdiction, writ jurisdiction, appellate jurisdiction, supervisory jurisdiction, control of subordinate courts, a court of record, power of judicial review तो बात करते है गवर्नर की तो जैसे की union executive की बात किती है हमने तो center के लेवल पर एक union executive होता है जो और union executive के अंदर पांच चीज़े आती है president, council of ministers including prime minister, vice president, attorney general of India and controller and auditor general of India तो उसी तरह से एक state executive होता है state executive में पांच चार चीज़े आती है एक होता है governor, then chief minister, then council of ministers and the advocate general of the state तो आज हम बात करने जा रहे हैं governor की तो जिस तरह हमारे center के लेवल पर दो heads होते हैं एक de jure and एक होते हैं de facto उससे तरह हमारे state के लेवल पर भी एक de jure head होते हैं और एक de facto head होते हैं तो center के लेवल पर de jure head होते हैं president और state के लेवल पर होते हैं governor and de facto head होते हैं prime minister center के लेवल पर और state के लेवल पर होते हैं chief minister तो almost same तरह के functioning को हम use करते हैं as the center as well as the state तो जो article 153 से लेकर article 167 है यह part 6 में आते हैं it deals with the state executive of our constitution तो बात करते है governor के governor जो है वो एक nominated head है जैसे के मारे president head है he is only a titular or constitutional head और a de jure head यानि के वो के लेवल नाम के ले head है और उनको काम करना परता है councilor ministers की advice पर ही बट जो हमारे governor है वो dual role को नहीं भाते है apart from being the executive head of the state he also acts as an agent of the central government तो therefore he has a dual role as an agent of the central government and as the head of the state जब हमारे samizhan की शुरुआत हुई थी तब हमारे samizhan कहता था कि हर state में एक नाएक governor होना आवशक है but with the 7th constitutional amendment of 1956 जिसके तहर हाई courts में भी change वाता है कि उसके बाद ही 7th constitutional amendment of 1956 के बाद ही जो हाई court है एक से ज़्यादा state के लिए एक ही हाई court का provision आया था similarly the 7th amendment 1956 facilitated the appointment of the same person as the governor for two or more states तो बात करते है appointment की कि governor को किस तरह से न्युक्त किया जाता है so the governor is neither directly elected by the people nor indirectly elected by a specially constituted electoral college as in the case of the president यानि की ना ही उसको directly elect किया जाता है ना ही उसको indirectly elect किया जाता है he is merely appointed by the president और president की मर्जी होती है कि वो किसको appoint करेंगे usually he is a nominee of a central government क्योंकि वो central government के nominee इसलिए कहते हैं उनको क्योंकि जो council और ministers से उनकी advice पर ही president नियुक्त करते है governor को but as held by the supreme court in 1979 the office of the governor of a state is not an employment under the central government ये एक independent constitutional body या और office है and it is not under the control or subordinate to the central government but ये एक बहुत वेग बात है क्योंकि जो governor है उसको president जो हो किसी ताइप हटा सकते हैं उनको कह सकते हैं कि I don't like you अब मैं आपको हटा सकता हूँ आपको हटा रहा हूँ और अगर governor पूछे कि भाई मैंने क्या किया ऐसा just I don't like your face वो ये क्या कर भी हटा सकते हैं president के पास पूरी power है और governor के पास कोई भी safe card available नहीं है अपने आपको बचाने से बचाने के लिए हमारे समिधान में दो minimum qualification लिखे हुई है governor के लिए एक तो he should be a citizen of India second he should have completed the age of 35 years इसके लावा ये तो constitution में mentioned है ये वो qualification है उसके लावा दो conventions है जो आम तोर पर follow की जाती है governor को appoint करने के time पर वो है पहली कि he should not belong to the state in which he is to be appointed as the governor मान लेजिए कि कोई Punjab का governor आपने करना है appoint तो आम तोर पर कि उस इंसान को Punjab का governor नहीं appoint किया जाएगा जो खुद Punjab से belong करेगा या similar to the other state similarly applicable to the other state आनि कि अपने state के विक्ति को उसी state का governor नहीं बनाया जाता आम तोर पर और जो second convention follow की जाती है वो ये की जाती है कि जब भी governor को appoint किया जाता है तो president इस बात का ध्यान रगते हैं कि वो एक बाद चेफ मिनिस्टर जो है state के उनसे बात कर ले कि हमने इसको appoint कर रहा हूं governor या हमने को किसको appoint करना चाहिए governor क्योंकि जो functioning है state की वो governor और चेफ मिनिस्टर ने देखनी है और वो इसलिए किया जाता है ऐसा ताकि कल को कोई टक्राव ना हो governor और चेफ मिनिस्टर के बीच में तो ये बात की हमने appointment की है अब बात करते हैं conditions of the governor office की तो constitution हमारे कुछ conditions जाता है governor के office की वो है तो सबसे पहली और foremost condition है वो ये है कि he should not be a member of either house of parliament यानि कि लोगसभा और राज़सभा के वो member नहीं होनी चाहिए और a house of the state legislature यानि कि विधानशभा और विधानशभा परिशर के भी member नहीं होनी चाहिए अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जो कि किसी भी house का राज़सभा या लोगसभा या विधानशभा या विधानशभा या विधानशभा या विधानशभा परिशर किसी particular state का member है और उसको चुना जाता है as the governor of a particular state तो उसको vacate करनी पड़ेगे अपनी seat उस particular house में जिसका भी वो member है second condition he should not hold any other office of profit third condition he is entitled without payment of the rent to the use of his official residence यानि कि जो राज़भावन होता है governor house हो हम कहते हैं राज़भावन तो he is entitled to राज़भावन without any extra payment he is entitled to such emoluments, allowances and privileges as maybe determined by the parliament यानि कि parliament decide करते हैं उनकी salary को, allowances को और उनकी privileges को और अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जिसको governor बिना लिया जाए दोनों states का, एक से ज़्यादा state का तो पालिप प्रेजिडेंट के कहने पर या जैसा प्रेजिडेंट decide करेंगे उस ratio में जो दोनों states ने जिन जिन का वो governor होंगे वो उनके emoluments और cell risk को बाढ़ देंगे अपस में और यह कौज important point यह है कि जो emoluments और allowances ने गवर्न के उनको कम नहीं किया जा सकता है उनकी term के द्वरान apart from that a governor enjoys a personal immunity from legal liability for his or her official acts during his term of office he is immune from any criminal proceedings even in respect of his personal act या इनकी उनको total criminal immunity है during term कि उनके उपर कोई भी criminal proceedings को initiate नहीं किया जा सकता नहीं उनको arrest किया जा सकता नहीं उनको imprison किया जा सकता हाला कि दो मन्त का notice देने के बाद उनके उपर civil proceedings initiate की जा सकती है but that too only in the case of his personal acts और जो ओत होती है governor की यह जो chief justice of the concerned state high court है वो करवाते हैं ओत को affirm और अगर वो ना available हो तो जो senior most judge होता है high court का उस particular state की वो affirmation कराता है ओत की term की बात करेंगर governor की तो 5 years की term होती है and he holds the office as long as he holds the pleasure of the prime president of India president जब चाहे उनको हटा सकते है उनके पस कोई भी safeguard नहीं है कोई भी उनके पास ground safety नहीं है कोई भी ऐसे grounds mention नहीं है जिनके उपर उनको हटा रहा जाए उनको कभी भी president हटा सकते है also उनको transfer भी कभी भी कर सकते हैं president from one state to another but also a governor is eligible for the appointment either in the same state or in some other state दोनों cases में he is eligible for the reappointment अब बात करते हैं constitutional position की governor की तो जो governor है वो केवल constitutional head है केवल nominal head है और जो governor है वो दो तरीके से काम करता है either on the aid and advice of the council of ministers यानि की CM जो है उनकी advice पर और दूसरे case में कुछ cases ऐसे होते हैं जो constitutional में mentioned है उन cases के अंदर गवरनर अपनी discretion का इस्तमाल कर सकता है तो executive power of the state shall be vested in the governor and shall be exercised by him either directly or through officers subordinate to him in accordance with this constitution ये कैता है article 154 article 163 कैता है there shall be a council of ministers with the chief minister as the head to aid and advise the governor in the exercise of his functions except insofar as he is required to exercise his function in his discretion article 164 कैता है the council of ministers shall be collectively responsible to the legislative assembly of the state और जो ये collective responsibility का clause है it is one of the most important clause because it is the foundation of the parliamentary system of government of a state तो अब जानते हैं कि क्या difference है basically president में और governor में या क्या powers में difference है या क्या constitutional provisions में difference है तो सबसे बड़ा difference तो यह है कि president जो है उसके case में ऐसा कोछ नहीं लिखा बट governor के case में लिखा हुआ है कि there is a possibility of the governor acting at times in his discretion but no such policy has possibility has been NVC chased for the president यानि कि constitution में ऐसा कहीं नहीं लिखा कि president जो है परे discretion में कभी कबार काम कर सकते हैं but in the case of governor it is clearly mentioned कि जो हमारी governor है they can act in his discretion and also after the 42nd amendment of 1976 जो ministerial advice है council of ministers की center में it is binding on the president अगर वो दुबारा कह देते हैं कि हां in fact the 42nd amendment उन्हें तो binding ही कर जया था कि परली बार में ही advice मानी पड़ी ही council of ministers की but after 44th amendment of 1978 there is a possibility for president के वो कह सकें कि हां please reconsider my advice but अगर same advice दुबारा रेंडर करते हैं council of ministers then it is binding on the president but no such binding provision is for the governor तो एक तो दो main difference यही है आपर और एक और provision है constitution का जो governor की discretionary power को और भी जादा वाइडन करता है because if any question arises whether a matter falls within the governor's discretion or not then the decision of the governor is final and the validity of anything done by him can not be cold in question on the ground that he ought to or not ought to have acted in his discretion यानि कि जो governor है particular state के वो ही decide करेंगे कि जो matter है वो उनको discretionary power को अपनी इस्तिमाल करना चाहिए था या नहीं करना चाहिए था और इस चीज़ को किसी भी court of law में चैलेंज नहीं किया जा सकता financial powers, judicial powers, veto power of governor and discretionary powers जो आगे हम देखेंगे कि जो veto power है governor की it is a little bit different from the veto power of the president also तो उसको भी हम discuss करेंगे और साथ ही important point जो मारी दिबांग में आएगा वो यह है कि governor has no diplomatic, military or emergency power like the president नहीं उनकी पस कोई diplomatic power है नहीं कोई military power है और नहीं कोई emergency power है जैसे कि president के पास available होती है तो let's we will begin with executive power so executive power और governor are जो भी सारे executive actions होते हैं government की state के they are formally taken in his name he can make rules specifying the manner in which the orders in other instruments made and executed in his name shall be authenticated he can also make rules for the more convenient transaction of the business of a state government also the most important point about the executive power of the governor is that he is the person who appoints the chief minister and the other ministers and they also hold the office during the pleasure of the governor यानि कि जो भी council of ministers है और जो भी chief minister है उनको governor appoint करते हैं और वो जो office भी hold तभी तक की करते हैं जब तक के governor का pleasure है हाला कि usually उनके पास कोई description नहीं होते ही गवर्णर के पास इस case में क्यूंकि जो भी majority में जीती है डिरेक्ट इलेक्शन में government उनी को उनको इलेक्ट करना होता है उनी की members को उनको इलेक्ट करना होता है but still it is a very important executive power he also appoints the advocate general of a state and also determines his remuneration and जो advocate general है वो भी office अतना उनके pleasure के दुरान ही hold करता है he appoints the state election commissioner and determine his condition of service and tenure of office हाला कि जो state election commissioner है उसको remove करने का तरीका अलग है और उनको remove बिलकुल से उसे तरीके से किया जाता है जिस तरह से एक judge, high court के judge को remove किया जाता है he appoints the chairman and the members of state public service commission however they can be removed only by the president and not by a governor he can seek any information relating to the administration of the affairs of the state and proposals for legislation from the chief minister ये बिलकुल सेम पावर है जैसे president के पास होती है regarding to the center, prime minister के regarding उसी तरह ये भी administrator of the affairs of the state के बारे में ले सकते है information और proposal for legislation के बारे में information ले सकते है from the chief minister another very important point is कि वो recommend करते हैं कि imposition of state emergency rule के बारे में कि वो पताते हैं president को कि situation ऐसी है या नहीं है कि आपको state emergency लगानी चाहिए या नहीं लगानी चाहिए state emergency को हम president role भी कहते हैं और अगर state emergency लगती है तो as an agent of the president of India governor enjoys large number of powers he acts as the chancellor of the university in the state he also appoints the vice chancellor of the universities in the state तो इस बात की हमने executive powers की अब move on करते हैं legislative powers पर जिस तरह से center में parliament के तीम चीज़ें member होती है लोकसभा, राज्य सभा और प्रेजिदेंट तीम चीज़ें मिलकर parliament बनाती हैं उसी तरह से state में state legislature को तीम चीज़ें बनाती है विधान सभा, विधान परिशद और governor हो सकता है कि किसी state में विधान परिशद ना हो each general election and the first session of each year he also can send messages to the house or houses of the state legislature with respect to any bill pending in the legislature or otherwise also, वो एपॉइंट का सब्सक्ते हैं किसी भी member को विधान सभा की अगर मानी जे कि speaker और deputy speaker दोनों का office खाली हो तो वो प्रिशद करनी के लिए किसी भी member को कह सकते हैं governor विधान सभा की और अगर विधान परिशद में deputy chairman और chairman दोनों का office खाली हो तो भी किसी भीधान परिशद की member को वो कह सकते हैं कि आज आप recite करिये दोनों house उस particular house को he also nominates one-sixth of the members of the state legislative council यानि कि विधान परिशद from amongst the members having special knowledge of practical experience in literature, science, art, cooperative movement and social service इसमें cooperative momentic extras उसको आप याद रखेगा friendly points of view से he can nominate one member to the state legislative assembly यानि कि विधान सभा from the Anglo-Indian community he decides on the question of disqualification of members of the state legislature in consultation with the election commission and the most important legislative power is कि जब भी कोई bill पास होगा तो जब तक governor का accent नहीं होगा तब तक वो bill act नहीं बनेगा तो उसके पास चार option होते हैं के पास या तो अपना accent दे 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 वो या वो मना कर दे विधोल कर ले अपना accent या फिर वो return कर दे विल कि आप reconsider कर दे इसको और अगर reconsideration के बाद दुबारा वही bill अगर उनके सामने दुबारा आता है तो उनको अपनी हाँ देनी ही पड़ेगी थर्ड वो reserve कर सकते हैं बिल को president की consideration के लिए और अगर कोई ऐसा बिल है जो की effect करता है position को state high court की यानि कि high court की position को कोई endanger करता है अगर बिल तो उस case में president की consideration compulsory है अगर state legislature session में ना हो तो उस case के अंदर governor जो है वो ordinance promulgate कर सकते है और उसको withdraw भी कर सकते है किसी भी time बट जब भी session में दुबारा आये का state legislature उसके 6 हफतों के अंदर अंदर उसको approve करना होगा legislature को he also lays the reports of the state finance commission state public service commission and the comptroller and auditor general relating to the accounts of the state before the state legislature अब आप करते financial powers की governor के he sees that the budget is laid before the state legislature जिस तरह से president budget को रखते है पालिमेंट के आगे उसी तरह state legislature के आगे रखते है गवानर money will can be introduced only in the state legislature only with his prior recommendation ये बिलकुल उसी तरह से जिस तरह से president का रोल होता है no demand for a grant can be made except on his recommendation he can make advances out of the contingency fund of the state to meet any unforcing circumstance he constitutes a finance commission after every five years to review the financial position of the panchayats and the municipalities ये जो financial power है अलग है प्रेजिदेंट से और ये बहुत ही important power है क्योंकि panchayats और municipalities भी बहुत important पार्ट बन चुके है हमारी इंडिन पॉलिटी का और उनके finance का ध्यान रखते हैं governor finance commission को constitute करकर हर पांच साल बाग बाग करते हम judicial powers की governor की he can grant pardon, reprieve, respite and remission of punishment or suspend, remit and commute the sentence of any person convicted of any offense against any law relating to a matter to which the executive power of the state extends तो main difference क्या है pardoning powers में governor और president की कि जो president है वो central law वाले offenses पर कर सकते है pardon, reprieve, respite, remit, suspend या commute और जो governor है he can pardon, reprieve, respite, remit, suspend or commute उन sentences पर जो state law से deal करते है president can pardon the death sentence but no other person, not even governor, can pardon the death sentence governor can suspend, remit or commuter death sentence but he cannot pardon the death sentence also जो president है हमारे वो किसी military court के decision को भी pardon, deprieve, respite, suspend, remit, remit or commute कर सकते है but governor जो है वो military court के किसी भी decision को नहीं छेड सकते है apart from that there are many other judicial powers he is consulted by the president while appointing the judges of the concerned state high court वो appoint करते है, post करते है, promotion को deal करते है of the district judges in consultation with the state high court and state high court or state public service commission की consultation में he appoints person to the judicial services of the state other than district judges ये बात कि हमने judicial powers की अब बात करते है, veto power की governor की तो बात करते है, veto power की governor की veto power दो केस में हो सकती है, ordinary bill और एक money bill तो ordinary bill में इंदे चार options होंगे governor के पास, या तो अपनी bill को accent देजें या फिर हो मना कर दे कि नहीं, I withhold my accent तो उस case में bill lapse हो जाएगा जी सी choice होगी, वो कहे दें कि आप reconsider करिये, आपको इसमें changes लाइए बट अगर उसको दुबारा same bill को भी अगर दुबारा रखा गया दुबारा पास कर दिया गया और दुबारा governor के पास कर गया तो governor have to give his accent, यानि कि इस expensive इटो का इस्तमाल कर सकते हैं वो and he may reserve a bill for the consideration of the president तो मैंने आपको भी पताया थक कि अगर कोई भी ऐसा bill है जो endanger करता है state high court को तो उस case में it is compulsory for the governor to reserve the bill for the consideration of president और अगर एक बर bill को reserve कर दिया गया president की consideration के लिए तो जो governor करो वही खत्ब हो जाएगा तो मालेजिए कि अगर president कहते के नहीं आप इसको कुछ change करकर दुबारा लाएए तो जो दुबारा भी है that will go to the president और president के उपर वो binding नहीं है कि वो दुबारा उसको माने या ना माने and president का extent ही चाहिए होगा उस bill को act बनाने के लिए और governor का रोल वही पर खत्म हो जाएगा और अगर money bill होगा तो money bill के अंदर suspensivity नहीं होगी governor के पास suspensivity का मतलब मैंने आपको बताया था कि reconsideration के लिए दुबारा भेजने की power नहीं होगी governor के पास पर governor उसको accent दे सकते हैं उसको withhold भी कर सकते हैं and he will reserve the bill for the consideration of the president but usually जो है वो governor उस bill को money bill को accent दे ही देते हैं क्योंकि उनकी prior recommendation के कारण ही वो bill जो है वो introduced हुआ होता है तो बात करते हम discretionary powers की to reservation of a bill for the consideration of the president is also discretionary power of the governor recommendation for the imposition of the president tool is also discretionary power while exercising his function as the administration, administrator of an adjoining UT, it is also discretionary power, अगर माल लेजे कि president है उनको adjoining जो भी unit के साथ, उसकी administrative power दे सकते हैं president governor को और ये भी एक तरह की discretionary power है seeking information from the chief minister with regard to the administrative and legislative matters of the state is also discretionary power and determining the amount payable by the government of Assam, Meghalya, Tripura Mizoram to an autonomous tribal district council as royalty accruing from licenses for mineral exploration ये भी जो governmentary data में अपनी discretion पर करते हैं और ये सारी जो मैंने आपको पताई discretionary powers they are clearly mentioned in the constitution but कुछ infant discretionary powers भी है जो कि constitution में mentioned तो नहीं है पर अलग-अलग time की situation के इसाफ से governor उसको exercise करते हैं तो वो जो है वो मैं आपको पताता हूँ in case अगर कोई clear majority ना है state legislation में तो जो governor है उनके पास discretion होती है कि वो किसको चूज करें चीफ मिनिस्टर बट उस चीफ मिनिस्टर को अपनी majority को प्रूब करना होगा बाद में और अगर माल भी जी कि किसी कारा से death हो जाती है चीफ मिनिस्टर की और कोई obvious decision ना हो तो उस case में भी गवर्नर है अपनी discretion का इस्तमाल कर सकते है also he uses discretion in the dismissal of the council of ministers जब वो अपनी confidence को अपनी majority को नहीं प्रूब कर पाए state legislature में और साथी resolution of the विधान सभा अगर council of ministers अपनी majority को दें तो governor अपनी discretion पर dissolve कर देते हैं विधान सभा को तो ये है discretionary powers of the governor तो let's begin state legislature तो जो आर्टिकल है 168 से लेकर आर्टिकल 212 तक in the part 6 of the constitution deals with the organization composition, duration, officers procedures, privileges powers of the state legislature तो आट part 6 है जो it deals with the state legislature और यहाँ पर कोई uniform pattern नहीं है different states के अमंग कोई states ऐसे है जहाँ पर unicameral legislature है कोई states ऐसे है जहाँ पर bicameral legislature है unicameral legislature का मतलब है जहाँ पर केवाद एक ही house होता है state legislature का जो कि विधान सभा होता है जबकि bicameral legislature का मतलब है अगर दो houses हो like विधान सभा विधान परिशद एट प्रेजेंट उनली सिक्स स्टेट फॉलोग बाई केमिल सिस्टम यह बहुत इंपॉर्टेंट है प्रिलिम्स पॉइंट ऑफ यूज से कि कौन से स्टेट से आपको याज होने चाहिए जहांगर विधान सभा विधान परिशद दोनों है जो स्टेट लेजिसलेचर है उसके अंदर तीन चीज़ आती है मैं आपको पताया था विधान सभा विधान परिशद और गवर्नर ऑफ दो स्टेट बट वो स्टेट जिनमें केवल विधान सभा है यानि केवल लोवर हाउस अपर हाउस नहीं है उन केस में वापस स्टेट ले दो चीज़ आएंगी governor of the state as well as the विधान सभा मान लेजिए कि किसी state में unicameral legislature है और उसकी विधान सभा है वो special majority से resolution pass करती है और Parliament को कहती है कि आप please जहां पर एक विधान परिशत भी बना दीजिए तो Parliament can make their विधान परिशत को हटा दीजिए तो Parliament can also abolish that legislative council तो यानि कि state legislative council को विधान परिशत कहते है अपर house and state legislative assembly को विधान सभा कहते हैं जो कि है lower house तो बात कहते है composition की state legislative assembly की जो state legislative assembly यानि की विधान सभा इसकी जो strength है ये vary करती है from state to state and it comprises of the members which are directly elected by the people जो maximum strength है fixed की गई है 500 and minimum strength is 60 तो इनके बीच में ही इसकी strength हो सकती है विधान सभा की in case of Anunachal Pradesh, Sikkim and Goa the minimum number is fixed at 30 in case of Mizoram and Nagaran it is 40 and 46 respectively some members of the legislative assemblies in Sikkim and Nagaran are also elected indirectly तो ये कुछ privileges है कह सकने है कुछ differences है जो इन particular states में है and also the governor can nominate one member from the Anglo-Indian community अगर governor को ऐसे लगे कि Anglo-Indian community adequately represent नहीं हो रही है इन तब जहान सभा तो governor can nominate one member now we will move to legislative council legislative council जो हमारी legislative assembly होती है it is indirectly elected and the maximum strength of the council is fixed at one third of the I am sorry council मैंने गल्पोजयास assembly the maximum strength of the council is fixed at one third of the total strength of the assembly and the minimum strength is fixed at 40 यानि कि जो विधान परिश्यत है उसकी maximum strength जो है वो one third होगी of the विधान सभा और इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो विधान परिश्यत की strength है it will depend on the strength of the विधान सभा अभी हमने जाना कि indirectly elect किया जाता है members को legislative council के तो जानते कि किस तरह से elect किया जाता है तो अगर हम प्लस करें वन थर्ड, वन त्वेल, वन त्वेल, वन थर्ड को तो हमें बदा चलेगा कि जो 5 out of 6 है these are elected indirectly while 1 out of 6 is nominated by the governor तो ये बात की है हमने manner of election of legislative council members अब बात कर दो डूरेशन की इस similar है लोग सभा और राजर सभा के tenure के साब से ही जो विधान सभा है वो 5 साल के लिए चलती है and it can be extended also in case of national emergency by the rule of parliament, by the law of parliament and it can be extended for any time but it will not be extended for more than 6 months once the emergency ceases to exist also जो हमारा विधान परिशल था है it is like Rajya Sabha is a permanent body, it is a continuing chamber and इसके भी 1,000 members retire होते है हर 2 साल बाद and there is nothing like dissolving विधान परिशल जो disqualifications होती है it is similar to that of the parliament it is similar to that of the parliament in the case of constitutional disqualification and also in the case of representation of people acts disqualification और अगर 10th schedule के तहत, anti-defection के कारण anti-defection law के तहत, किसी को defection के कारण अगर disqualify किया जाता है then the speaker in the case of विधान सभा and the chairman in the case of विधान परिशर will decide about that issue and it is subject to judicial review उसके लावा गर किसी state में emergency लगती है यानि कि president rule लगता है state emergency लगती है article 356 के तहत तो उस case के अंदर dissolve कर सकते हैं हम विधान सभा को भी अब आप करते है पावाद ओधा सपीकर he is the final interpreter of the provisions of the constitution of India the rules of procedure and conduct of business of assembly and the legislative precedents within the assembly apart from that he also appoints the chairman of all the committees of the assembly and supervises their functioning and he is also the chairman of the business advisory committee rules committee and journal purpose committee so speaker बहुत इंपॉर्टन रोग ले करता है who is the signing officer of the विधान सभा अब आप करते है sessions की state legislature में कौन इंपॉर्टन होते है sessions यह होते है state legislature के वो बिल्कुछ सिमिलर है to the parliament, summoning summoning को चाथ तरीके से रोका जा सकता है adjournment, adjournment sign die prorogation, dissolution and that is totally similar to the parliament of India and the maximum gap between the two sessions of the state legislature cannot be more than six months that is also similar to the parliament of India and the governor from time to time summons each house of the state legislature to meet अब बात करते है quorum की quorum जो है वो 1 10th है या फिर 10 members whichever is greater क्योंकि कुछ states ऐसे हैं जापर बहुत छोटे विजान सभा या विजान फरिशन है तो उस case में minimum members 10 है and otherwise 1 10th है whichever is greater in addition to the members of the house members of house के इलावा जो advocate general है state का और every minister has the right to be present and to take part in the proceedings of any of the house or any of the committees of which he is named as a member but they are not entitled to vote in that case वो वोट के अब उसी में कर सकते हैं जहाँ पर जिनके वो member हैं house के but they can take part in the meetings and they can be a part of the meetings of the all the houses of both the houses and they also have the right to speak but they do not have the right to vote अब बात करते हैं legislative procedure की तो बात करते हैं ordinary bill की तो मैं आपको यह आपर डिटेल में नहीं कराऊंगा मैं आपको के वो पॉइंट्स करताऊंगा जो पार्लेमेंट से अलग हैं यह आपर functioning में तो जो ordinary bill है वो किसी भी house में इनिशेट हो सकता है अगर माले जिए होती है second reading होती है third reading होती है similar to the parliament and when a bill is passed by a legislative assembly यानि की विजांसवा and transmitted to the विजांच परिशर the letter has four alternatives और विजांसवा चार्तिरिकों से कांगर सकती है वो कह दे के हां it may pass the bill without any amendment it may pass the bill with some amendments and return it to the assembly for the reconsideration it may reject the bill altogether और it may not take any action and thus keep the bill pending तो माले जिए कि इन तीन case में जब वो amendment को suggest करें या फिर वो reject कर दे या फिर वो bill को pending रखें उन तीन case में और माले जिए amendment उनने suggest की उसको मना कर दें assembly मानने से तो उन तीन case में जो bill है वो दुबारा जाएगा state legislative assembly के पास ने की विजांसभा के पास और वो reconsider करकर दुबारा भेज़ेंगे council को bill और अगर माले जिए council दुबारा reject कर दे या फिर उसको pending रखें एक महीने से जादा के लिए यानि कि एक महीने करें तो उसका reply ना दे और या फिर या फिर दुबारा कोई अपनी amendments को बताए तो उस case में बिल को पास माले जाएगा उस form में जिस form में दुबारा असेम्बली ने council को भेजा था bill तो एक तरास से इसमें equal से नहीं है जो विधान सभा है उसकी बहुत ही greater powers है as compared to the विधान परिशद especially in the case of ordinary bill So the ultimate power of passing an ordinary bill is listed in the assembly and the constitution does not provide for the mechanism of joint sitting of both the houses to resolve any deadlock और अगर कोई bill है जो originate हो रहा है विधान परिशद में and उसको reject कर देते हैं विधान सभा then the bill will lapse तो इससे clearly बदा चलता है हमें कि विधान सभा का बहुत ही ज्यादा important role है in the case of ordinary bill in the case of state legislature and there is no provision of joint sitting whatsoever फिर बात करते हैं money bills की money bills की बात करते हैं तो money bill की case में क्या होगा जो money bill it can be introduced only in the विधान सभा that to be the prior recommendation of the governor और यह जो bill है it is only introduced as a governor bill मैंना आपको गवानर sorry it can be introduced only as the public bill मैंना आपको public bill और private bill में फरक पहले ही बता दिया है and when a money bill is presented to the governor he may either give his assent he may either withhold his assent and he may reserve the bill for the consideration of the president but he cannot you know he cannot send the bill for the reconsideration again to the council of ministers or the house because similarly to the parliament there is no suspensive veto available in the case of money bill और यहां तक कि अगर bill को reserve कर ले जाता है presidential consideration के लिए गवानर के द्वारा तो उस case के अंदर भी जो president है वो तो या तो अपने accent देंगी bill को या अपनी accent को withhold करेंगी but he cannot send the bill for reconsideration because suspensive veto is not available in any money bill whatsoever so this is all about state legislature तो बात करते है पंचाइटी रा सिस्टम की तो सबसे बहले तो जाना यह ज़रूरी है कि जो पंचाइटी रा सिस्टम है it was instituted in India by the 73rd amendment constitutional amendment of 1992 और इसका मतलब यह है कि democratic self-government लाना at the grass root level जानी कि जो सबसे lower level है सबसे village level है वहाँ पर भी democratic decentralization के मातलब से एक local self-government लाना तो democratic decentralization और पंचाइटी राज यह की बात है और यह question आया था UPC की prelims की question आया था यह दो साल पहले उसमें बूचा गया ऐसा कि पंचाइटी राज को इन में से और क्या कहा जाता है and the right answer was democratic decentralization तो अब जानते हैं कि evolution कैसे भी पंचाइटी राज system की तो जो पंचाइटी राज system के evolution बहुत लंबे time के हुई है अजादी के बाद because it was instituted in 1992 by the 73rd constitutional amendment और तब तक बहुत सारी committees आई जिरोंने अलग-अलग recommendation दी and finally कुछ-कुछ recommendation सारी committees की लेकर पंचाइटी राज system को institute किया गया इंडिया में तो सबसे पहले committee आई थी बल्वंतराय मेता committee 1952 में इट वस अन्दर क्या-क्या बाते कही थी बल्वंतराय जी ने वो बात करते हैं उन्हें ने सबसे पहले कहा कि there must be an establishment of a three-tire पंचाइटी राज system at the village level village level पे होगा ग्राम पंचाइट उसके उपर होगा block level पे होगा पंचाइट समीती and block level के उपर जीला परिशयद होगा at the district level और उन्हें ने ये भी कहा कि जो village level पे होगा ग्राम पंचाइट it must be directly elected and बाकि जो दोनों है उनको बेशयक आप indirectly elected रगदो and all the planning and development activities should be interested to these three bodies जो पंचाइट समीती होगी at the block level it should be the executive body और जो जीला परिशयद होगी district level पे it should be the advisory coordinating and the supervisory body जो जीला परिशयद होगा उसको जो chairman होगा he should be the district collector याई कि एक IS और साथ ही बलवंत रहे मैंतना committee ने ये भी कहा कि ये जो तीनों bodies होगी इनको adequate resources देने चाहिए और further कोशिश करने जाएगी और भी devolution की जाए further future में National Development Council in 1958 January में इसको accept कर लिया बट उन्हेंने ये नहीं कहा कि हाँ हर state के लिए कुछ rigid नहीं fix किया उन्हेंने कहा कि जिन states को जिन district के लिए जिन भी area के लिए इसको accept करना वो कर सकते है it's up to them and Rajasthan became the first state to establish panchaiti raaj system in India in 1959 in Nogor district उसके बाद एक Ashok Mehta committee है इसको 1977 December में initiate किया था जन्ता government ने it was a committee on panchaiti raaj institution itself under the chairmanship of Ashok Mehta और इसकी report submitted within 1978 में इस committee ने कहा कि three tier system की कुछ दूरत नहीं है कि well two tier system is enough and there should be zila parisad at a district level and below it there should be a mandal panchait and a district should be the first point for decentralization under popular supervision below the state level साथ उन्हें ये भी कहा कि जो zila parisad है it should be the executive body साथ उन्हें ये भी कहा कि जो panchaiti raaj institution आप established करेंगे undecentralization के मादियम से उनके पास taxation की power होनी चाहिए ताकि वो अपने financial resources जो है वो खुद इकठा कर सके और साथ ही उन्हें ये भी कहा कि सारे development functions और साथ ही सारा development staff should be interested to the jila parisad but no action was taken on the recommendation of the Ashok Mehta committee especially at the central level however कर्नाठका, West Bengal, और आंद्र परदेश ने कुछ steps लिए इसको initiate करने के लिए दुबारा यह rejuvenate करने के लिए दुबारा उसके बाद एक GVK राओ committee का घठन किया गया it was the committee on administrative arrangement for rural development and poverty elevation programs and it was appointed by the planning commission in 1985 उन्होंने ये कहा कि जो पंचायती राज है जहां-जहां भी established है आपर भी bureaucracization हो रही है और revitalize करने के लिए पंचायती राज system को यह काम करने पड़ेंगे तो उन्होंने सबसे पहर कहा कि जो जिल्रा परिशेत है उसकी importance बढ़ानी होगी in the scheme of democratic decentralization and apart from that उन्होंने ये भी कहा कि जो पंचायती राज institutions है उनको फिलहाल important task नहीं दिये जारे है उनको important task देनी होंगे planning, implementation and monitoring के regarding especially of the rural development programs ये थी GVK राओ committee उसके बाद है LM Singh V committee इस committee ने बहुत important role pre-play किया है पंचायती राज institution के development में एक तरह से क्योंकि it was the first committee to say that the PRI should be constitutionally recognized protected and preserved by adding a new chapter in the constitution यानि कि इस committee ने कहा कि constitution को amend करकर पंचायती राज institutions को एक constitutional backing गे दी जाए ताकि इसको protect किया जा सके इसको reserve किया सके और इसको preserve किया सके apart from that it said कि there should be free fair and regular elections of the पंचायती राज bodies जैसे कि center के विल पर किया जाते हैं apart from that उन्होंने कहा कि नयाए पंचायास बनानी चाहिए group of villages के लिए और उन्होंने कहा कि gram सभावी बहुत important part है और उसको कम ना समझाय जाए because it is the embodiment of the direct democracy and judicial tribunals का गठन किया जाए again in case अगर कोई भी dispute arise होता है in the case of election of पंचायती राज institutions 1988 में एक थंगन कमिटी का गठन किया गया to examine the political and administrative structure in the district for the purpose of district planning and it's adjusted for the stensing of the पंचायती राज system तो उन्होंने सबसे वखली recommendation लिए दी कि जो time है जो tenure है पंचायती राज बोड़िस का उसको fix कर दिया जाए 5 साल के लिए and अगर किसी कारण से इसको extension देनी भी पढ़ जाए तो उसको केवाल maximum 6 months के लिए extension मिले and a planning and coordination committee should be set up at the state level under the chairmanship of the minister of planning साथ ही पंचायती राज system किस-किस subjects को लेकर काम कर सकते है उसको भी अलग से mention कर देना चाहिए जैसे constitution में जैसे कि मतलब union list है, state list है, concurrent list है उसी तरह से एक और list बनाई जाए जिसके अंदर वो subjects mention किये जाए जिसके उपर पंचायती राज system अपने काम कर सकती है MJ should also be a state financial commission कर गठन किया जाए जो हमें बताए कि पंचायती राज institutions को जो finances को किस परकार से देना है आखरी committee जो इसके regarding मिनाए गी थी वो से गटगिल committee इसमिन ने तीन बहुत important बात दे कही एक तो उन्होंने कहा कि इन bodies को tax लिवाय करनी की power देनी चाहिए ताकि उपने finances को खुद इकठा कर सके साथ ही उन्होंने कहा कि constitution के अंदर mention कर देने चाहिए वो areas जहां पर इस पंचायती राज institutions काम कर सकती है effectively और साथ ही उन्होंने ये भी कहा यानि कि state election commission का गठन किया जाए जो कि elections करवाएं इन पंचायत के जैसे कि एक central election commission होता है at the center तो दबाव recommendation of the guardical committee became the basis for drafting an amendment bill aimed at conferring the constitutional status and protection to the पंचायती राज institutions finally एक bill initiate किया गया और finally वो 73rd constitutional amendment के रूप में पास हुआ and it came into force on 24th April 1993 तो जानते हैं कि 73rd constitutional amendment bill 1992 में क्या-क्या इंक्लूट था इसके तहद एक नया part ही बना दिया constitutional part 9th of the constitution and it consists of provisions from article 243 to 243-0 it also added another schedule called 11th schedule and ये जो schedule है contain करता है वो 29 items जिस पे पंचायत वग कर सकती है जैसा कि अलग-अलग committee is recommend कर रही थी and the act also gave a practical shape to the article 40 of the constitution जो के एक DPSP है directed principle of state policy which says that the state shall take steps to organize village-man-chats and endorse them with such powers and authority as may be necessary to enable them to function as units of cell government. तो इससे में ये वी बदर चलता है कि जो DPSP है उसका बहुत important use है और उनको देख कर सरकार और बहुत कुछ नया ला सकती है फतम कर दिया है अब परजाईती राज systems को परजाईती राज institutions को एक constitutional body बनाने का बड़ा important फाइदा ये है कि जो state government के monopoly है अब उसके इसाब से परजाईती राज काम नहीं करेंगी and elections जिगारा जो है वो state election commission independently conduct कराएंगे और अब जो act है परजाईती राज उसके अंदर दो तरह के provisions दिये गए है एक provision जैसे है जो कि compulsory है या फिर mandatory है या फिर obligatory है while second राज the discretionary वो अलग-अलग states को अलग-अलग provisions दिये गए है तो इस सारी बात कि हमने परजाईती राज institutions की तो basically आपने prelim points उसे से क्या question आ सकता है कि आपको इन सारी committees के नाम learn होने चाहिए बलवंत राय महता committee, अशोक महता committee, जीवी के राओ committee, एलम सिंगवी committee, ठंगन committee, गाटगिल committee तो UPSI में question आ सकता है कि कोई भी चार committees के नाम दे सकते है and बोलेंगे कि which of the following committees are related to the panchayati raja system and उसके बाद option लाएंगे one, one and two accesses, तो आपको सारी committees के नाम learn होने चाहिए कि कौनसी कम कौनसी committee relate करते हैं panchayati raja system से तभी आप उसको correctly match कर पाएंगे तो बात करते हैं features क्या है हमारी panchayati raja system की तो first and foremost feature is the three tier system of government यानि कि जो self-government system है panchayati raja system का उसके बाद three tier system follow किया जाता है at the village level, at the block level, at the district level तो village level पर देर इस गराम panchayat at the block level there is a block samiti, mandal parishad और you can say it is a panchayat samiti या अलग लग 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 नाम है अलग लग state से follow किया जाते है and at the district level there is a jila parishad so there is a three tier system and in the terms of election there are all the members of the at the all the levels, district, block and village level they are directly elected by the people but the chairperson होते हैं intermediate और district level पर उनको indirectly elect किया राता है from amongst the members and और जो chairman होता है at the panchayat at the village level he is elected in such a manner as the state legislature may determine from time to time जो seats ने वो reserve की जाते हैं scheduled casters के लिए and scheduled tribes के लिए in the panchayati raj institutions as well as in the offices तो जो कम से कम 1 3rd seat जो है वो reserve की जाते हैं women's के लिए बाई जो seat said includes the women's seats of the SCs and STs और 1 3rd seat जो है वो कम से कम reserve हैं women's के लिए and also not less than 1 3rd seats of the total number of offices of chairperson in the panchayat at least level service for women यानि कि तीनो लेवल, village level, block level और district level, तीनो लेवल पर जितने भी chairperson's के offices होंगे उन में से भी 1 3rd जो होंगे that will be reserved for the women apart from that ये जो act है panchayati raj act ये authorize करता है state legislature को कि वो time to time reserve कर सकते हैं और भी seats को या फिर offices को chairperson's के for the backward classes फिर बात करते है ग्रामसभा की ग्रामसभा is the foundation stone of the panchayati raj system and it is a body consisting of person registered in the electoral rolls of a village comprised within the area of that panchayat फिर बात करते है disqualifications की तो वो लोग, वो members वो persons जो की eligible नहीं है to be the member of the state legislature they are also not eligible to be the member of the panchayati raj institutions but age limit में देर इस सम दिफरेंस की जो age limit है state legislature की that is 25 years यानि की 25 साल से कम का वेक्ती जो है वो state legislature विजान सबर का member नहीं बन सकता but in the case of panchayati raj institution the situation is quite different because जिसमें minimum age है that is not 25, that is 21 यानि की 21 या 21 साल से उपर का जो भी वेक्ती होगा he can be the member of the panchayati raj institutions फिर बात करते है duration of panchayats की तो जो panchayats की minimum duration generally 5 years होती है but it can be dissolved earlier in special cases और जो elections होते हैं panchayats की it should be completed before the expiry of its duration of the 5 years पर अगर dissolution पहले हो जाए तो it must be conducted within the period of 6 months from the dissolution तो ये बात की duration of panchayats की तो हमने देखे features की है panchayati raj system की 3-tier system election, reservation of seeds gram sabha, disqualification and durations of panchayats अब जानते है powers and functions क्या है panchayatsi raj system के तो panchayatsi raj की पास बहुत सारी powers है और उनको state legislator delegate करते हैं powers from time to time ये prepare करते हैं plans for economic development and social justice and they also implement schemes for economic development and social justice जैसा जैसा उनको मिलता है and also the functions on all the 29 subjects that are mentioned in the 11th schedule of the constitution मैंने आपको बताया था कि GADGIL committee ने recommend किया था कि अलेग schedule बनाया जाए उसके उनको subject mention की जाए जिन जिन पर panchayatsi raj institutions को काम करना है और उन subjects पर भी panchayatsi raj institution काम करती है apart from that जो विधान सभाई है हमारी यह फिस्टेट लेजिस्लेचर अगरे by camera legislature है तो वो authorize कर सकते है panchayat को कि वो लिवाय करें, collect करें and appropriate करें taxes, duties and tools ताकि वो अपने financial resources को खुद इकठा कर सके and they also can allow them for making grants in the way to the panchayats also जो governor है वो finance commission का घठन करते हैं पान साल के बाद यह जाने के लिए कि जो financial situation है panchayats के वो कैसी है और यह जो finance commission है यह तीन तरह की recommendations को देता है पहली बात यह बताता है कि किस तरह से और कितना revenue है जो कि state का है और वो उनको panchayats को देना होगा second वो यह बताता है कि कितने granted aids देने है from the consolidated fund of the state to the panchayatiraj institutions और जो finance commission होता है साथ सी वो auditing भी करता है accounts की तो इस सारे features है panchayatiraj institutions के अब हम चलते हैं schedules कौन से कौन से constitution में तो मैंने आपको बताया था कि presently there are 12 schedules in the constitution तो मैंने आपको इसमें brief brief लिख दिया है कि कौन से कौन से schedule में क्या है और आप प्लीज इसको कही no down कर लिजएगा क्योंकि आपको बहुत helpful रहेगा यह premium points of view से तो जो पहला schedule है deals with the names and boundaries of the states तो first schedule basically includes name of the states and their territorial jurisdiction and the second schedule and it also includes first schedule also includes name of the union territories and their extent and जो articles cover होते हैं first schedule में there is a article 1 to article 4 फिर बात करते है शेकिन schedule की it deals with the salaries, allowances and pensions of various constitutional dignitaries और इसके अंदर कौन कौन से dignitaries cover होते हैं कौन जान लेते हैं सोटा सा President of India Governor of States Speaker and the Deputy Speaker of the Lok Sabha the Chairman and the Deputy Chairman of the Rajya Sabha the Speaker and the Deputy Speaker of the Legislative Assembly in the States the Chairman and the Deputy Chairman of the Legislative Council in the States the Judges of the Supreme Court the Judges of the High Courts and the Comptroller and Auditor General of India और इसके अंदर बहुत सारे articles cover होते हैं like 59 articles 65, 75, 97, 125, 148, 154, 164, 186 and 221 पर आप इतना ही रहात के लिजे के वह बहुत है कि deals with the salaries, allowances and pensions of the various constitutional dignitaries Schedule 3 deals with the oaths of certain constitutional dignitaries and again it includes Union Ministers the candidates for election to the Parliament the Members of Parliament the Judges of Supreme Court the Comptroller and Auditor General of India the State Ministers the candidates for election to the State Legislature the Members of the State Legislature and the Judges of the High Court and it also covers various articles Schedule 4 is quite important and as it deals with the distribution of council of states streets among different states यानि कि जो राजसर बगें कित्मी seats किस state को कित्मी seats मिलेंगी ये Schedule 4 बताता है हमें and it deals with Article 4 and Article 80 फिर बाग करते हैं 5th schedule की it deals with the schedule areas as well as the provisions relating to the administration and control of the schedule areas and the schedule tribes and it deals with Article 244 Schedule 6 deals with the provision relating to the administration of the tribal areas in the state of Assam, Meghalya, Tripura and Visoram Article 244 and Article 275 ये होगे पहले से schedule अबाग करते हैं 7th schedule की it deals with the three types of list union list, state list and concurrent list अप्रेलिम पॉइट अभी से कोण important fact ये है कि जो union list है एक presently contain करते है 100 subjects को state list contain करते है 61 subjects को and concurrent list contains presently 52 subjects and it deals with Article 246 फिर बाग करते है 8th schedule की it deals with the languages of the country and is concerned with the Article 344 and 351 also originally it had 14 languages but presently there are 22 languages 9th schedule deals with the immune laws and it is concerned with Article 31b and it is a very important article इसके implications आपको पहले विता चुक्या हुए DPSP के रिगाडिंग तो आप इसका ध्यान रखेगा this schedule was added by the First Amendment of 1951 to protect the laws included in it from Judicial Scrutiny on the ground of violation of Fundamental Rights however, in 2007 the Supreme Court ruled that the laws included in this schedule after April 24, 1973 are now open to Judicial Review तो इस बहुत इस बहुत इस है पर इस परिम पूंट बहुत इस बहुत इस है पर मैस पुन पूंट इस बहुत इस है then we have 10th schedule it deals with the Provisionary Ratings of Disqualification of the Member of Parliaments and State legislature on the ground of defection this schedule was added by the 52nd amendment of 1985 also known as anti-defection law I think I missed, इसको लिक्षना बूल गया हम दो आप इसको प्लीज आद कर लिजी का schedule 10 को that it is based on the anti-defection law and it's concerned with article 102 and 91 11th schedule deals with the powers to the panchayat, it has 29 subject matters, मैंने आपको बताया था भी that it was added by the 73rd amendment of 1992 and the 12th schedule deals with the powers of the municipalities it has 18 matters and it was added with the 74th amendment act of 1992 तो यह various schedules and constitution की मैंने आपको summarize करके दिये हैं आप इसको प्लीज लिख लीजेगा और इसको learn कर लीजेगा क्योंकि प्रेलिम प्रेलिम पॉइट अविशे बहुत इपॉर्टेंट है यह so now we will begin the special provisions for some states तो जो article 371 है उससे article 371 जे तक which is included in the part 12 of the constitution contains special provisions for 11 states that is Maharashtra, Gujarat, Nagaland, Asam, Manipur, Andhra Pradesh, Sikkim, Mizoram, Arunachal Pradesh, Goa and Karnatka तो जो intention ठीज के पीछे इनको special provisions को create करने के लिए it was to meet the aspiration of the people of the backward region of the states it also aimed to protect the cultural and economic interests of the tribal people of the states these special provisions also dealt with the disturbed law and order situation in some parts of the states and also protected the interests of the local people of the states तो जब समिधान हमारा लागो हुआ शुरबात में तो उनमें ऐसी कोई provision मेंशन नहीं थे क्योंकि उस ताम states भी केवल स्वादा थे पर धीरे धीरे state की reorganization हुई अलग-अलग states सामने आई अलग-अलग problem सामने आई और हमारा जो constitution it is a living document तो अलग-अलग जो problem सामने आई उनको resolve करने के लिए amendments हुई और उन amendments के अंदर जो हमारे member of parliament हैं उन्होंने अलग-अलग provision सामने रखे अलग-अलग states के लिए तक कि उनके जो functioning है वो better हो सके और साथ ही जो उनकी problems हैं उनको resolve किया जा सके तो यहाँ पर बहुत सारे article की बात करेंगे article 371 की, 371 A की, B की, C की, D की, E की, F की, G की और बहुत सारे articles और भी है तो हमें जाना ज़रूरी यह है कि जो planning points of view से हमारे लिए important है वो यह है कि हमें पता होना चाहिए कि कौन सा article number कि state के corresponding काम करता है हमें यह जाना इतना ज़रूरी नहीं है कि उसके अदर क्या provisions है क्योंकि यह बहुत सारे articles है और इनको learn करना almost impossible है तो हमें लेकिन यह पता होना बहुत ज़रूरी है कि कौन सा article है और वो कौन सी state के corresponding act करता है तो पहले जानते हैं 370 article जमू और कश्मीर के regarding है और जो 371 article है It is concerned with the states of Maharashtra and Gujarat Then we have article 371 A It is concerned with the state of Nagaland Article 371 B It is concerned with Asam Article 371 C It is concerned with Manipur And now we have article 371 D It is concerned with Andhra Pradesh And now it is concerned with both Andhra Pradesh and Telangana क्योंकि 2014 में एक Andhra Reorganization Act हुआ था पास और Telangana 29th state बन गई थी इंडिया की तो creation of Telangana led to the change And the 371 D article was extended to the state of Telangana also So now article 371 D is concerned with both Andhra Pradesh as well as Telangana फिर बात करते हम Article 371 E की It is still concerned only with Andhra Pradesh not with Telangana Article 371 F It is concerned with Sikkim तो आपको इस बहुत इंपोटन पॉइंट है कि 36th Constitutional Amendment of 1975 made Sikkim a full fledging state of the Indian Constitution यानि की जो Sikkim थी It was not a state of India in the beginning तो 1975 में 36th Constitutional Amendment हुई और उसके बाद जो था Sikkim उसको पूरी जरा से Indian Union का पार्ट बनाया गया And Sikkim became a state of India और उसी के बाद Article 371 F जिसके अंदर special provision mentioned है relating to the state of Sikkim Article 371 G contains the provision regarding the state of Mijuram Article 371 H contains the provision regarding the state of Arunachal Pradesh Article 371 I for Goa and Article 371 J for Karnataka So these are all the main provisions special provisions regarding different states तो अब आप सोच रहोंगे कि question की style का सकता है तो पिछले साल अभी इससी साल paper हुआ था महाराष्टा Civil Services का तो महाराष्टा Civil Services में question पूछा गया एक Which one of the following is not correctly matched? तो उसके अजर चार आटिकल दिये गये थे और साथ के चार related states थी UEC तो question था 371 A उसके सामने लिखा था Nagaland 371 B उसके सामने लिखा था Asam फिर लिखा हुआ था 371 C उसके सामने लिखा हुआ था Meghalaya and then लिखा हुआ था 371 D और उसके सामने लिखा हुआ था Antara Pradesh तो इस question को write करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि article 371 A is rightly matched with Nagaland article 371 B is rightly matched with Asam article 371 is wrongly matched with Meghalaya क्योंकि जो article 371 C है यभी हमने पढ़ा सा it is concerned with Manipur not Meghalaya so it is wrong and the right answer is 371 C Meghalaya and article 371 आपको देखने की जरूस नहीं है but it is rightly matched with Andhra Pradesh क्योंकि article 371 D is concerned with both the states Andhra Pradesh as well as Telangana तो इस तरह का question पूचा साकता है कि इसी भी State Services के paper में और जो UPSC है तो वो और भी difficulty level को increase कर सकता है क्योंकि इस में से चारों में से एक पताना है कि कौन सा गलत है UPSC कह सकता है कि चारों में से बताई है कौन कौन से गलत है आपको एक से दादा पताने पढ़ सकते है तो आपको चारों की चारों पता होने चाहिए कि चारों में से कौन सा सही है और कौन सा गलत है तो इस आर अब बात करते हैं amendment की constitution में तो जो amendment के बारे में article 368 है जो part 20 में constitution की उसमें mention की गई है parliament की power कि किस तरह से constitution को amend किया जा सकता है और उसका procedure क्या है तो parliament का मतलब में आपको पताया था addition या फिर कुछ repeal करना हो या फिर कुछ amend करना हो अगर कुछ new add करना है तो भी वह amendment होगी अगर कुछ पुराना repeal करना है या फिर delete करना है वो भी एक amendment होगी constitutional और यदि कुछ पुराना है जिसको थोड़ा किसी एक particular part को change करना है या amend करना है या फिर modify करना है alter करना है तो that will also be counted as amendment but एक important point है इसमें कि केश्वाननभास की case हुआ था 1973 में उसमें Supreme Court ने एक basic structure doctrine जी सी और Supreme Court ने कहा था कि कोई भी part constitution का जो है वो amend किया जा सकता है including preamble but important बात ये है कि जो भी part amend किया जाएगा it should not affect the basic structure of the constitution यानि कि कुछ points ऐसे हैं जो form करते हैं basic structure constitution के और that are not amendable उनको amend नहीं किया जा सकता जैसे कि equality, fraternity और Supreme Court ने ये भी कहा कि हम ये लिखके नहीं दे सकते हैं कि क्या क्या form करता है basic structure of the constitution को तो ये time to time अलग-अलग cases में हमें पता चलेगा कि क्या क्या include होता है constitution के basic structure में पर जो भी include होगा basic structure में it cannot be amended तो तीन तरह से हमारा constitution amend हो सकता है by simple majority by special majority of parliament and by special majority of parliament with the consent of states तो simple majority से जो हो सकता है it includes various things but these are outside the scope of the article 368 like admission or establishment of new states, formation of new states and alteration of areas, boundaries and names of existing states abolition or creation of legislative counsel in the states second schedule, quorum in parliament salaries and allowances of the members of the parliament and various others तो इस सारे जो प्रूवेजोरिजोरिजोरिजोरिजोरिजोरिजोरिजोरिदी अ्रहशन पूंदी पार्लेमिंट only by simple majority in both the houses of the parliament but they are outside the scope of article 368 of our constitution फिर बात करते हम Special Majority of Parliament की तो it includes, it is concerned with the Article 368 Special Majority का मतलम मैंने आपको पताया था इस case में क्या है Article 368 में जो की Constitutional Amendment Bill के अंदर है वो ही है कि 2 3rd of the President voting and more than half of the total membership of the House and total membership of House means the total number of members comprising the House irrespective of fact whether there are vacancies or absentees किते vacancies हैं, किते एपसेंट हैं we are not concerned with that we are concerned only with the total membership of the House और उसकी कम से कम 50% लोग उसको support में होना होगा इस Bill के और इसकी कुछ एक्दाम्पल्स हैं Fundamental Rights, Directive Principles of State Policies all other provisions which are not covered by the 1st and the 3rd category यानि कि by Simple Majority and Best Special Majority of Parliament with the consent of states इन दोनों category के इलावा जितने भी provisions हैं वो सारे वे check-in category में fall करते हैं तो मैंने इसमें आपको बहुत अच्छा एक्जाम्पल दिया सा 3rd case का GST का जो कि 101 constitutional amendment है हमारे constitution की तो इसमें क्या है कि जो भी features है जो भी amendments है which affects और which are related to the federal structure of our constitution or our polity can be amended only by a special majority of parliament and it also requires the consent or ratification of states of more than 50% states यानि कि पहले second condition को fulfill करना होगा और इसके इलावा जो state legislatures है कम से कम 15 states के क्योंकि presently there are 29 states तो कम से कम 15 state के state legislature को इसको ratify करना होगा there is no time limit given कि किस time limit के अंदर ही इसको ratify करना है इसको कुछ मेंशन नहीं है तो states can take their time and the moment the 15 states will ratify it the formality will be completed इसके एक्यापल एक्लासिक एक्यापल बहुत एचा जेश्ट otherwise election of the president in its manner extent of the executive power of the union and the states supreme court and high court distribution of legislative powers between the union and the states any list in the 7 schedule representation of the state in parliament and the power of parliament to amend the constitution and its procedure article 368 itself यानि कि अगर article 368 को भी amend करना है तो third case को fulfill करना होगा तो these are the amendment of the constitution तो let's begin non-constitutional bodies तो पहले जानते हैं non-constitutional bodies कौन सी bodies होती हैं तो basically these are those bodies that are not mentioned in our constitution यानि कि वो जित्ते भी परकार की bodies हैं जिनका mention नहीं किया हुए हमारे समिधान में उनको हम कहेंगे non-constitutional bodies तो सवाल आता है हमारे मन में कि फिर इन bodies को कैसे बनाया जाता है तो इन bodies को बनाया जाता है by the act of the parliament क्यानि कि statutory bodies कहा जाता है इनको क्योंकि ये पारलेमेंट के act से बनते हैं पर ऐसे भी bodies हो सकती है जो कि ना statutory bodies हो ना ही constitutional bodies हो तो उन bodies को हम कहते हैं तो सबसे बहले हम बात करेंगे तो ये human rights जो है जैसे कि life, liberty, equality, dignity of the individual तो ये human rights जो है जैसे कि life, liberty, equality इसको protect करने के लिए इसका गठन किया गया था under the protection of human rights act of 1990C जिसके कारण ये एक statutory body है तो इसके main objectives क्या है इसको क्यों बनाया गया था पहला ताकि इस strengthen किया जाता कि institutional arrangements को जिससे human rights को protect करने में असानी हो साथ ही किसी भी तरह की human rights की violation को रोकने ले भी इसका गठन किया गया था फिर बात करते हैं इसकी composition की composition की बात करें तो ये एक multi-member body है जिसके अंदर एक chairman होते हैं और चार members होते हैं जो chairman होते हैं वो कोई ना कोई retired chief justice होते हैं इंडिया के और जो members होते हैं they must be a serving or retired judges of the supreme court और serving और retired chief justice of a high court और दो व्यक्ति ऐसे होते हैं जिनके पास special knowledge या फिर practical experience रहा हो human rights के relation में तो basically chairman होगे chief justice of india retired और चार members में से दो जिनके पास special knowledge हो और दो जो की retired या फिर serving supreme court के judge हो या फिर chief justice रहे हो किसी high court के या फिर serving हो उसके लावा बात करें तो commission के पास 4 ex official members भी होते हैं जो की chairman होते हैं national commission for minorities के national commission for scheduled caste के national commission for scheduled tribes के and national commission for women के और इन chairman और members की जो हमने बात की इनको appoint करते हैं president जो की हमारे de jure head है country के on the recommendation of a six member committee तो सवाल आता है हमारे मन में के वो six member कौन है जो इस committee के पार्ट होते हैं तो सबसे पहले Prime Minister of India, Speaker of the Lok Sabha Deputy Chairman of the Rajya Sabha Leaders of the Opposition in both the houses of Parliament यानि की Lok Sabha में भी और Rajya Sabha में भी and the Central Home Minister तो यह जो six members हैं they form that committee जो recommend करती है president को कि आप उने किसको chairman of members select करना है या फिर appoint करना है फिर बात करते हैं independence और partiality के लिए so to secure autonomy of the commission National Human Rights Commission following provisions are made तो chairman or member होते हैं they can hold the office for a term of five years और 70 years whichever is early तो यह आपको learn करना है और यह learn करना comparatively बहुत असान है क्योंकि आपको यह बहुत rare दिखेगा किसी भी constitutional या फिर non constitutional body में कि जहां पर 70 years की age हो retirement की also after the tenure the chairman and the members are not eligible for any further employment under central or state government फिर हम बात करते हैं removal की कि इस तर असी remove किया जा सकते chairmen को या फिर members को NHRC के तो जो president है वो remove कर सकते है chairman को या फिर किसी भी member को NHRC के पर उनके लिए कुछ circumstances होने ज़रूरी है first if any of them is adjust and insolvent if any of them engages in any paid employment outside the duties of his office if unfit to continue in office by reason of infirmity of mind or body if of unsound mind and is declared by a competent code या नि कि unsound mind होना तो ठीक है बर सांसिस को competent code ने किसे ने declare किया कि हाँ ये जो व्यक्ती है ये unsound mind के है and lastly अगर जो convicted है या फिस sentence है किसी भी imprisonment में ये किसी भी offense के लिए तो इन सारी cases में जो president है उनको remove कर सकते है पर इन पांच cases के किलावा भी दो case ऐसे हैं जिसमें president remove कर सकते हैं किसी भी chairman या member को NHRC के जो की है prove this behavior या फिर incapacity पर इस case में पहले जो president है उनको आपके सही है तो president immediately उनको हटा सकते है जो salaries की बात करें अलाउंस की बात करें तो determine करते हैं कौन चेंटरल गर्मिट और इनके पास power होती है of a civil court और साथ ही जो भी proceedings conduct किये जाती है NHRC में उनके अंदर या फिर उनके उनका judicial character होता है यानि कि it is vested with the power to regulate its own procedure with all the powers of a civil court and its proceedings have a judicial character जो ये commission है NHRC इसके जो headquarters है वो दिली में है पर ये अगलग अग अफिसी बना सकते हैं इंडिया के किसी भी हिस्से में और साथ ही जो Human Rights Amendment Act है 2000 से में पास्किया गया था जिसके तहर बहुत सारी amendments लाई की जैसे की strengthening the investigative machinery available with human rights commissioners empowering the commission to recommend award of compensation even during the course of an inquiry यानि की course of inquiry यानि की inquiry जो चल रही हो उसके दोरान भी award जो है compensation का उदिया रा सकता है अब से NHRC को empower किया गया है कि आप जेल्स की विजिट कर सकते हैं बिना किसी को बताए state governments को बिना बताए कि जो जेल्स के अंदर conditions है जो है वो president को या फिर अगर state human rights commission की member या chairman है तो वो governor को अपना resignation directly दे सकते हैं साथ ही ये provide किया गया है कि जो chairperson है national commission for SC and the chairperson of the national commission for the ST वो जो है वो निश्टित रूप से NHRC के member बनेंगे तो ये complete हमने बात की national human rights commission की तो हम इसकी detailed analysis या फिर वर्किंग के अंदर नहीं जाएंगे क्योंकि ये जो court से बिसिकली prelim oriented है पर फिर भी अगर आप थोड़ा से function जाना जाहें तो to inquire into any violation of human rights or negligence in any in the prevention of such violation by public servant either suomotu or on a petition to intervene in any proceeding involving allegation of violation of human rights pending before the court to visit jails and detention places ताकि वो देख साथे कि जो inmates है या जो jail के अंज़र लोग है उनकी living conditions inhumane तो नहीं साथ ही review करने के लिए constitutional या फिर legal safeguard जो कि हमारे पास available है human rights को बचाने के लिए और साथ ही उनकी effective implementation के लिए measure suggest करती है नचासी साथ ही वो factors को review करती है including acts of terrorism and recommending remedial measures to undertake and promote research in the field of human rights and to encourage the efforts of NGOs यानि कि non-government organization जो पहले से काम कर रही है human rights की field में उनके efforts को enhance करती है encourage करती है और साथ ही compliment करती है नचासी को toothless tiger भी कहा जाता है या फिर paper tiger भी कहा जाता है क्योंकि वो protect नहीं कार पाती ordinary citizens को human rights violation के against क्योंकि उनके ऐसी बहुत सारी impediments है working में जो कि हम main point of view से कभी किसी और class में discuss करेंगे अगर आपका फिलाद इता जाना जुरूरी है कि protection of human rights amendment विल 2018 में भी आया है जिसके तहच one member from N.C.P.C.R. यानि कि national commission for protection of children's right and a woman member has been included in national human rights commission ताकि जो inclusiveness से वो बढ़तके उसके इलावा there has been an enlargement of the scope of eligibility and selection of the chairperson of the NHRC and SHRC and a change in term of office in consonance with the terms of the chairperson and the members of the other commission यानि कि जो बाकि commissions है बहुत सारे उनके जो chairpersons and members की जो term है उनके term के हिसाफ से NHRC के भी members और chairmen को similar term देने की बात की गई है तो यह इसा national human rights commission NHRC के बाद हमारे पास साथ है Central Vigilance Commission Central Vigilance Commission 1964 में established हुआ था and important point यह है कि वो किसके recommendation में हुआ था Santhanum Committee on Prevention of Corruption 1962 to 1964 अगला point इसमें यह है कि जो statuary status है यानि कि Parliament ने एक act जो बनाया Central Vigilance Commission के उपर वो 2003 में बनाया उससे पहले Central Vigilance Commission था that was not a statutory body फिर अगली चीज़ हम देखते है के Composition के Central Vigilance Commission की Central Vigilance Commission के अंदर Central Vigilance Commissioner होते है and not more than two Vigilance Commissioners यानि की Central Vigilance Commissioner compulsory है and उसके बाद maximum two Vigilance Commissioners हो सकते है अपॉइंट को गेते हैं एपॉइंट केते हैं एपॉइंट केते हैं एपॉइंट केते हैं on the recommendation of the three member committee consisting of Prime Minister था the Chairman Minister of Home Affairs and the Leader of the Opposition in the House of People यानि की लोगसभा तो तीन members होते हैं committee के अंदर भेले होते हैं Prime Minister जो Chairman होते हैं एक member होते हैं Minister of Home Affairs and the Leader of Opposition होते हैं इंदर लोगसभा वो तीसरे member होते हैं और जो term होते हैं Central Business Commissioner का that is 4 years from the date on which they entered their office or till they attain the age of 65 years whichever is earlier यानि की 4 और 65 The next point आता है removal कैसे होते हैं members की members जो है उनको remove के राता है President के द्वारा तो ground पेर रखेखी है prove misbehavior लेकिन Supreme Court को refer करना बटा है President को पहले after the President reference to the Supreme Court Supreme Court के opinion के बाद घीर CVC को remove किया जा सकता है जो salaries होते हैं allowances होते हैं या फिर बाकी conditions होते हैं Office की Central Regilance Commission के that is same as the chairman and the members of UPSC यानि की Union Public Service Commission साथ में better functioning के लिए अच्छी vigilance के लिए Central Regilance Commission को पावस्ती गई एं Civil Court की और साथ में एक judicial character provided किया गया है So this is all about CVC आपको important बात यह रहा रखे हैंगे कौन सी committee संसिनम Committee on Prevention of Corruption then statutory status कब मिला 2003 गई and presently अगर हम बात करने साथ में साथ में Central Regilance Commissioner and साथ में not more than two vigilance commissioners appoint करते हैं President on the recommendation of a three member committee जिसके हम the Prime Minister Chairman होते हैं Home Minister होते हैं and Leader of Opposition होते हैं लोग सभा के removal process चोह है हो काफी मुश्किल है क्यूंकि President को Supreme Court को refer करना बड़ता है and ground सरफ एक ही है that is provenance behavior salvage allowances or other conditions of office are same as the chairman and members of UTSC and otherwise remove जिसले लिकिया जाता है और भो इसले बड़ता हैं और भो office of profit हो ऑफिफित हो by mind or infirmity or body or if the central government holds him responsible for an offense involving moral turpitude or he is convicted for such an offense if he is or if he is found interested in financially living activities or other such interest which can likely affect prejudically his official function So this was all about Central Business Commission अब हम चलते हैं Central Information Commission पर Central Information Commission एक बहुत ही important body है that is made by the Right to Information Act 2005 and that's why it is a statutory body Central Information Commission ज़र वो Right to Information Act को implement करती है उसके information को देखती है and Right to Information Act बहुत ही important legislation है post-independence India की because it provides transparency to the citizens उनको पदा चलता है कि क्या चल रहा है किस तना की गतिवीदिया हो रही है and वो किसी भी department से related कोई भी expenditure से related government से information मान सकती है Composition की बात करते हैं तो Chief Information Commissioner होते हैं साथ में 10 other Information Commissioners appoint करते हैं President on the recommendation of a three-member committee but इस committee के अंदर difference as compared to CDC Prime Minister Chairman है then उसके बात Leader of Opposition is a local member है but जो third member है वो Minister of Home Affairs नही है instead he is a Union Cabinet Minister nominated by the President यानि कि वो Union Cabinet के Minister जिको प्रधान में पी nominated है तो एक तरह सब कह सकते हैं कि जो Union Executive है यानि कि जो परस्तर प्रेज़न पे पावर में है जो Prime Minister है उनका रोल बहुत जादा हो जाते है appointment में क्योंकि अगे लिज़र of Opposition जैसा appointment जो जो जेए नहीं कर सकते है क्योंकि तीम मेंबर्स पी कमिटी को ने कि पारण, Prime Minister और खुदपा पीन है और ताहब में एक Union Cabinet Minister जिनको उन्होंने उपाइंट किया है तो अब्बिस्टी उन दोनों का उपीन में सेम होगा अग उसे के कारण एक तरह से Prime Minister और खुदपाइंगे और प्रोविजिन के अगर हम बात करें तो इस ए थी में को कमिटी जो अपाइंट करती है Central Information Commissioner और Information Commissioners को और अगर हम रिमोवल की बात करें तो रिमोवल की बात करें तो बिल्कुछ सेम प्रोसिजर जो फोलो के जाते हैं किस Information Commissioner होंगे उसकी चीज़ी एक Election Commissioner जिसनी होंगे और जो हमारी Barking Commission Commissioners होंगे सेम होंगे as the Election Commissioner अगर हम बात करने रिटार्यमेंट इच की तो 5 years or 65 years of age whichever is earlier तो इस प्रोटन पोइंट यह है कि Central Business Commissioner के में यात है 4 years आप है यहां पर 5 years or 65 years of age whichever is earlier तो तो इसना रभूर्स से यह peng रभू बभूष शभूँई एंगर्स यह pénेंग भूब प्रच्वस्ञ टरफिते हैं इन्पजचाँ पर इन्पश्डमेंणग है, तो वाउ़侏ः यह लेक्वश्छ तान का लेक्वसें टायूईब भीक कुआँआए आपूईब